नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम प्रज्ञा शर्मा है और आज आपके साथ इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ आपके मॉक टेस्ट के क्वेश्चंस के सोल्यूशंस। तो इस बार अपने सिलेबस में दो चैप्टर थे, एक्सक्रीशन और सर्कुलेशन। दोनों ही ह्यूमन फिजियो के काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, थोड़े लंबे भी हैं, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद इन चैप्टर्स से कौन से कौन से क्वेश्चंस आने के ज़्यादा चांसेस हैं ये तो हमें पता लग ही जाएगा, उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। और दूसरी चीज़, दोनों ही चैप्टर्स के जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स थे वो हमारे एक बार रिवाइज हो जाएंगे बहुत ही क्विकली। तो चलो अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद दिला दूं। अगर आप अपने आनंद सर की उम्मीद Team के साथ मिलकर बढ़िया तरीके से NEET की तैयारी करना चाहते हो तो उसके लिए क्रैश कोर्स लॉन्च हो चुका है, जिसमें आप कोड ANAND यूज करके एनरोल कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको अपनी पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी डाउट है, चाहे वो नोट्स के बारे में हो, लेक्चर्स के बारे में हो, मॉक टेस्ट के बारे में हो, आप हमारे साथ हमारे टेलीग्राम और हमारी वेबसाइट पर भी जुड़े रह सकते हैं। neet 2023 की तैयारी के लिए भी नया पहल बैच लॉन्च हो चुका है, जिसमें अगेन आप एनरोल कर सकते हो कोड ANAND यानी ANAND use करके। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। पहले क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है देखो, दिखा रहा है कि प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन में कन्वर्ट हो रहा है ए की वजह से, और फिब्रिनोजेन फिब्रिन में कन्वर्ट हो रहा है बी की वजह से। तो अब प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन बनाने वाला यानी उसके इनएक्टिव फॉर्म से एक्टिव फॉर्म में लाने वाला होता है थ्रोम्बोकाइनेज। तो ए तो हमारा थ्रोम्बोकाइनेज ही होना चाहिए, और यहाँ पे जो थ्रोम्बोकाइनेज की मदद से थ्रोम्बिन बना था ये आगे जाके फिब्रिनोजेन को उसके एक्टिव फॉर्म में लाने के लिए हेल्प करता है, यानी यहाँ पर जो बी है वो थ्रोम्बिन हो जाएगा। तो हमारा ए थ्रोम्बोकाइनेज और बी थ्रोम्बिन होना चाहिए। इसके अकॉर्डिंग हमारे ब्लड क्लॉटिंग में जो इवेंट्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन ए सही आंसर है, क्योंकि जब फिब्रिन प्रोटीन के थ्रेड्स बनेंगे तो उसी से ब्लड का क्लॉट बनता है, या जो भी चोट है उन्हीं की मदद से सील की जाती है। तो यही हम यहाँ पर देखेंगे। इसके बाद देखो दूसरे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि सेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए दिए गए ऑप्शन में से कौन सी कंडीशन होनी चाहिए। अब ये तो हम जानते ही हैं कि जो एबीओ ब्लड ग्रुपिंग है वो होती है हमारे ब्लड में प्रेजेंट कुछ एंटीजेंस की मदद से या कुछ एंटीजेंस के बेसिस पे। तो कुछ लोगों के आरबीसीज के सरफेस पे अलग तरह के एंटीजेंस होते हैं, कुछ लोगों के आरबीसीज पे अलग तरह के एंटीजेंस होते हैं, और इसी बेसिस पे हमने ब्लड ग्रुप बना रखे हैं। लेकिन अगर किसी एक डोनर को किसी रेसिपिएंट को ब्लड देना है तब भी हमें एबीओ ब्लड ग्रुपिंग का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि जो हमारे आरबीसी के सरफेस पे एंटीजेंस होते हैं वो तो होते ही हैं, लेकिन हमारे ब्लड के प्लाज्मा में भी, ब्लड के सीरम में भी कुछ एंटीबॉडीज बने रहते हैं। तो अगर हमने किसी रेसिपिएंट को एक ऐसा ब्लड दिया जिसके पास ऑलरेडी एंटीबॉडीज थे, डोनर के आरबीसी के एंटीजन के अगेंस्ट, तो यहाँ पर जो इम्यून सिस्टम है उसका एकदम से एग्जैजरेटेड रिस्पॉन्स आएगा और आरबीसी की क्लम्पिंग होने लगेगी। तो जब भी ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं हम क्या ध्यान रखते हैं कि रेसिपिएंट के सीरम में, यानी जो ब्लड रिसीव कर रहा है उसके ब्लड में डोनर के आरबीसी के अगेंस्ट एंटीजन एंटीबॉडीज नहीं होने चाहिए। तो ये बात ध्यान में रखते हैं। इसके बाद 72 बीट्स पर मिनट है अगर हार्ट रेट, तो 50 एम एल स्ट्रोक वॉल्यूम वाले इंसान का कार्डियक आउटपुट कितना होगा। सिंपली यहाँ पर हमें स्ट्रोक वॉल्यूम को हार्ट रेट के साथ मल्टीप्लाई कर देना, इसके अकॉर्डिंग अपना सही आंसर 3600 एम एल आ जाएगा। फिर देखो कह रहे हैं कि sinoatrial node action potential generate कर रहा है जो डैश को साइमल्टेनियस कॉन्ट्रैक्शन करवाता है, जिसे हम बी कहते हैं। अब इससे वेंट्रिकल्स में डैश परसेंटेज से हमारे ब्लड का फ्लो बढ़ जाता है। तो ये हमारी कार्डियक साइकिल में जो इवेंट्स होते हैं उसी के बारे में बता रहा है। बस कुछ बस कुछ ब्लैंक्स हमें यहाँ पर फिलअप करने हैं। तो सबसे पहले साइनो एट्रियल नोड यानी हमारे हार्ट का जो पेस मेकर है, ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है। इसकी वजह से सबसे पहले किसकी कॉन्ट्रैक्शन होती है? सबसे पहले हमारे जो एट्रिया होते हैं, हमारे ऑरिकल्स होते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो ए होना चाहिए एट्रिया। इसके बाद जो ये कॉन्ट्रैक्शन होती है इसे हम क्या कहते हैं? कॉन्ट्रैक्शन को हम सिस्टोल कहते हैं। तो यहाँ पर एट्रियल सिस्टोल हो गया क्योंकि एट्रिया हमारे कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, और इस कॉन्ट्रैक्शन से वेंट्रिकल्स में जाने वाले ब्लड का फ्लो कितने परसेंट बढ़ जाता है? जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उनकी कॉन्ट्रैक्शन की वजह से वेंट्रिकल्स में 30% ज्यादा ब्लड जाने लगता है। एग्जैक्टली इतना हमारी एनसीईआरटी में फिगर दिया हुआ है, इसी के अकॉर्डिंग हम अपना आंसर देंगे। तो अपना करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन को हम एट्रियल सिस्टोल कहते हैं, जिसकी वजह से वेंट्रिकल्स में जाने वाला ब्लड 30% इंक्रीज हो जाता है। चलो भाई, इसके बाद यहाँ पर हमें वाल्व का नाम दिया है और हमें यहाँ पर कॉलम टू में उसको करेक्टली मैच करना है। तो देखो हमारे सेमी लूनर वाल्व हमें कहाँ पे मिलते हैं? सपोज मैं अपने हार्ट को इस तरीके से बनाऊं, सिंपली एक स्क्वायर के रूप में मैं अपने हार्ट को बनाऊं अगर, ठीक है, तो अब इसमें चार चेम्बर्स होंगे, अपर दो ऑरिकल और नीचे दो वेंट्रिकल। अब वाल्व्स यहाँ पे किस हिसाब से होते हैं? अपने चेम्बर्स को अगर हम मार्क कर रहे हैं, ये हमारा राइट ऑरिकल राइट वेंट्रिकल, ये हमारा लेफ्ट ऑरिकल लेफ्ट वेंट्रिकल, तो यहाँ पे हमें ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स के बीच में वाल्व मिलेंगे। ये ही हमारे रिस्पेक्टिवली राइट और लेफ्ट साइड के लिए ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व होते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें कुछ और वाल्व भी मिलेंगे जो कि हमारे वेंट्रिकल से निकलने वाले ब्लड के ब्लड वेसल्स की तरफ होते हैं, और ये ही हमारे सेमी लूनर वाल्व हो जाते हैं।
वाल्व्स की लोकेशन देख ली। सेमी लूनर वाल्व वो है जब हमारे वेंट्रिकल्स में से ब्लड निकल के जा रहा है, वहां पर जो वाल्व्स प्रेजेंट है जो कि वेंट्रिकल्स में वापस ब्लड का फ्लो करके आने को प्रिवेंट करते हैं। और यहाँ पर हमारे पास राइट ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वाल्व और लेफ्ट साइड पे ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में बाइकस्पिड वाल्व प्रेजेंट है। तो ये डिफरेंट वाल्व्स की पोजीशन हो गई। अब देखो उनके बारे में क्या दे रखा है। सेमिलूनर वाल्व के बारे में क्या कहोगे? ये राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी को गार्ड करेगा, सही बात है। आगे ब्लड वेसल्स की तरफ जो ब्लड जा रहा है वेंट्रिकल्स में से, उसी को सेमिलूनर वाल्व गाइड करता है। इसके बाद बाइकस्पिड वाल्व कहाँ पे है? हमारे लेफ्ट साइड पे ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में, तो left ventricle and left atrium, ये हमारा सही हो गया मैच। इस तरीके से हम मैच कर लेंगे। और ट्राइकस्पिड वाल्व के बारे में यहाँ पर हमने क्या देखा कि हमारा ट्राइकस्पिड वाल्व राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में ब्लड को जाने के लिए अलाउ करता है। राइट एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यहाँ पर अपना करेक्ट आंसर है, जहां पर हमारे हार्ट के जो डिफरेंट वाल्व्स हैं उनके बारे में, उनकी पोजीशन के बारे में सही हमें बता रखा है। चलो इसके बाद इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें बतानी है। एबीओ ब्लड ग्रुप के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। पहली स्टेटमेंट में कह रहा है कि ओ ब्लड ग्रुप वाला जो पर्सन है उसके पास एंटीजन ए है, नहीं, एंटी ए और एंटी बी एंटीबॉडीज हैं उसके ब्लड प्लाज्मा में। अब जिसका ब्लड ग्रुप ओ है मतलब उसके पास एंटीजन कोई भी नहीं है, और एंटीजन नहीं है तो यानी एंटीबॉडीज होंगी, तो यानी एंटी ए और एंटी बी दोनों तरह की एंटीबॉडी उसके पास है, क्योंकि एंटीजन तो कोई भी नहीं है। इसके बाद ब्लड ग्रुप बी है, यानी एंटीजन बी उसके पास है, तो एंटीबॉडी कौन सी होंगी? एंटीबॉडी उसके पास ए वाली होंगी, और ए ब्लड ग्रुप वाले पर्सन को ये ब्लड डोनेट नहीं कर सकता, क्योंकि ये ब्लड ग्रुप वाले पर्सन के पास जो एंटीजन्स प्रेजेंट है उसी के एंटीबॉडीज इस ब्लड में है, तो ब्लड ग्रुप मैच नहीं किया। इसके बाद देखो ब्लड ग्रुप ब्लड प्लाज्मा में प्रेजेंट एंटीबॉडीज के बेसिस पे डिजाइड होता है, डेजिग्नेट होता है। ये स्टेटमेंट यहाँ पर हमारी इनकरेक्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि एबीओ ब्लड ग्रुपिंग अभी अभी हम कह रहे थे किसके बेसिस पे होती है? आरबीसी के सरफेस पे प्रेजेंट एंटीजेंस के बेसिस पे होती है। अगर एंटीजन ए प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप ए हो गया, एंटीजन बी प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप बी हो गया, दोनों ही प्रेजेंट है तो ए बी हो गया, और एक भी प्रेजेंट नहीं है तो ओ ब्लड ग्रुप हो जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। बाकी देखो A B blood group universal recipient है, सही बात है। हमारा ए बी ब्लड ग्रुप जो है उसके पास दोनों ही एंटीजन है, लेकिन कोई भी एंटीबॉडी नहीं है, इसीलिए वो किसी से भी ब्लड रिसीव कर सकता है। आ जाओ, इसके बाद यहाँ पर हमें type of WBC, total WBC count में इसकी परसेंटेज, इसका शेयर और इसका फंक्शन जहां पर इनकरेक्ट दे रखा है वो बताना है। देखो इओसिनोफिल्स के बारे में सही लिखा है दो तीन परसेंट, और इन्फेक्शंस को रेजिस्ट करने में इन्वॉल्व होते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस में इन्वॉल्व होते हैं। इसके बाद न्यूट्रोफिल्स काफी ज्यादा अबंडेंट है और फेगोसिटिक सेल्स होते हैं, ये भी करेक्ट बात है। बेसोफिल्स की अबंडेंस हमारे ये तीनों तरह के डब्ल्यूबीसीज में कम है, लेकिन हिस्टामिन, सेरोटोनिन, हेपेरिन इस तरह के सब्सटेंसेस सिक्रीट करते हैं, इन्फ्लेमेशन के दौरान एक्टिव रहते हैं हमारे बेसोफिल, ये भी बात करेक्ट है। मोनोसाइट के बारे में इसने यहाँ पर सही नहीं बताया हुआ है। देखो मेनली इसका फंक्शन ही गलत बता दिया। एंटीबॉडीज बनाने का काम तो हमारे लिम्फोसाइट्स का होता है, मोनोसाइट्स का नहीं होता है। हमारे mainly B lymphocytes antibodies produce करते हैं, तो यहाँ पे बी हमारा इनकरेक्ट मैच हो जाता है। इसके बाद देखो जब ब्लड हार्ट से लंग्स में जाता है और फिर वापस हार्ट को आ जाता है, तो इस सर्कुलेशन को हम क्या कहते हैं? अब हमारी बॉडी के पूरे सर्कुलेटरी सिस्टम को मेनली दो हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक तो हमारा हार्ट जो हमारे बॉडी टिश्यूज तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड भेज रहा है और फिर वापस जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है उनसे ले रहा है, और दूसरी चीज हमारा हार्ट जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारी लंग्स तक भेज रहा है और फिर जब वो उसमें ऑक्सीजन डाल देती है तो इस ऑक्सीजन रिच ब्लड को वापस अपने पास बुला रहा है। ये तो हमारे हार्ट और बॉडी टिश्यूज के बीच में जो सर्कुलेशन हो रही है ये कहलाती है सिस्टेमिक, बॉडी सेल्स के बीच में और हार्ट के बीच में। और दूसरी तरफ हमारा हार्ट लंग्स के साथ जो भी सर्कुलेशन कर रहा है, हार्ट और लंग्स के बीच में जो भी सर्कुलेशन हो रही है, ये कहलाती है पल्मोनरी। लंग्स से रिलेटेड कोई भी चीज हो तो हम पल्मोनरी टर्म यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या इस सर्कुलेशन को हम कहेंगे? पल्मोनरी सर्कुलेशन कहेंगे। ब्लड हार्ट से लंग्स के पास जाता है और दोबारा से ऑक्सीजनेट होके हार्ट के पास वापस आ जाता है ताकि वो उसको पंप करके हमारे सारे बॉडी टिश्यूज तक भेज सके। ठीक है भाई, इसके बाद इनमें से कौन सी डिजीज को एथेरोस्क्लेरोसिस कह सकते हैं? तो कोरोनरी आर्टरी डिजीज को एथेरोस्क्लेरोसिस भी कहते हैं, जहां पर हार्ट को ब्लड सप्लाई करने वाले जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें कुछ सब्सटेंसेस की डिपोजिशन की वजह से, कोलेस्ट्रॉल वगैरह की वजह से जो उनका अंदर का ल्यूमन होता है वो कम रह जाता है, छोटा रह जाता है, और उनकी वॉल में ये वेस्ट सब्सटेंसेस डिपॉजिट होने की वजह से हार्ट को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाती। तो कोरोनरी आर्टरी डिजीज को एथेरोस्क्लेरोसिस भी कहते हैं। इसके बाद पल्मोनरी वेन के पास वाल्व क्यों नहीं होता? रीजन ये है क्योंकि इसकी ओपनिंग ओब्लीक टाइप की होती है, तो ब्लड के बैकफ्लो के चांसेस वैसे ही कम रहते हैं। मरमर इनमें से किसमें डिफेक्ट आने की वजह से होता है? अब मरमर एक तरीके से कह सकते हो एक ऐसा सिम्टम है या ऐसा डिसऑर्डर है जब डॉक्टर स्टेथोस्कोप से सुनते हैं या किसी और भी डायग्नोस्टिक प्रोसीजर से पता लगाते हैं कि हमारे हार्ट की जो साउंड्स हैं, नॉर्मली लब डब साउंड्स जो आनी चाहिए एक कार्डियक साइकिल में, वो प्रॉपर तरीके से नहीं आ रही हैं या कुछ इरेगुलर है या हार्ट कुछ और ही नॉइज क्रिएट कर रहा है जो कि एक नॉर्मल कार्डियक साइकिल में नहीं होनी चाहिए, तो इसे मरमर कहते हैं। और क्योंकि हमारे हार्ट की जो साउंड्स हैं वो किस वजह से होती हैं, वाल्व्स के ओपन और क्लोज होने की वजह से होती हैं, तो वाल्व में आने वाली प्रॉब्लम की वजह से ही मरमर होता है। इसके बाद देखो capillary, vein, aorta, tunica media, हमारी ब्लड वेसल से रिलेटेड ये टर्म्स हमें दिए हैं जिन्हें हमें यहाँ पे करेक्टली मैच करना है। तो देखो कैपिलरीज क्या है, कैपिलरीज हमारे नैरोएस्ट ब्लड वेसल्स हम कह सकते हैं। हमारी आर्टरीज जब जाती हैं डिवाइड होती हैं, डिवाइड होती हैं और एक एक सेल को जो हमें ऑक्सीजन पहुंचाना है, ऑक्सीजन रिच ब्लड पहुंचाना है, ये काम करने के लिए फाइनली उनकी इतनी फाइन ब्रांचेस बन जाती हैं, इतनी फाइन ब्लड वेसल्स बन जाती हैं कि इनको कैपिलरीज का नाम दिया जाता है। इसके बाद वेन के बारे में क्या कहेंगे, वेन के पास वाल्व होते हैं क्योंकि वेन में वैसे भी ब्लड का प्रेशर बहुत ज़्यादा नहीं रहता, तो इसीलिए ताकि ब्लड का बैकफ्लो ना हो वाल्व प्रेजेंट होंगे। आयोटा के बारे में क्या कह सकते हैं, आयोटा को एक इलास्टिक आर्टरी हम कह सकते हैं। दिए गए ऑप्शंस को अगर देखो, मतलब यहाँ पर जो हमारे पास मैच करने के लिए टर्म्स हैं इसके अकॉर्डिंग आयोटा के लिए बेस्ट है। और ट्यूनिका मीडिया यानी हमारे ब्लड वेसल की जो वॉल है उसकी ट्यूनिका मीडिया लेयर मसल की बनी हुई होती है, स्मूथ मसल की बनी हुई होती है। तो यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग अपना करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा जिसमें सभी को करेक्टली मैच किया हुआ है, capillary narrowest blood vessel, vein के पास होंगे वाल्व, ऑप्शन सी अपना सही आंसर है। कॉर्डे टेंडिने हमें अपने हार्ट में क्या मिलते हैं, कहाँ पर मिलते हैं, तो कॉर्डे टेंडिने की लोकेशन हमारे हार्ट में वेंट्रिकल्स की वॉल में, वेंट्रिकुलर वॉल में होती है। इसके बाद कार्डियक साइकिल क्या इन्वॉल्व करेगी, अब कार्डियक साइकिल में कई सारे इवेंट्स होते हैं। सबसे पहले क्या होता है, हमारे जो ऑरिकल्स हैं यानी हार्ट के अपर चेम्बर्स हैं वो कॉन्ट्रैक्शन करते हैं। अच्छा, इन टर्म्स में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हमारे कार्डियक साइकिल के अंदर जब कोई बोल रहा है कि सिस्टोल हो गया, तो सिस्टोल से तुरंत समझ जाना कि वहां पर कॉन्ट्रैक्शन हो रही है। और जैसे ही कोई बोल रहा है कि डायस्टोल है, तो डायस्टोल में समझ जाओ कि कोई कॉन्ट्रैक्शन वगैरह नहीं हो रही है, आराम से हमारे हार्ट की मसल बैठी हुई है। तो एक रिलैक्स स्टेट में जब मसल है उसे हम डायस्टोल बोलेंगे और कॉन्ट्रैक्शन को सिस्टोल बोलेंगे। तो पूछ क्या रहा है देखो कार्डियक साइकिल में क्या क्या होगा। सबसे पहले तो हमारा जो भी ऑरिकल्स वेंट्रिकल्स हैं, चारों चेम्बर्स हैं, वो आराम से होंगे, रिलैक्स्ड होंगे जब तक एक्शन पोटेंशियल जनरेट नहीं हुआ। तो एक जॉइंट डायस्टोल में यानी रिलैक्स स्टेट में दोनों रहेंगे। जॉइंट वर्ड मतलब ऑरिकल और वेंट्रिकल दोनों के दोनों। इसके बाद हमारे ऑरिकल्स में जब एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है तो कॉन्ट्रैक्शन होती है। तो सबसे पहला इवेंट जो हमारे कार्डियक साइकिल का आया, वो ऑरिकुलर या एट्रियल सिस्टोल हो जाएगा। इसके बाद वेंट्रिकल्स का सिस्टोल होता है, एट्रिया हमारे दोबारा से रिलैक्स हो जाते हैं और वेंट्रिकल्स बहुत जोर से कॉन्ट्रैक्शन करते हैं और फाइनली दोनों ही कुछ देर के लिए रिलैक्स स्टेट में आ जाते हैं तो हमारा एक जॉइंट डायस्टोल बन जाता है। कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल इसको बोल रहे हैं, पूरा हार्ट रिलैक्स हो गया। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। सबसे पहले हमारी कार्डियक साइकिल में एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन, ऑरिकुलर सिस्टोल, इसके बाद वेंट्रिकल्स करेंगे कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और फाइनली एक जॉइंट डायस्टोल की कंडीशन आती है। इसके बाद क्या कह रहा है कि अगर एक ह्यूमन के पास पांच लीटर ब्लड था, इसमें से एक लीटर निकाल लिया तो अगले दिन हमें कितना मिलेगा। अब इसने एकदम से ऐसे कह दिया नेक्स्ट डे, ऐसा तो जरूर नहीं है इतनी जल्दी से ब्लड हमारा रिकवर हो जाए, ब्लड की वॉल्यूम उतनी ही हो जाए, लेकिन पूछना ही यही चाह रहा है कि अगर हम बॉडी से ब्लड निकाल भी लेते हैं, ब्लड ड्रॉ कर लेते हैं, तो उसके बाद वो ब्लड की वॉल्यूम क्या उतनी ही रहेगी? तो ये तो हम जानते ही हैं कि अगर हम ब्लड डोनेट भी करते हैं तो दोबारा से हमारी बॉडी नया ब्लड बना लेती है, दोबारा से वो रिकवर हो जाता है। और इसीलिए यहाँ पर हम आंसर करेंगे अगले दिन भी हमें पाँच लीटर खून ही मिलेगा, क्योंकि खून कोई ऐसी परमानेंट चीज़ नहीं है कि एक बार चली गई तो चली गई। अगर हमारी बॉडी से ब्लड निकाल लिया जाए तो दोबारा से नए ब्लड सेल्स बन जाएंगे, नया ब्लड प्लाज्मा बन जाएगा और ब्लड की वॉल्यूम फिर उतनी ही हो जाएगी। इसके बाद रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? अब देखो हमारे ईसीजी के अंदर सबसे पहले हमारे ऑरिकल्स का हमें सिस्टोल दिखेगा। सबसे पहले कार्डियक साइकिल में क्या होता है, ये पूरा ईसीजी जो है कार्डियक साइकिल की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ये तो शो कर रहा है। तो सबसे पहले हमारे एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन, फिर ये पूरा क्यूआरएस जो लंबा सा पहाड़ बना हुआ है ये रिप्रेजेंट करता है हमारे वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन, और फाइनली टी वेव में हम कह सकते हैं कि हमारे जो वेंट्रिकल्स हैं ये रिपोलराइज हो गए, यानी दोबारा से ये जो इतनी जोर से इन्होंने कॉन्ट्रैक्शन किया था इससे नॉर्मल स्टेट में आ गए। तो ये टी वेव जो छोटी सी है इस चीज को रिप्रेजेंट करती है। तो यहाँ पर ईसीजी में कौन सी वेव किसे रिप्रेजेंट करती है ये हमें पता होना चाहिए। पी रिप्रेजेंट करता है हमारे एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन को, एट्रियल सिस्टोल को। पूरा क्यूआरएक्स कॉम्प्लेक्स, ये पूरा पहाड़, ये रिप्रेजेंट करता है हमारे वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्शन को, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और टी वेव हमारी रिपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया। चलो इसके बाद नॉर्मल डायस्टोलिक प्रेशर एक हेल्दी पर्सन में कितना होना चाहिए? तो अब दो तरह का ब्लड प्रेशर नापा जा सकता है, डायस्टोलिक।
और सिस्टोलिक। तो जब भी ब्लड प्रेशर नापते हैं एमएमएचजी में, तब हम दोनों तरह के ब्लड प्रेशर को कंसिडर करते हैं। सिस्टोलिक मतलब जब सिस्टोल चल रहा है, जब एक पोलराइज स्टेट में हमारा हार्ट है उस समय ब्लड प्रेशर कितना है, और जब हार्ट रिलैक्स स्टेट में है, डायस्टोल की स्टेट में है, तो उस समय पर कितना है। तो ये एक नॉर्मल पर्सन में 120 ओवर 80 आना चाहिए नॉर्मली। और यहाँ पे ये हमसे क्या पूछ रहा है, डायस्टोलिक प्रेशर पूछ रहा है। तो ऑब्वियसली जब हार्ट रिलैक्स स्टेट में है तो ब्लड प्रेशर कम ही होगा। 120 ओवर 80 में से 80 हमारा डायस्टोलिक प्रेशर को रिप्रेजेंट करता है, 120 सिस्टोलिक प्रेशर को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे 80 एम एम एच जी अपना सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखो, जब दो एट्रिया साइमल्टेनियसली कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ब्लड को वेंट्रिकल्स में पंप कर देते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम एट्रियल सिस्टोल कहेंगे। यहाँ पे आर्टीरियल लिखा हुआ है, एट्रियल होना चाहिए। एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन मतलब एट्रियल सिस्टोल, जब रिलैक्स्ड है मतलब एट्रियल डायस्टोल। आ जाओ। इसके बाद यहाँ पर हार्ट में जो इंपल्स ट्रैवल करता है उसका सही रास्ता हमें बताना है। तो सबसे पहले इंपल्स जनरेट कहाँ होता है, साइनो एट्रियल नोड में, इसीलिए हम उसको पेसमेकर कहते हैं। तो ऐसे नोड में इंपल्स जनरेट हुआ, फिर ये एवी नोड में पहुंचा, फिर बंडल ऑफ हिस में पहुंचा। ये सारा का सारा क्या है, ये हमारे हार्ट के अंदर का नोडल टिश्यू है जो एक्शन पोटेंशियल को कंडक्ट करता है। एक तरीके से कह सकते हो स्पेशलाइज्ड मसलेचर है हार्ट का, जो कि कॉन्ट्रैक्शन की वेव को पूरे हार्ट में फैलाने में मदद करता है, कार्डियक साइकिल करवाने में मदद करता है। तो ऐसे नोड में सबसे पहले इंपल्स जनरेट हुआ, एवी नोड में पहुंचा, बंडल ऑफ हिस के थ्रू परकिंजी फाइबर्स में पहुंचा और फाइनली हार्ट मसल्स में जाके हार्ट की जो कार्डियक साइकिल है उसको नॉर्मली कंडक्ट करवाता है, यानी हार्ट के जिस हिस्से को डायस्टोल में रहना चाहिए, जिसको सिस्टोल में रहना चाहिए, ये सारी चीजें ये मैनेज करता है। तो इस तरीके से जैसे ऑप्शन बी में दिया हुआ है, नॉर्मली एक्शन पोटेंशियल या जो भी इंपल्स है वो हमारे हार्ट में ट्रैवल करेगा। इसके बाद देखो ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज हम कौन से ऑर्गन को बोलते हैं, तो ये साफ साफ एनसीईआरटी की लैंग्वेज में हमसे पूछा हुआ है। और स्प्लीन इसको हम नाम देंगे क्योंकि जो भी डेड आरबीसीज होते हैं वो स्प्लीन में जाके डिपॉजिट हो जाते हैं। वहां पर हमारे डेड आरबीसीज का भी और इवन हमारे अलाइव जो आरबीसीज हैं हमारे ब्लड के अंदर जो हैं उनका भी एक रिजर्वॉयर स्प्लीन के अंदर हमें मिल जाता है। इसके बाद देखो parasympathetic neural signal working of heart को कैसे अफेक्ट करता है, तो सिंपैथेटिक न्यूरल सिग्नल तो हार्ट रेट, हमारे हार्ट की कॉन्ट्रैक्शन की स्ट्रेंथ, हमारी ब्रीदिंग रेट, सारी चीज़ों को बढ़ा देता है। लेकिन पैरासिम्पैथेटिक न्यूरल सिग्नल जब आएगा तो वो हार्ट रेट को डिक्रीज कर देगा। ठीक है, तो हार्ट रेट, ब्रीदिंग रेट हमारे सिंपैथेटिक सिग्नल की वजह से बढ़ता है और हार्ट रेट और कार्डियक आउटपुट दोनों ही चीजें पैरासिम्पैथेटिक न्यूरल सिग्नल की वजह से डिक्रीज हो जाएंगी, नीचे आ जाएंगी। फर्स्ट हार्ट साउंड क्यों होती है? अब हमारी दो हार्ट साउंड्स होती हैं, लब और डब, ये दोनों ही वाल्व्स के क्लोजर की वजह से, वाल्व्स के बंद होने की वजह से होती हैं, जिसमें फर्स्ट हार्ट साउंड कौन सी हो गई? फर्स्ट हार्ट साउंड से इसका मतलब है लब साउंड के बारे में ये पूछ रहा है। तो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व्स जब क्लोज होते हैं, यानी हमारे एट्रिया और वेंट्रिकल्स के बीच में जो वाल्व्स हैं रिस्पेक्टिवली राइट और लेफ्ट साइड पे, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, इनके क्लोजर की वजह से लब साउंड प्रोड्यूस होती है। तो बोथ ए एंड बी हमें सही आंसर अपना मार्क करना पड़ेगा। इसके बाद देखो लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में कौन सी बात सही है। पहले कह रहा है कि लिम्फ वेसल्स का में ओनली वन वे फ्लो होता है वाल्व्स की वजह से। फिर कह रहा है लिम्फ नोड्स सिर्फ नेक और पेल्विस पोर्शन में प्रेजेंट है। इसके बाद लिम्फ हमारे वेस्ट मटेरियल को गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट तक पहुंचाता है एक्सक्रीशन के लिए। फिर कह रहा है कि लिम्फ कैपिलरीज में फाइब्रस टिश्यू का एक आउटर कोट है, बीच में मस्कुलर टिश्यू है और अंदर एंडोथेलियल सेल्स की लाइनिंग है। तो अब देखो यहाँ पे लिम्फ भी जो होता है, लिम्फेटिक सिस्टम भी होता है। ब्लड के जितना फेमस तो नहीं है, बचपन से ब्लड के बारे में तो हम जानते ही हैं, लेकिन असल में ये लिम्फेटिक सिस्टम भी हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम का ही एक हिस्सा है। और इसमें भी जिस तरीके से ब्लड के फ्लो के लिए ब्लड वेसल्स होती हैं, वैसे ये लिम्फ के लिए लिम्फ वेसल्स भी होंगी और उनके पास ये इनकी वॉल लेयर्स भी डिफ्रेंशिएटेड होंगी, जहाँ पर फाइब्रस टिश्यू, मसल टिश्यू की एक बीच वाली लेयर और अंदर एंडोथेलियल सेल्स की लेयर हमें मिलने वाली है। बाकी स्टेटमेंट्स हमारे लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में देखो, ये लिम्फ वेसल्स में सिर्फ एक तरफ फ्लो होता है, एक डायरेक्शन में कई सारे वाल्व्स होते हैं। ये ब्लड के लिए तो सही है, लेकिन लिम्फ का फ्लो उतना जो है वेल ऑर्गेनाइज्ड या हम कह सकते हैं उतने पूरे तरीके से वेसल्स के अंदर कंफाइंड नहीं रहता। इसके बाद सिर्फ नेक या पेल्विस में हमारे लिम्फ नोड्स प्रेजेंट है, ये बात तो गलत है। हमारी पूरी बॉडी में लिम्फ नोड्स छाए रहते हैं और ये वही साइट है जहाँ पर जो भी जर्म हमारी बॉडी में आया वो हमारे लिम्फोसाइट से मिलता है, हमारे इम्यून सिस्टम से मिलता है और फिर हमारा इम्यून सिस्टम उसको पहचान के उसके खिलाफ लड़ना शुरू करता है। फिर लिखा है कि लिम्फ वेस्ट मटेरियल को गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट तक पहुंचाता है, तो एक्सक्रीशन में भी एज सच डायरेक्टली हमारे लिम्फ का कोई रोल नहीं है। तो यहाँ पर सिर्फ हमारी ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है। लिम्फ ब्लड में से डिराइव होता है, लेकिन इसमें हमें क्या मिलता है, अब जो हमारा ब्लड वेसल्स की वॉल्स के थ्रू कुछ फ्लूइड बाहर निकल के आ जाता है, इंटरस्टिशियल स्पेसेस में आ जाता है, इसी को हम टिश्यू फ्लूइड कहते हैं, इसी को लिम्फ कहते हैं। तो बेसिकली जो भी ब्लड प्लाज्मा की कॉम्पोजिशन है, लिम्फ की भी वैसी सिमिलर ही होगी, लेकिन इसमें आरबीसीज, प्लेटलेट्स, ये जो हमारे फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं, और दूसरी चीज कुछ प्रोटीन्स नहीं होंगे, बस ब्लड और लिम्फ की कॉम्पोजिशन में ये अंतर। को यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पर इसने हमें ऑप्शंस में कुछ ब्लड वेसल्स के बारे में दिया हुआ है जो हमारे ह्यूमन बींग्स के ब्लड सर्कुलेशन में इन्होंने लेबल की है, तो हमें उसको करेक्ट आइडेंटिफिकेशन, उसका सही फंक्शन के साथ मैच करना है। अब यहाँ पे देखो बी ये बोल रहा है कैपिलरी है, तो सही बात है, छोटी सी एक सिंगल या डबल अब देखो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पर ह्यूमन बींग्स के ब्लड सर्कुलेशन में ए टू डी इन्होंने पार्ट्स लेबल किए हैं जिनका फंक्शन हमें करेक्टली बताना है। तो देखो बी ये बोल रहा है कैपिलरी है, तो ये बात तो करेक्ट है, कैपिलरी पतली सी कुछ सेल्स की लेयर की खाली बनी हुई है, थिन होती है, मसल लेयर इसमें नहीं होती, और टू सेल लेयर्स थिक होती है। तो ज़्यादातर तो आप यही लिखा पाओगे कि एक सेल्स की सिंगल लेयर से कैपिलरी की वॉल बनी होती है, लेकिन टू सेल्स की लेयर्स भी हो सकती हैं, एक की जगह दो भी हो सकता है। तो ये हमारा सही हो गया कॉम्बिनेशन। बाकी देखो सी को बोल रहा है कि वेन है, तो बात तो सही है, ये वेन को रिप्रेजेंट कर रहा है क्योंकि हमारे बॉडी टिश्यूज से देखो हमारे हार्ट के राइट साइड तक ब्लड ले जा रहा है, और राइट साइड ले जा रहा है मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही होगा। थिन वॉल्ड होती है, यस आर्टरी के कंपैरिजन में थिन वॉल्ड होती है, लेकिन ब्लड यहाँ पर स्मूथली फ्लो करता है, जर्क्स या स्पर्ट्स में, या आप कह सकते हो एकदम एक अनइवन वे में फ्लो नहीं करता। तो ये हमारी गलत स्टेटमेंट हो गई। फिर डी को बोल रहा है कि पल्मोनरी वेन है, तो ये तो सही बात है, हमारी लंग्स से ये ब्लड को लेकर आ रही है हार्ट के लेफ्ट साइड तक, हमारे लेफ्ट ऑरिकल तक लेकर आ रही है, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट तक पहुंचाती है। लेकिन PO2 जो इसने दे दिया, हालांकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड में करीब 95 mmHg ही PO2 बताया जाता है, लेकिन एकदम फ्रेशली ऑक्सीजनेटेड ब्लड ये है हमारी पल्मोनरी वेन जिसको कैरी करके ला रही है लंग्स से, इसीलिए इसमें हमें 100 से ऊपर mmHg PO2 दिया होना चाहिए था, ये भी हमारा गलत हो गया। और इसके बाद आर्टरी थिक वॉल्ड होती है, यस when के कंपैरिजन में थिक वॉल्ड तो है, लेकिन ब्लड इसमें इवनली फ्लो नहीं करता, इसमें ब्लड का फ्लो थोड़ा अनइवन होता है। तो इसने उल्टा लिख दिया, वेन के लिए स्मूथ फ्लो इवन फ्लो होना चाहिए था और आर्टरी के लिए जर्क बोलना चाहिए था। तो यहाँ पर करेक्ट हमारा कॉम्बिनेशन केवल ऑप्शन ए में दिया हुआ है, कैपिलरी वाला। इसके बाद देखो ह्यूमन किडनी का एवरेज वेट कितना है। फिर पूछ रहा है कि डैश नाम की एक नॉच किडनी के इनर कॉन्केव सरफेस पे प्रेजेंट होती है और हाइलम के अंदर की तरफ जो एक funnel shaped funnel shaped space है, इसको हम क्या कहते हैं। तो किडनी का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस इसने पूछे हुए हैं। अब ज्यादातर हम देखेंगे कि नॉर्मली एक ह्यूमन किडनी का वेट 120 से 170 ग्राम होगा, 120 टू 170 ग्राम। इसके बाद जैसे हमारी बीन शेप्ड किडनी है, अब बीन शेप्ड है तो उसके बाहर की तरफ ये एक कॉन्वेक्स स्ट्रक्चर और अंदर की तरफ एक कॉन्केव स्ट्रक्चर होगा, और ये जो कॉन्केव पार्ट है अंदर की तरफ इनर साइड पे, इसी को हम हाइलम कह देते हैं, हाइलम कहलाता है। इसके बाद हाइलम के अंदर की तरफ जाते हैं तो हमें एक जो स्पेस मिलता है किडनी में, इसी को हम रेनल पेल्विस कहते हैं और इस पेल्विस में से कुछ प्रोजेक्शंस निकल रही होती हैं, उन्हीं को कह देते हैं कैलिसेस। तो बिल्कुल सिंपली हमारी एनसीईआरटी में जो लिखा है वर्ड टू वर्ड इसने वो पूछ रखा है, तो इसके अकॉर्डिंग सही आंसर अपना क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी में हमें टू हाइलम और फोर कैलिसेस, ये सही ब्लैंक्स फिल करके दे रखे हैं। इसके बाद देखो जो हमारी स्वेट ग्लैंड स्वेट प्रोड्यूस करती हैं, इसमें क्या क्या होता है, NaCl तो होता ही है, यूरिया भी होता है स्मॉल अमाउंट में, ट्रेस अमाउंट में, और लैक्टिक एसिड, ये तीनों ही सब्सटेंस हमें स्वेट में मिल सकते हैं, स्वेट की कॉम्पोजिशन में होते हैं, इसीलिए ऑल ऑफ दीज यहाँ पर हमें अपना सही आंसर करना पड़ेगा। इसके बाद रेनिन कहाँ से सिक्रीट होता है, तो रेनिन असल में हमारी बॉडी में जो किडनी का फंक्शन है, जो यूरिन की फॉर्मेशन का काम है, उसको रेगुलेट करने वाला एक सब्सटेंस है जो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स सिक्रीट करेंगे। इसके बाद देखो आरबीसीज अगर यूरिन में प्रेजेंट है, ऐसी कंडीशन को हम क्या कह सकते हैं, हेमेट्यूरिया कहते हैं। सिंपली एक छोटी सी टर्म याद करने से अगर हमें चार नंबर एग्जाम में मिल जाते हैं तो बहुत अच्छा होगा। इसीलिए जो डिसऑर्डर्स वाले क्वेश्चंस है इसमें कुछ ज़्यादा डिटेल में अपने को पढ़ना नहीं होता और इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस आ जाते हैं। सेपरेटली भी इसके लिए आपके लिए वीडियो हमने बनाई थी जिसमें सारे डिसऑर्डर्स एक सिंगल मैराथन में कवर किए थे, तो उसको भी आप देख सकते हो, क्योंकि ये वाले क्वेश्चंस बड़े मज़ेदार होते हैं, ना कुछ ज़्यादा लंबे चौड़े होते हैं ना कुछ कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, और सिर्फ कुछ एक दो टर्म्स याद रखने से हमारा काम बन जाता है। इसके बाद देखो अगर किडनी की मेलफंक्शनिंग की वजह से ब्लड में यूरिया इकट्ठा होता जा रहा है, वैसे तो यूरिया को एलिमिनेट करने के लिए हमारा पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम है, लेकिन अगर यूरिया अक्यूमुलेट होता जा रहा है ऐसी कंडीशन को यूरेमिया कहेंगे। देखो दूसरा क्वेश्चन आ गया हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम के डिसऑर्डर्स वाला। इसके बाद जक्स्टाग्लोमेरुलर अपरेटस किसकी मॉडिफिकेशन से बना होता है, तो जक्स्टाग्लोमेरुलर अपरेटस जहां पर डीसीटी और इफरेंट आर्टीरियल कॉन्टैक्ट में आते हैं, जहां पर क्लोज आते हैं, वहां पर कुछ सेल्स की मॉडिफिकेशन से बना हुआ होता है जो कि किडनी फंक्शन के रेगुलेशन में पार्टिसिपेट करता है। ठीक है, इसके बाद मेल्फिजियन बॉडी या रीनल कॉर्पसल में हमें क्या-क्या मिलेगा, तो ये जो हमारी मेल्फिजियन बॉडी या रीनल कॉर्पसल है हम किसको कहते हैं, हमारा जब नेफ्रॉन शुरू ही शुरू होता है तो उसमें सबसे पहले हमें क्या मिलता है, सबसे पहले वहां पे हमें एक double walled cup like structure मिलता है जिसमें इस तरीके से ब्लड कैपिलरीज का, ब्लड वेसल्स का एक गुच्छा होता है। तो ये हमारा double walled cup like structure हो गया बोमेन्स कैप्सूल, और उसके अंदर ब्लड वेसल्स का जो टफ्ट बना हुआ है ये होता है हमारा ग्लोमेरुलस, और इन दोनों को ही कलेक्टिवली हम मेल्फिजन बॉडी या रीनल कॉर्पसल कह सकते हैं।
तो अपना करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी हमें करना पड़ेगा। चलो इसके बाद रेनिन इनमें से किसे किस में कन्वर्ट करता है? तो रेनिन जक्स्टा ग्लोमेरुलस सेल से रिलीज होता है, ये अभी हम पढ़ रहे थे, और ये हमारे किडनी फंक्शन को रेगुलेट करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो रेनिन का काम होता है इनएक्टिव एंजियोटेंसिनोजेन को एंजियोटेंसिन वन और फिर फर्दर एंजियोटेंसिन टू बनाना, जो कि जाके वेसो कॉन्स्ट्रिक्शन का काम करेगा, यानी ब्लड वेसल्स को छोटा कर देगा। ब्लड वेसल्स छोटे हो जाएंगे तो ब्लड का प्रेशर बढ़ जाएगा, और ब्लड का प्रेशर जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो जब वो हमारे नेफ्रॉन में से पास हो रहा है, जब हमारी किडनी में से पास हो रहा है, तो उस समय पर यूरिन की फॉर्मेशन कम हो जाएगी। तो इस तरीके से, ताकि एक लार्ज अमाउंट ऑफ यूरिन ना बने, लार्ज वॉल्यूम ऑफ यूरिन या डाइल्यूट यूरिन ना बने, हमारा रेनिन इसमें हेल्प करता है एंजियोटेंसिनोजेन से एंजियोटेंसिन वन एंड फर्दर एंजियोटेंसिन टू बनाकर। लेकिन यहाँ पर दिए गए ऑप्शंस में से केवल ऑप्शन ए हमें सही आंसर दिख रहा है। चलो इसके बाद में हमारे पास यहाँ पर हमारे नेफ्रॉन का डायग्राम है जिसमें लेबलिंग्स कर रखी हैं, तो इसके अकॉर्डिंग हमें अपना सही आंसर बताना है। अब देखो भाई, सबसे पहले सबसे आसान क्या है, जो इन्होंने एफ लेबल कर रखा है, ये हमारा क्या होना चाहिए, हमारे नेफ्रॉन का सबसे डिस्टल पार्ट, सबसे एंड का पार्ट जो होता है, ये हो गया हमारा कलेक्टिंग ट्यूब्यूल। तो एफ जहां पे कलेक्टिंग ट्यूब्यूल नहीं है, इसके अलावा कुछ और दे रखा है, वो तो हमारा सही आंसर हो ही नहीं सकता। तो यहां देखो कलेक्टिंग डक्ट है, चलो ठीक है, यहां पर अगेन कलेक्टिंग डक्ट है, यहां पर ऑप्शन डी में कलेक्टिंग डक्ट मार्क नहीं किया है, तो सबसे पहले तो यही आउट हो गया। इसके बाद देखो जो हमारे कलेक्टिंग डक्ट के पास वाला हिस्सा है, ये कौन सा हिस्सा होता है, सबसे पास हमारे कलेक्टिंग डक्ट के होता है डीसीटी, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। तो यानी हमारा जो डी लेबल कर रखा है ये डीसीटी होना चाहिए। आओ देख लेते हैं अपना करेक्ट आंसर क्या है। यहाँ पर तो डीसीटी लेबल किया है, यहाँ पर अगेन डीसीटी है, और ये सभी ऑप्शंस में डीसीटी है, तो इससे हमें कोई हेल्प नहीं मिली, हम किसी भी ऑप्शन को एलिमिनेट नहीं कर पाए। इसके बाद हमारे डिसेंडिंग लिम्ब और असेंडिंग लिम्ब हमें किसमें मिलते हैं, सबसे इजी टू आइडेंटिफाई हमारे पूरे नेफ्रॉन के डायग्राम के अंदर हमारा hair pin shaped loop of Henle है, तो सी हेनलीज लूप होना चाहिए। अगेन तीनों ही ऑप्शंस में ऐसा दे रखा है। इसके बाद देखो जो हमारे ग्लोमेरुलस में एंटर कर रहा है ब्लड वेसल, एंटर करवाने करने वाले ब्लड वेसल को हम क्या कहते हैं, एफरेंट आर्टीरियोल कहते हैं। तो ए हमारा एफरेंट आर्टीरियोल होना था, यानी ए और सी में से ही अपना कोई करेक्ट आंसर है। इसके बाद बी, यानी हमारे बोमेन्स कैप्सूल के तुरंत बाद जो हिस्सा आता है हमारे नेफ्रॉन का, यह क्या होता है, पीसीटी होता है, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है, और इसके अकॉर्डिंग सही आंसर अपना ऑप्शन ए हो जाता है, जिसमें नेफ्रॉन के डिफरेंट पार्ट्स को, डिफरेंट ट्यूबुलर पार्ट्स को सही तरीके से लेबल किया हुआ है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए अपना सही आंसर हो जाएगा। अब देखो ग्लोमेरुलस में एक इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर क्यों बना रहता है, देखो यहाँ पर हमारी ब्लड वेसल है, इसमें से खून बह रहा है, यहाँ पर इसका गुच्छा बना हुआ है और इसी ब्लड वेसल में से जो फिल्ट्रेशन है वो हमारा ग्लोमेरुलस चालू कर देता है, नेफ्रॉन हमारे ब्लड की सफाई चालू कर देता है। लेकिन फिल्ट्रेशन के लिए कोई ना कोई फोर्स तो चाहिए, कोई ना कोई प्रेशर तो चाहिए। तो ये प्रेशर क्यों बनता है? ये भाई इसीलिए बनता है क्योंकि अगर आप देखो जो ब्लड वेसल हमारे ग्लोमेरुलस में घुस रही है ये तो थोड़ी मोटी है, लेकिन जो बाहर निकल रही है वो इसके कंपैरिजन में पतली है। तो जब ब्लड आता है तो उसके पास बड़ा रास्ता होता है निकलने के लिए, अंदर जाने के लिए, लेकिन बाहर निकलने के लिए रास्ता छोटा है, यानी जल्दी जल्दी से उसको बाहर निकलना पड़ेगा। जितना छोटा हो जाएगा हमारा रास्ता उतना ही ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। तो इस हिसाब से अपना सही आंसर क्या हो जाएगा? इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर क्यों बनता है ग्लोमेरुलस में? क्योंकि एफरेंट आर्टीरियोल इफरेंट आर्टीरियोल से साइज में हल्का सा बड़ा होता है। ऑप्शन सी अपना सही आंसर है। चलो भाई, इसके बाद दोबारा से ये क्वेश्चन रिपीट हो रखा है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन 36 में पूछ रहा है कि नेफ्रॉन का कौन सा हिस्सा इम्परमिएबल टू वाटर है। तो यहाँ पर एक बात अपने को याद रखनी है, जब हम लूप ऑफ हेनली की बात करते हैं तो होती तो उसकी दो लिम्स हैं, ये इस तरीके से हेयर पिन शेप्ड स्ट्रक्चर होता है। अब उसमें देखो इस तरीके से फिल्ट्रेट का फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो जहां पर फिल्ट्रेट नीचे उतर रहा है इसे हम कहेंगे अपने लूप ऑफ हेनली की डिसेंडिंग लिम्ब, डिसेंडिंग यानी उतरना, और उसके दूसरे पार्ट में जहां वो ऊपर चढ़ रहा है इसे कहेंगे हम असेंडिंग लिम्ब, असेंडिंग यानी चढ़ना। तो अब इन दोनों लिम्स का नेचर हल्का हल्का अलग होता है। हमारी जो डिसेंडिंग लिम्ब होती है ये परमिएबल टू वाटर होती है, लेकिन इम्परमिएबल टू आयंस होती है। लेकिन हमारी ascending limb impermeable to water लेकिन परमिएबल टू आयंस। तो दोनों में वाटर और आयंस के लिए जो परमिएबिलिटी है वो ऑपोजिट रहती है, ये बात हम याद रखेंगे, क्योंकि यूरिन फॉर्मेशन की प्रोसेस किस तरीके से होगी वो भी हमारे नेफ्रॉन के डिफरेंट पार्ट्स की परमिएबिलिटी पे ही डिपेंड करेगा। Permeable to ions, impermeable to water. तो भाई कौन सा हिस्सा हो गया? असेंडिंग लिम्ब हमारे लूप ऑफ हेनली का वो हिस्सा है जो कि वाटर के लिए इम्परमिएबल होता है, आयंस के लिए परमिएबल होता है। इसीलिए जब यहाँ असेंडिंग लिम्ब में ऊपर हमारा फिल्ट्रेट चढ़ रहा है तब उसकी कोई खास कॉन्सेंट्रेशन नहीं हो पाती, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन तो तब होगी जब उसमें से पानी कम होगा, लेकिन यहाँ पर वाटर से इम्परमिएबल होने की वजह से कोई खास चेंज उसकी कॉन्सेंट्रेशन में बहुत ज़्यादा नहीं आता है। चलो इसके बाद यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है। पहले लिखा है यूरियोटेलिक ऑर्गेनिज्म में अमोनिया मेटाबॉलिज्म का प्रोडक्ट नहीं है। नहीं भाई, ऐसा नहीं है कि अमोनिया शरीर में होता ही नहीं है। हाँ, उस अमोनिया को हम यूरिया में कन्वर्ट कर देते हैं, हमारे शरीर का मेन नाइट्रोजनस वेस्ट जो है वो यूरिया हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बॉडी में कहीं यूरिया के अलावा किसी नाइट्रोजनस प्रोडक्ट की फॉर्मेशन ही नहीं हो रही है। इसके बाद देखो मैमल में यूरिया का कुछ अमाउंट किडनी के मैट्रिक्स में रिटेन रहता है ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करने के लिए, सही बात है। NaCl और यूरिया की कॉन्सेंट्रेशन किडनी के बिल्कुल अंदर के पार्ट में खूब ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ पर हाई ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करनी पड़ती है, ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन होनी चाहिए, तभी हमारी ब्लड की फिल्ट्रेशन सही तरीके से हो पाएगी, यूरिन की फॉर्मेशन हो पाएगी। यूरिया और यूरिक एसिड अमोनिया के कंपैरिजन में लेस टॉक्सिक है, बिल्कुल। अमोनिया तो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक होता है, इसीलिए अमोनोटेलिक ऑर्गेनिज्म वही होते हैं, अमोनोटेलिक मोड ऑफ एक्सक्रीशन उन्हीं का होता है जिनके पास खूब सारा पानी हो, क्योंकि इतना टॉक्सिक है कि बहुत सारे पानी की ज़रूरत होती है उसको एलिमिनेट करने के लिए। तो इसीलिए फिशेज हम ज़्यादातर देखते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं एक्वेटिक जो भी इंसेक्ट्स वगैरह हुए अमोनोटेलिक मोड ऑफ एक्सक्रीशन का। फिशेज में किडनी का ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं होता अमोनियम आयंस के रिमूवल में, ये भी करेक्ट बात है। फिशेज के केस में अमोनियम आयंस के फॉर्म में अपनी बॉडी से वो अमोनिया को एलिमिनेट कर देते हैं बिना किडनी का कोई खास यूज किए हुए। तो यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट केवल ए हो गया, क्योंकि इसमें कह रहा है यूरियोटेलिक ऑर्गेनिज्म में अमोनिया बनता ही नहीं है, मेटाबॉलिज्म में कहीं आता ही नहीं है, तो ऐसा नहीं है, अमोनिया बनता है लेकिन फिर यूरिया में कन्वर्ट करके उसको यूरिन के थ्रू अपनी बॉडी से निकाल देते हैं। इसके बाद देखो भाई, इसमें से कौन सा एक्सक्रीटरी ऑर्गन करेक्टली मैच्ड है? तो नेफ्रिडिया हमारे अर्थवर्म के पास होते हैं, यहाँ पे क्रस्टेशियन लिखा है, गलत हो गया। माल्फिजियन ट्यूब्यूल हमारे कॉकरोच के पास होंगे, लेकिन यहाँ पे एनालिड लिख दिया है। इसके बाद एंटेनल ग्लैंड इंसेक्ट्स के लिए सही नहीं है। इंसेक्ट्स में अलग-अलग तरह के हम एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स देखते हैं, जैसे कि कॉकरोच का एग्जाम्पल माल्फिजियन ट्यूब्यूल का हो जाता है। फ्लेम सेल प्लेटीहेलमिन्थस के लिए सही है। अच्छा, इसमें दो तीन टर्म्स यूज होती हैं, ये बात याद रखना। या तो उसने फ्लेम सेल लिख दिया, या उसने प्रोटोनेफ्रिडिया लिख दिया, या उसने सोलेनोसाइट लिख दिया। इसमें से कोई भी शब्द लिखेगा तो मतलब इनका करीब करीब एक ही समझो, आपको प्लेटीहेलमिन्थस के साथ ही मैच करना है, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट मैच अपना ऑप्शन डी है, आ जाओ। इसके बाद यहाँ पे अमोनोटेलिक एनिमल्स का ग्रुप बताना है। तो देखो सबसे पहले इसने यहाँ पे पिजन डाल दिया, तो बर्ड्स और रेप्टाइल्स तो हमें पहले से ही पता है कि यूरिकोटेलिक होते हैं, तो यहाँ पे इसने रेप्टाइल और बर्ड दोनों ही डाल रखे हैं, अमोनोटेलिक से हट गए। अडल्ट फ्रॉग भी जो है यूरियोटेलिक होता है, ये भी नहीं आएगा। इसके बाद crocodile, earthworm, leech, bony fish, ये सब इसने यहाँ पर दे रखे हैं। अगला देखो कॉकरोच दे रखा है। अब हमारे जो इंसेक्ट्स हैं ये अगेन यूरिकोटेलिक में आ जाते हैं। फिर देखो दोबारा से टेपवर्म, लिजर्ड हमारी फिर से रेप्टाइल हो गई, शार्क, लीच, ये सब दे रखा है। तो इसमें से जो हमारे अमोनोटेलिक एनिमल्स का ग्रुप है, जिसमें सिर्फ अमोनोटेलिक एनिमल्स हैं, वो ऑप्शन बी है। क्रोकोडाइल, हालांकि वो एक रेप्टाइल है, लेकिन हम ये देखते हैं कि क्रोकोडाइल के पास कई सारी ऐसी चीजें होती है, ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जो दूसरे रेप्टाइल्स के पास नहीं है, जैसे फोर चेम्बर्ड हार्ट। उसके अलावा उसका मोड ऑफ एक्सक्रीशन भी ये प्रिमिटिव टाइप का है थोड़ा, क्योंकि क्रोकोडाइल बहुत सारा टाइम पानी में स्पेंड करता है तो अमोनोटेलिज्म शो कर सकता है। फिर अर्थवर्म भी जरूरी नहीं है हर समय पे अमोनोटेलिक हो, लेकिन उसके पास जब वाटर अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल है तो अमोनोटेलिक हो जाता है। उसी तरीके से लीच और बोनी फिशेस भी अमोनोटेलिज्म के लिए ही जानी जाती है। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही आंसर है। जो कॉर्टेक्स की मेडुला में एक्सटेंशन है, इसे हम क्या कहते हैं? अब हमारी किडनी को दो हिस्सों में हमने बांटा, जो अंदर का हिस्सा था तो वो मेडुला था, बाहर का हिस्सा था जो कॉर्टेक्स था। अब ये कुछ ऐसा कंटिन्यूअस मेडुला नहीं होता, हम देखते हैं कि जो कॉर्टेक्स का कुछ हिस्सा है वो इस तरीके से मेडुला के अंदर घुसा हुआ है, मेडुला के पिरामिड्स के बीच में नजर आ रहा है, तो इन्हें हम कॉलम ऑफ बर्टीनी कह देते हैं। जो कॉर्टेक्स का पार्ट मेडुला के अंदर प्रोजेक्ट कर रहा है उसी को कॉलम ऑफ बर्टीनी हमारी किडनी के अंदर कहा जाता है। आ जाओ, इसके बाद हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। कह रहा है रीनल कॉर्पसल और ग्लोमेरुलस मिलके मैल्फिजियन कॉर्पसल बनाते हैं। कुछ उल्टा पुल्टा सा स्टेटमेंट दे दिया, बिल्कुल ऐसा ही स्टेटमेंट अभी हमें दूसरे क्वेश्चन में दिया गया था, लेकिन उसमें क्लियरली हमें पता लग गया था कि हमारा जो मैल्फिजियन बॉडी है या रीनल कॉर्पसल है किससे मिलके बनता है, दो चीजें, बॉमन्स कैप्सूल और हमारा ग्लोमेरुलस जो उसके अंदर टफ्ट ऑफ कैपिलरीज है। तो यहाँ पे देखो बॉमन्स कैप्सूल और glomerulus together constitute renal corpuscle, ये हमारी करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे हो जाएगी। बाकी सब में ऐसा ही कुछ लिखा है लेकिन उल्टा पुल्टा लिखा हुआ है, तो उसको एक बार पढ़ोगे आपको खुद ही समझ आ जाएगा कौन सी करेक्ट है। अब आ जाओ, ग्लोमेरुलस में से जो इफरेंट आर्टीरियोल निकल के आ रहा है ये रीनल ट्यूब्यूल के चारों तरफ एक फाइन कैपिलरी नेटवर्क बना देता है, इसको हम क्या कहते हैं? तो जो इफरेंट आर्टीरियोल निकल के आया, अब वो हमारे नेफ्रॉन के डिफरेंट ट्यूबुलर पार्ट्स के चारों तरफ लिपटा रहेगा, उनके साथ क्लोज एसोसिएशन में रहेगा। क्यों क्यों रहेगा? क्योंकि हमारे नेफ्रॉन फिल्ट्रेशन तो ब्लड की ही कर रहा है, यूरिन कैसे बन रहा है? ब्लड में से वेस्ट मटेरियल निकाल के। अब अगर ब्लड ही उसके आसपास नहीं होगा, कोई ब्लड वेसल आसपास नहीं होगी, तो किस तरीके से ब्लड को फिल्टर करेगा? इसीलिए इफरेंट आर्टीरियोल आगे जाके हमारे रेनल ट्यूब्यूल यानी हमारे नेफ्रॉन के जो ट्यूबुलर पार्ट्स हैं उनके आसपास पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज नाम की ब्लड वेसल्स का एक नेटवर्क बना देता है। चलो भाई, इसके बाद किडनी में हाइलम क्या है? अब हमारी किडनी है बीन शेप्ड, ठीक है भाई, किडनी हमारा बीन शेप्ड स्ट्रक्चर हो गया। अब बीन शेप्ड है तो इसमें इस साइड कॉन्केव हिस्सा है यानी जो अंदर की तरफ घुसा हुआ है, और इस तरफ कॉन्वेक्स हिस्सा है जो कि बाहर की तरफ निकला हुआ है, और हाइलम इसमें से जो ये कॉन्केव पार्ट है, इनर कॉन्केव पार्ट, ये कहलाता है। तो यहाँ पे सही आंसर अपना इनर कॉन्केव सरफेस हो जाता है। बीन शेप की किडनी है तो ऑब्वियसली बीन शेप का ये मतलब है कि कुछ हिस्सा बाहर की तरफ और कुछ अंदर की तरफ घुसा हुआ होगा। तो इस तरीके से ये जो कॉन्केव पार्ट है ये हाइलम नाम की एक नॉच कंटेन करता है। आ जाओ, इसके बाद इस फिगर में किडनी के डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हमें आइडेंटिफाई करने हैं। तो देखो भाई, यहाँ पर क्लियरली हमारे मेडुला के पिरामिड्स हमें दिख रहे हैं, तो डी तो मेडुलरी पिरामिड ही होना चाहिए, रेनल मेडुला। चलो सही बात है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना हाइलम के अंदर की तरफ जो फनल शेप्ड स्पेस होता है उसको हम क्या कहते हैं, अभी हमने बात की थी थोड़ी देर पहले, उसको हम कहते हैं हमारा रेनल पेल्विस। तो ये रेनल पेल्विस हो गया हमारा, बी होना चाहिए रेनल पेल्विस, देख लो भाई बी रीनल पेल्विस होना चाहिए। यहां पर इसने रीनल कैलिसिस का है, इसको रिजेक्ट कर दो, इसको भी रिजेक्ट कर दो। ई हमारा साफ साफ यूरेटर है जो किडनी में से बाहर निकल रहा है, यूरिन को बाहर लेकर आ रहा है, तो इस के अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन सी यहाँ पे किडनी के डिफरेंट पार्ट्स के लिए सही आंसर हो जाता है। अब सपोज उसमें दस पार्ट्स लेबल कर रखे हैं, तो अपने क्वेश्चन को स्मार्टली सॉल्व करो। दस पार्ट्स लेबल किए हुए हैं, सबको आइडेंटिफाई करने की अपने को क्या जरूरत है, बस जो सबसे इजीली आइडेंटिफाई किए जाते हैं सबसे पहले उनको पकड़ो और उसके बेसिस पे गलत आंसर्स को एलिमिनेट करते हुए अपना सही आंसर सिलेक्ट कर लो। चलो भाई, इसके बाद on an average kidney per minute कितना ब्लड फिल्टर करती है, तो ये तो सिंपल सा एक फिगर है, इसमें कोई समझने वाली बात है ही नहीं। एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा है कि ग्यारह सौ से बारह सौ एमएल ब्लड किडनी एक मिनट में फिल्टर कर देती है। चलो इसके बाद हमें यहाँ पर मैमेलियन किडनी के नेफ्रॉन्स के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए हैं। अब इसमें से कौन से कौन से करेक्ट है ये बताना है। पहले लिखा है कि ज्यादातर नेफ्रॉन में लूप ऑफ हेनली काफी शॉर्ट होता है, ये बात तो सही है। एक बहुत ही बड़ा या बहुत ही एक्सटेंसिव लूप ऑफ हेनली सारे ही नेफ्रॉन्स के पास नहीं होता, गिने चुने नेफ्रॉन्स के पास होता है। फिर लिखा है मेजॉरिटी ऑफ नेफ्रॉन्स में लूप ऑफ हेनली सिर्फ मेडुला में डीप जाता है। अब जब लूप ऑफ हेनली छोटा है तो अंदर तक मेडुला तक कैसे जाएगा, मेडुला तो किडनी के अंदर का हिस्सा है, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट कुछ जमा नहीं। आगे देखते हैं, loop of Henle is not related with urine concentration, ये भी बिल्कुल ही गलत है। लूप ऑफ हेनली यूरिन को कॉन्सेंट्रेट करने के लिए, कॉन्सेंट्रेटेड फिल्ट्रेट बनाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो यहाँ पर पहली स्टेटमेंट हमारी सही थी और लास्ट स्टेटमेंट भी सही दी हुई है, जहां पर लूप ऑफ हेनली मेडुला में डीप जा रहा है या एक बड़ा सा लूप ऑफ हेनली हमारे पास है, ऐसे नेफ्रॉन को हम जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन कहते हैं। और जिसमें लूप ऑफ हेनली छोटा सा है, बाहर ही रह जाता है, ज्यादा डीप नहीं जा पाता, उसे हम कॉर्टिकल नेफ्रॉन कहते हैं। तो यहाँ पे वन एंड फोर हमारे सही स्टेटमेंट हो गए। चलो भाई, इसके बाद किडनी एक टफ कनेक्टिव टिश्यू कैप्सूल से कवर्ड होती है, इसको हम क्या कहते हैं, इसी को रेनल कैप्सूल हम कहते हैं। रेनल जब भी वर्ड यूज किया यानी किडनी की बात कर रहे हैं, तो इसीलिए रेनल कैप्सूल ही उसको कवर करने वाले कनेक्टिव टिश्यू वाले से बने हुए कैप्सूल का हमने नाम रखा हुआ है। इसके बाद देखो यूरिन की टेम्परेरी स्टोरेज कहाँ पे होती है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। ब्लैडर के अंदर, यूरिनरी ब्लैडर में हमारी बॉडी यूरिन को स्टोर करके रखती है, जब तक मिक्चुरेशन नहीं होती, जब तक उस यूरिन को बॉडी से बाहर नहीं निकाला जाता है। इसके बाद अगेन हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम के डिफरेंट पार्ट्स लेबल कर रखे हैं, तो देखो सबसे पहले ए क्या होना चाहिए, हमारी किडनी के ऊपर जो रखा हुआ है, ऊपर जो चिपका हुआ है, ये असल में हमारा एड्रेनल ग्लैंड होगा। दोनों ही किडनीज के ऊपर एक एक एड्रेनल ग्लैंड होती है, तो ए एड्रेनल ग्लैंड होना चाहिए, located at the anterior part of kidney. ये हमारी सही बात हो गई, किडनी के ऊपर लोकेटेड है। बाकी देखो बी जो है ये हमारी किडनी का इनर पार्ट है, अंदर के पार्ट की तरफ ये लेबलिंग कर रखी है, तो या तो उसको आप रेनल पेल्विस कह लो या मेडुला कह लो।
तो बी इसने क्या बोला हुआ है? पेल्विस बोल रहा है, सही बात है। Broad funnel shaped space inner to hilum, directly connected to loop of Henle. ये तो सही बात है कि ये हाइलम के अंदर की तरफ की ही जगह होती है, लेकिन directly connected to loop of Henle इस तरीके से इसको डिस्क्राइब नहीं करेंगे। फिर सी क्या लेबल कर रखा है देखो, मेडुलरी पिरामिड, तो सी मेडुला है, inner zone of kidney contains complete nephrons, ये भी गलत बात हो गई, इनर जोन है ये तो सही बात है, लेकिन पूरा का पूरा नेफ्रॉन मेडुला में ही होता है ऐसी बात नहीं है, सिर्फ लूप ऑफ हेनली मेडुला में अंदर की तरफ जाता है, बाकी जो भी हिस्सा हम देखते हैं नेफ्रॉन के डायग्राम में वो बाहर कॉर्टेक्स की साइड ही होता है। इसके बाद डी हमारी किडनी का आउटर स्पेस है, कॉर्टेक्स है, outer part of kidney do not contain any part of nephrons, ये तो बिल्कुल गलत बात है। तो पेल्विस के बारे में इसने जो बोला ये भी गलत हो गया कि directly connected to loop of Henle, और मेडुला और कॉर्टेक्स के बारे में भी ये कह रहा है कि पूरा नेफ्रॉन या तो उसमें होता है या बिल्कुल नहीं होता, ऐसा भी हम नहीं कह सकते। तो केवल एड्रिनल ग्लैंड को करेक्टली इसने लेबल किया हुआ है। हमारी दोनों किडनी के ऊपर एंटीरियरली एक एक एड्रिनल ग्लैंड रखी होती है। इसके बाद देखो भाई, ऐसे नोड के बारे में हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। तो कह रहा है located in the upper right corner of left atrium. पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गई क्योंकि ऐसे नोड के बारे में, साइनो एट्रियल नोड के बारे में हम लोकेशन के लिए ये याद रखेंगे कहाँ पर होता है, हमारे राइट ऑरिकल के, राइट एट्रियम के राइट अपर कॉर्नर में ही हमें मिलता है, जहां लेफ्ट आया वही गलत हो गया। इसके बाद पेसमेकर कहते हैं, ऑटो एक्साइटेबल होता है, एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है, ये सारी बात तो अपन जानते ही हैं। इसके बाद एंजिना पेक्टोरिस के लिए कौन सी स्टेटमेंट गलत है? Men and women of any age में हो सकता है, हाँ नेसेसरीली कोई एज रिलेटेड रिलेटेड डिसऑर्डर नहीं है, किसी को भी हो सकता है। चेस्ट में पेन होता है, ये इसका सिम्टम है। पेक्टोरालिस वर्ड का मतलब है पेक्टोरालिस मसल, हाँ चेस्ट में पेक्टोरालिस मसल होती है, इसीलिए चेस्ट पेन जो इसकी वजह से होता है उसके लिए ही हमने इसका नाम एंजिना पेक्टोरिस रख दिया। तो नन ऑफ दीज यहाँ पर हमारी रॉन्ग स्टेटमेंट है, सारी बातें सही है। इसके बाद देखो रॉन्ग मैच हमें बताना है, तो इओसिनोफिल यानी क्या हो गया, हमारे डिफरेंट टाइप के ल्यूकोसाइट्स दिए हुए हैं, इनका करेक्ट फंक्शन हमें बताना है। इओसिनोफिल एलर्जिक रिस्पॉन्स में इन्वॉल्व होते हैं, करेक्ट बात है। इसके बाद बेसोफिल, हिस्टामिन, सेरोटोनिन ये सारे सिक्रीट करते हैं सब्सटेंसेस, इन्फ्लेमेशन में इन्वॉल्व होते हैं, ये भी सही बात है। न्यूट्रोफिल फेगोसिटिक होते हैं, ये भी करेक्ट बात है। लेकिन मोनोसाइट का हेपेरिन सिक्रीट करने का कोई खास काम नहीं होता, इसीलिए ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा रॉन्ग कॉम्बिनेशन हो गया। इसके बाद बाइकस्पिड वाल्व हमें कहाँ पे मिलता है? अगर हम अपने हार्ट में डिफरेंट वाल्व्स की लोकेशन देखें तो बाइकस्पिड वाल्व सबसे पहले तो याद रखना लेफ्ट साइड में होगा, और किसके बीच में? लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में हमें बाइकस्पिड वाल्व मिलता है। इसी को हम माइट्रल वाल्व भी कह देते हैं। तो अगर बाइकस्पिड की जगह कभी माइट्रल लिखा हो तो कंफ्यूज नहीं होना है, ये बात याद रख लो कि बाइकस्पिड हो या माइट्रल हो, बात एक ही है। तो कौन सा आंसर सही होगा भाई? लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट ऑरिकल के बीच में है। ऑप्शन सी यहां पर अपना सही आंसर है।
चलो इसके बाद अगर स्प्लीन को हटा दिया जाए तो इसमें से क्या होगा? अब स्प्लीन क्या है? ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज है, लिम्फॉइड ऑर्गन है। तो देखो क्या क्या ऑप्शन दिए हैं। डेड आरबीसीज की फिल्ट्रेशन रुक जाएगी, करेक्ट बात है। हमारे आरबीसीज जब अपना लाइफ स्पैन पूरा कर लेते हैं तो जाके स्प्लीन में ही मरते हैं, इसीलिए हम ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज उसे कहते हैं। और डेड आरबीसीज का फिल्ट्रेशन रुक जाएगा अगर स्प्लीन हमारे पास में ना हो। बाकी एंटीबॉडी प्रोडक्शन घट जाएगा, आरबीसी प्रोडक्शन कम हो जाएगा, डब्ल्यूबीसी प्रोडक्शन कम हो जाएगा। सारी ही प्रोसेस को कहीं ना कहीं स्प्लीन अफेक्ट कर सकता है। लेकिन सबसे मेन यहाँ पर आंसर अपना क्या होगा? फिल्ट्रेशन ऑफ डेड आरबीसी नहीं हो पाएगा। चलो इसके बाद ईसीजी किसके दौरान हमारे हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को शो करता है? तो ऑब्वियसली कार्डियक साइकिल के दौरान, ना तो डायस्टोल ना सिस्टोल। ऐसा नहीं है कि सिर्फ कॉन्ट्रैक्शन के समय या सिर्फ रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन के समय हार्ट का क्या हाल होता है ये हम ईसीजी में देख सकते हैं, चाहे हमारा डायस्टोल में हो या सिस्टोल में हो, चाहे रिलैक्स हो या हमारा कॉन्ट्रैक्टेड हो, चाहे रिपोलराइज्ड हो पोलराइज्ड हो, लेकिन हमें पूरी ही इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी पूरी कार्डियक साइकिल में क्या क्या हुआ ये अपने ईसीजी में देखने को मिलता है। इसके बाद बफर सिस्टम का क्या एग्जाम्पल है ब्लड में? सोडियम बाइकार्बोनेट और कार्बोनिक एसिड, क्योंकि जब हमारी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट होता है तो उस समय पर क्या होता है, बाइकार्बोनेट आयंस के फॉर्म में होता है, और जो हमारा कार्बोनिक एसिड बना हुआ था, कार्बोनिक एसिड बना हुआ था, एक तरफ तो ये H प्लस आयंस और बाइकार्बोनेट आयंस में कन्वर्ट हो रहा है, और दूसरी तरफ यही कार्बोनिक एसिड कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बना रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर हमारे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की ट्रांसपोर्टेशन के दौरान हाइड्रोजन आयंस इकट्ठे होते रहेंगे तो, तो वो बहुत एसिडिक हो जाएगा। हाइड्रोजन आयंस जहाँ ज़्यादा है वहाँ पीएच कम होता चला जाता है और जो एसिडिटी है, एसिडिक कंडीशन है, वो बढ़ती चली जाती है। तो बफर का यही मतलब है कि किस तरीके से हम अपने ब्लड को ना ज़्यादा एसिडिक ना ज़्यादा एल्कलाइन होने देते हैं, किस तरीके से उसका पीएच जो है मेंटेन रखते हैं। और ये काम इसीलिए हो पाता है क्योंकि सोडियम बाइकार्बोनेट और कार्बोनिक एसिड यहाँ पे हैं और दोनों डायरेक्शंस में ये रिएक्शन कार्बोनिक एनहाइड्रेस एंजाइम की मदद से चलता रहता है। इसके बाद हीमेट्यूरिया का क्या मतलब है? यही क्वेश्चन सेम पूछा हुआ था कि अगर ब्लड में आरबीसी, यूरिन में आरबीसीज आ रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं? उसको हीमेट्यूरिया बोलते हैं। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। इसके बाद देखो, एक कपल को डॉक्टर ने कहा कि एक से ज्यादा बच्चा नहीं करना चाहिए, क्यों कहा? एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटालिस की वजह से।
क्या होता है अगर एक आर एच पॉजिटिव बेबी एक आर एच नेगेटिव मदर के अंदर पल रहा है तो फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो कुछ नहीं होगा क्योंकि प्लेसेंटा मदर और फीटस के ब्लड को एक दूसरे से सेपरेट रखता है। लेकिन जब उसका बर्थ होता है तो उस दौरान काफी खून निकलता है एक दूसरे के बॉडी फ्लूइड से, मदर और बेबी का कॉन्टैक्ट तो हो ही जाएगा। तो उस समय पे जो आर एच नेगेटिव मदर है उसकी बॉडी को आर एच एंटीजन देखने को मिलता है, तो उसकी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाने लगती है। क्यों? क्योंकि खुद तो वो आर एच नेगेटिव थी, उसकी बॉडी को पता ही नहीं था कि आर एच एंटीजन जैसा भी कुछ होता है। तो जैसे ही पता लगा एंटीबॉडी बना लिए। और दूसरी प्रेगनेंसी में जब उसके मदर की बॉडी के अंदर ऑलरेडी आर एच एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज बने हुए हैं तो ये उसके आर एच पॉजिटिव बेबी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटालिस कंडीशन हो सकती है अगर आर एच पॉजिटिव बेबी है लेकिन उसकी मदर आर एच नेगेटिव है, तो male R H positive female R H negative है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ऐसी कंडीशन में डॉक्टर सजेस्ट करता है कि दूसरे बच्चे में कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, उसके आरबीसीज की डेथ हो सकती है, डिस्ट्रक्शन हो सकता है। हीमोग्लोबिन में कौन सा अमीनो एसिड बफर की तरह एक्ट करता है? तो यहां पर हिस्टिडिन हमारा सही आंसर हो जाएगा। बफर का वही मतलब है कि जो हमारे नॉर्मल कंडीशंस का बैलेंस बनाए रखे, पीएच को मेंटेन रखे। इसके बाद हार्ट का जो एक्शन पोटेंशियल है कहाँ से जनरेट होता है? तो सबसे पहले हार्ट की जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी चालू होती है, कॉन्ट्रैक्शन की वेव शुरू होती है, कहाँ से शुरू होती है? हार्ट के पेसमेकर से, यानी हमारा साइनो एट्रियल नोड। वैसे काफी इजी पेपर है, सिंपल सिंपल बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे हुए हैं, ज्यादा हमें मेहनत करने की जरूरत पड़नी नहीं चाहिए। मैमल्स में कौन सा ब्लड वेसल है जो largest amount of urea carry करेगा? अब यार यूरिया कहाँ पे बन रहा है? हमारी बॉडी में जो मेन नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट है वो यूरिया है। तो यूरिया की फॉर्मेशन कहाँ होती है? लिवर में। जो भी हमारे वेस्ट नाइट्रोजनस प्रोडक्ट्स थे वो हमारे लिवर के पास आए और हमने लिवर से कहा कि इन्हें यूरिया बना दो, क्योंकि हम अपने यूरिन के थ्रू आसानी से यूरिया को एक्सक्रीट कर सकते हैं, हम यूरियोटेलिक हैं। तो अब लिवर के अंदर अगर यूरिया बन रहा है तो लिवर से निकल के जो ब्लड वेसल आ रही है उसी में तो सबसे ज्यादा यूरिया होगा, तो इसीलिए हिपैटिक वेन अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हिपैटिक पोर्टल वेन भी लिवर से ही रिलेटेड है, लेकिन वो लिवर में से निकल के नहीं आती, वो हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से आती है लिवर के पास। तो लिवर से बाहर निकल के जो जा रही है यूरिया तो उसी में ज्यादा होगा, हिपैटिक वेन अपना करेक्ट आंसर है। आगे देखो, पल्मोनरी आर्टरी का ब्लड प्रेशर कैसा होगा? तो पल्मोनरी आर्टरी जो है इसका क्या सिग्निफिकेंस है हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर? पल्मोनरी आर्टरी हमारी निकल कर आती है राइट वेंट्रिकल से, और राइट वेंट्रिकल से ये इम्प्योर ब्लड को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जा रही है हमारे लंग्स के पास। तो अगर इसके ब्लड प्रेशर को हम कंपेयर करें तो यानी हमारे वेंट्रिकल से निकल के आई है, वेंट्रिकल इतनी जोर से कॉन्ट्रैक्शन करता है, तो जब वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन होती है तो खूब सारे प्रेशर से ब्लड एंटर करेगा हमारी पल्मोनरी आर्टरी में, तो इसीलिए पल्मोनरी आर्टरी का ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा। किससे?
पल्मोनरी वेन से, क्योंकि पल्मोनरी वेन एंटर कर रही है हमारे लेफ्ट ऑरिकल में, जबकि पल्मोनरी आर्टरी एग्जिट कर रही है, निकल रही है हमारे राइट वेंट्रिकल से। तो हम क्या अंदाजा लगा सकते हैं कि जहां से हमारी ब्लड वेसल ओरिजिनेट हो रही है वहां पे अगर इतनी जोर से कॉन्ट्रैक्शन हो रही थी, इतना डीपोलराइज स्टेट आया हुआ था, तो जरूर उसमें खूब सारा ब्लड प्रेशर होगा, पल्मोनरी वेन के कंपैरिजन में तो ज्यादा ही होगा। इसके बाद देखो इसमें से किसका ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब ब्लड जो है जरूरी नहीं है ब्लड वेसल्स के अंदर ही कन्फाइंड रहे, पूरी बॉडी कैविटी में फैला रहता है, सारे टिश्यूज सारे ऑर्गन्स उसमें नहाते रहते हैं। तो हम देखेंगे कि एनालिड्स में और हमारे कॉर्डेट्स में जो है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होगा। बाकी देखो, देखो हमारा यहाँ पे फ्रेटिमा अर्थवर्म हो गया, हिरुडिनेरिया लीच हो गई, दोनों ही हमारे एनालिड हैं। इसके बाद ऑक्टोपस एक मोलस्क है, लेकिन ये मोलस्क के अंदर एक ऐसा एक्सेप्शन है, एक पर्टिकुलर क्लास ऐसा होता है हमारे मोलस्का फाइलम में जिसमें क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम हमें मिल जाता है। तो यहाँ पे पेरीप्लानेटा यानी हमारा कॉकरोच जो है वो हमारा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम का एग्जाम्पल हो जाएगा, ऑप्शन सी। इसके बाद देखो अगर कार्डियक आउटपुट है पांच लीटर, डायस्टोल के एंड में ब्लड वॉल्यूम वेंट्रिकल में सौ एम एल होती है और सिस्टोल के एंड में फिफ्टी एम एल होती है, तो यानी कितना ब्लड निकल रहा है हमारे एक वेंट्रिकल से, हम डायस्टोलिक वॉल्यूम में से सिस्टोलिक वॉल्यूम को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो यहां पर सौ में से हमने माइनस किया पचास, फिफ्टी हमारी स्ट्रोक वॉल्यूम आ गई, यानी एक वेंट्रिकल से एक मिनट में इतना निकल रहा है। अब हमें क्या पता लगाना है, हमें हार्ट रेट पता लगाना है। कार्डियक आउटपुट है पांच लीटर यानी five thousand M L, cardiac output पांच हजार एम एल है। तो अब हमारे कार्डियक आउटपुट और स्ट्रोक वॉल्यूम के बीच में क्या अंतर होता है, ऐसा ये क्वेश्चन पहले भी आया था, कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेशन इसमें है नहीं। हमारे कार्डियक आउटपुट को हम ऑब्टेन करते हैं जब हम स्ट्रोक वॉल्यूम को हार्ट रेट के साथ मल्टीप्लाई कर दें, तो यानी 50 into heart rate equals five thousand, तो यानी हार्ट रेट अपना कितना रह गया, फाइव थाउजेंड को फिफ्टी से डिवाइड किया, सौ बीट्स पर मिनट अपना हार्ट रेट आ जाता है। चलो भाई, इसके बाद लिम्फ का क्या काम है? लिम्फ हमारे इंटरस्टिशियल फ्लूइड को वापस ब्लड के पास पहुंचाता है। ब्लड जब हमारे बॉडी में फ्लो कर रहा होता है तो ब्लड वेसल से कुछ कुछ निकल के बाहर आ जाते हैं उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स, इसी से लिम्फ बनता है। और हमारा लिम्फेटिक सिस्टम इसी जो निकला हुआ फ्लूइड है, टिश्यू फ्लूइड है, इसको वापस ब्लड में पहुंचाता है, ब्लड वेसल्स के अंदर पहुंचाता है, returns interstitial fluid to the blood. सही बात है। इसके बाद फ्रेशली कलेक्टेड ब्लड में से अगर हम कैल्शियम हटा देंगे तो क्या होगा? अब कैल्शियम ब्लड की कोएगुलेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, कैल्शियम आयंस के बिना ब्लड की कोएगुलेशन नहीं हो पाएगी, तो it will prevent clotting, blood की कोएगुलेशन रुक जाएगी कैल्शियम अगर हटा दिया तो। इसके बाद डब्ल्यूबीसी का लाइफ स्पैन क्या होता है? अब आरबीसी तो काफी लंबा जीता है, सौ दिन से ऊपर उसका लाइफ स्पैन होता है, लेकिन अगर हम डब्ल्यूबीसी से आरबीसी को कंपेयर करेंगे तो डब्ल्यूबीसी का लाइफ स्पैन कंपेरेटिवली बहुत कम होता है, तो लेस देन टेन डेज यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा। सभी डब्ल्यूबीसी के लिए नहीं कह सकते क्योंकि बहुत अलग अलग तरह के डब्ल्यूबीसी हैं, हमने पढ़ा है, लेकिन in general less than ten days हम कह सकते हैं सारे ही डब्ल्यूबीसी का एवरेज। आ जाओ, इसके बाद ए ब्लड ग्रुप वाला एक बंदा है, उसको ब्लड चाहिए, तो उसको कौन कौन ब्लड दे सकता है? अब ए ब्लड ग्रुप वाला इंसान है तो उसके पास उसके ब्लड में एंटीजन ए है और एंटीबॉडी कौन सी है? एंटीबॉडी बी है, ठीक है। तो अब होना क्या चाहिए कि जो ब्लड रिसीव कर रहा है उसके पास वो एंटीबॉडी नहीं होनी चाहिए जिसका एंटीजन डोनर के ब्लड में है, तो यानी बी वाला बिल्कुल नहीं चलेगा, बी एंटीजन बॉडी में नहीं आना चाहिए, बाकी कुछ भी हो जाए। तो अब कौन कौन आ सकता है? एक तो ए आ सकता है, एक ओ आ सकता है, ओ तो है ही यूनिवर्सल डोनर, लेकिन ए बी और बी दोनों की नो एंट्री हो जाएगी। क्यों? क्योंकि एंटीबॉडी बी इस पर्सन के पास प्रेजेंट होगा और अगर हमारा बी एंटीजन आ गया तो वहां पर युद्ध हो जाएगा, तो इसीलिए A and O correct answer हो जाएगा। याद रखना जब भी ब्लड ट्रांसफ्यूजन वाला क्वेश्चन हो तो <coughs> हमारा जो रेसिपिएंट है जिसको ब्लड चाहिए उसकी बॉडी में जो एंटीबॉडी है वो एंटीजन नहीं आना चाहिए, बाकी अपन कुछ भी कर सकते हैं। इसके बाद देखो ब्लड ग्रुप एक ओ के लिए कौन सी बात करेक्ट है कि कोई भी एंटीजन नहीं है लेकिन ए और बी दोनों तरह के एंटीबॉडी है, सही बात है। एंटीजन तो एक भी नहीं होता तभी उसको हम ओ ब्लड ग्रुप कहते हैं, लेकिन एंटीबॉडी दोनों तरह के होंगे। फिर क्या कह रहा है, ए एंटीजन है, नहीं भाई, एंटीजन एंटीबॉडी दोनों है, नहीं, कोई भी एंटीजन की प्रेजेंस यहाँ पे नहीं होती तभी हम ब्लड ग्रुप को ओ कहते हैं। और फिर अगेन कह रहा है ए और बी दोनों है, तो केवल यहाँ पे ओ ब्लड ग्रुप के लिए ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। इसके बाद देखो अगर हमें एक पेशेंट से ब्लड ड्रॉ करना है, खून चाहिए, तो हमने इसको टेस्ट ट्यूब में रख दिया एनालिसिस के लिए और हमें चार तरह की टेस्ट ट्यूब मिली, तो हम कौन सी टेस्ट ट्यूब को इस पर्पस के लिए यूज नहीं करेंगे? तो यहाँ पर भाई अभी हम एक मिनट पहले ही कह रहे थे कि ब्लड की क्लॉटिंग के लिए कैल्शियम बहुत जरूरी होता है, कैल्शियम आयंस चाहिए होते हैं, और अगर हमने कैल्शियम बाइकार्बोनेट के साथ ही ब्लड को रख दिया तो तुरंत यहाँ पर ब्लड की कोएगुलेशन की प्रोसेस इनिशिएट हो जाएगी और खून अगर जम ही जाएगा तो हम उसके ब्लड कॉर्पसल्स, प्लाज्मा कुछ भी ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे, हमारी बिल्कुल रिसर्च वहां पर खत्म हो जाएगी, एक्सपेरिमेंट वहीं के वहीं रुक जाएगा। इसीलिए कैल्शियम बाइकार्बोनेट वाली टेस्ट ट्यूब अपने को नहीं चाहिए। इसके बाद हमें उस ब्लड सेल का नंबर बताना है जो कि क्लॉटिंग डिसऑर्डर में रिड्यूस हो जाता है। तो अब आयंस की अगर बात करते हैं, कैल्शियम आयन ब्लड की कोएगुलेशन के लिए जरूरी होता है, लेकिन अगर हम ब्लड कॉर्पसल्स की बात करें, अगर हम ब्लड का कौन सा एलिमेंट चाहिए होता है इसके लिए उसकी बात करें, तो वैसे तो ब्लड के प्लाज्मा में बहुत सारे इनएक्टिव फैक्टर्स होते हैं जो कि ब्लड की कोएगुलेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। बहुत ही एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, आप समझ सकते हो, लगातार बहुत सारे एक सीक्वेंस में एंजाइमेटिक रिएक्शंस होते हैं। लेकिन ब्लड में जो हम तीन तरह के सेल्स पढ़ते हैं, तीन तरह के फॉर्म्ड एलिमेंट्स पढ़ते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, इसमें से प्लेटलेट्स का ही मेन रोल होता है कोएगुलेशन में। तो प्लेटलेट कोई थ्रोम्बोसाइट भी हम कह सकते हैं। करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद देखो, अगर हमने कुछ इंजेक्शन दी है, कोई दवाई दी है, तो इसका फास्ट डिस्ट्रीब्यूशन हमें कराना है, तो कैसे करवाएंगे? अगर पूरी बॉडी में जल्दी से हमें स्प्रेड करना है तो हम इंजेक्टेबल Material when में डालते हैं, और अगर हमें जल्दी से ब्लड निकालना है तो निकालते हम आर्टरी में से हैं। तो क्या पूछ रहा है ये एक बार देख लेना। अगर हम इंजेक्ट कर रहे हैं, बॉडी में कुछ नई चीज डाल रहे हैं तो वो वेन में डालेंगे, और अगर हम बॉडी से ब्लड निकाल रहे हैं तो आर्टरी से निकालेंगे तो बढ़िया रहेगा। इसके बाद देखो, इनमें से कार्डियक सिस्टम से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट सही है? कह रहा है ह्यूमन हार्ट एक्टोडर्मल डेरिवेटिव होता है। नहीं, ह्यूमन हार्ट मीजोडर्मली डिराइव्ड ऑर्गन है। ये तो लाइन हमारी एनसीईआरटी में भी लिखी हुई है, हालांकि ज्यादातर एनसीईआरटी हमें नहीं बताती है। सारे जो भी आप फिजियोलॉजी के चैप्टर्स पढ़ोगे उसमें आपको एनसीईआरटी नहीं बताएगी कि कौन सा ऑर्गन कौन सी जर्म लेयर से बना है, लेकिन हार्ट के लिए पर्टिकुलरली ये दिया हुआ है तो इतना तो हमें पता ही होना चाहिए। एक्टोडर्मल डेरिवेटिव नहीं होता, एक्टोडर्मल से ओरिजिनेट नहीं होता। माइट्रल वाल्व राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में ओपनिंग गार्ड करता है, ये भी बात भाई गलत हो गई। क्यों? क्योंकि माइट्रल वाल्व माने बाइकस्पिड, और बाइकस्पिड हमें मिलता है लेफ्ट और लेफ्ट ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में, हार्ट की लेफ्ट साइड पे मिलेगा। यहाँ पे राइट लिखा है, तुरंत गलत हो गया। एस ए एन हमारे राइट एट्रियम के लेफ्ट अपर कॉर्नर में होता है, फिर वही बात, हमारे एसए नोड की लोकेशन बिल्कुल याद कर लो, हमारे राइट ऑरिकल के राइट अपर कॉर्नर में हमें मिलने वाला है। तो stroke volume into heart rate cardiac output, ये इसने इक्वेशन सही दे रखी है, बाकी तीनों ही स्टेटमेंट में गड़बड़ है, तो ओनली फोर हम अपना सही आंसर मार्क कर देंगे। इसके बाद देखो, जब हमारी कैपिलरीज के थ्रू ब्लड पास हो रहा होता है तो कुछ वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस, कुछ वाटर बाहर सेल्स के बीच में जो इंटरस्टिशियल स्पेस है वहां पहुंच जाता है। इस टिश्यू को हम क्या कहते हैं, इस फ्लूइड को हम क्या कहते हैं, इसी को इंटरस्टिशियल फ्लूइड हम कह देते हैं या टिश्यू फ्लूइड कह देते हैं। इसके बाद देखो, प्लाज्मा से अगर हमने क्लॉटिंग फैक्टर्स निकाल दिए, यानी ब्लड की कोएगुलेशन करवाने वाले फैक्टर्स निकाल दिए, तो जो बच जाएगा उसे क्या कहेंगे, उसे हम सीरम कहेंगे। वैसे हमारे ब्लड में से अगर हमने ब्लड सेल्स निकाल दिए तो क्या बचा, प्लाज्मा बचा, ब्लड का मैट्रिक्स बचा, और इसमें से भी क्लॉटिंग के फैक्टर निकाल दिए तो बच जाता हमारे पास सीरम। आ जाओ, अब यहाँ पे हमारे ब्लड में प्रेजेंट डिफरेंट टाइप के प्लाज्मा प्रोटीन्स के बारे में बोल रहा है। तो फिब्रिनोजन क्या होता है, फिब्रिनोजन के बारे में ब्लड कोएगुलेशन में बताया कि फिब्रिनोजन जब फिब्रिन बनता है तो इसी फिब्रिन प्रोटीन के फाइबर्स से हमारी चोट जो है वो बंद होती है, हील होती है, उसी से क्लॉट बनता है। तो फिब्रिनोजन कोएगुलेशन ऑफ ब्लड।
ठीक है भाई, ग्लोबुलिन क्या काम करते हैं? ग्लोबुलिन इन्वॉल्व होते हैं हमारे इम्यून रिस्पॉन्स में, डिफेंस मैकेनिज्म, और एल्ब्यूमिन्स मेंटेन करके रखते हैं ऑस्मोटिक बैलेंस, यानी फ्लूइड की वॉल्यूम, फ्लूइड की कॉम्पोजिशन मेंटेन करके रखना इन प्रोटीन्स का काम है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना सही आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर अपना करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो गया। चलो इसके बाद ब्लड प्लाज्मा में मेन मिनरल कैटायन कौन सा है? कैटायन माने पॉजिटिव आयन। तो वैसे तो कई सारे आयन्स हमारी बॉडी में घूमते रहते हैं, लेकिन जो मेन आयन है जो ऑस्मोटिक बैलेंस की मेंटेनेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये कौन सा है? इसमें हम सोडियम को सिलेक्ट कर लेंगे, यानी Na प्लस आयन हमारा मेन कैटायन हो गया। इसके बाद देखो, हम यही बात कर रहे थे कि ब्लड ग्रुप जो एबीओ ब्लड ग्रुपिंग होती है किस बेसिस पे होता है। तो ब्लड ग्रुप हम ये बताते हैं कि हमारे आरबीसी के ऊपर कौन सा एंटीजन है, उसके बेसिस पे अपना ब्लड ग्रुप है। लेकिन जो एंटीजन हमारे पास नहीं होता उसका एंटीबॉडी हमारे ब्लड के प्लाज्मा में होता है। तो यही देखो यहाँ पे टेबल दे रखी है और हमें जो मिसिंग है वो पार्ट बताने हैं। तो सबसे पहले एक्स क्या होगा? ए बी ब्लड ग्रुप है, एंटीजन कौन से कौन से होंगे? ए और बी दोनों होंगे। फिर एंटीबॉडी नील हो जाएंगे, सही बात है। फिर डोनर का ग्रुप क्या क्या हो सकता है? अब ए बी एक यूनिवर्सल रिसिपिएंट है, उसके पास कोई भी एंटीबॉडी नहीं है, तो जब कोई एंटीबॉडी नहीं है तो उसको डर किसी बात का है ही नहीं, वो ए बी ए बी ओ सभी से ब्लड ले सकता है। तो यहाँ पर जेड सारे ही ब्लड ग्रुप को लिस्ट कर दो। एक्स क्या हो गया? ए बी हो गया। वाई क्या है? ओ ब्लड ग्रुप में कोई भी एंटीजन नहीं है, लेकिन दोनों ही एंटीजन हमारे पास ए और बी दोनों ही तरह के एंटीजन्स यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। तो ऑप्शन सी यहाँ पर अपना करेक्ट आंसर है, जिसमें डिफरेंट टाइप के ब्लड ग्रुप्स वाले जो लोग हैं उनके पास कौन सा कौन सा एंटीजन है, कौन सी एंटीबॉडी है, इसके अकॉर्डिंग सही ब्लैंक्स को हमने फिल कर रखा है। चलो भाई देखो, इसके बाद ब्लड कोएगुलेशन में विटामिन के का क्या काम होता है? तो विटामिन के अगेन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया, और इसका काम है प्रोथ्रोम्बिन की फॉर्मेशन करवाना, क्योंकि जब प्रोथ्रोम्बिन होगा तो थ्रोम्बोकाइनेज की मदद से ये प्रोथ्रोम्बिन तो थ्रोम्बिन बन जाएगा, और फिर इस थ्रोम्बिन की मदद से हमारा फिब्रिनोजेन फिब्रिन में कन्वर्ट हो जाएगा, और जब फिब्रिन प्रोटीन के थ्रेड्स बनेंगे तभी ब्लड का कोएगुलम बन सकता है, ब्लड के क्लॉट की फॉर्मेशन हो सकती है। चलो इसके बाद ब्लड डैश वेंट्रिकल से पंप हो रहा है, डैश आर्टरी में एंटर कर रहा है, जबकि डैश वेंट्रिकल में से पंप होके डैश आर्टरी में एंटर कर रहा है, डैश ब्लड वेसल का नाम बोला है। तो अब हमारे वेंट्रिकल्स में से दो ब्लड वेसल निकल रही हैं। सपोज ये अपना हार्ट है, देखो भाई ये अपना हार्ट है, नीचे वाले जो चेम्बर हैं ये वेंट्रिकल है। अब इसमें से एक तरफ से एक ब्लड वेसल निकल रही है।
दूसरी तरफ से दूसरी ब्लड वेसल निकल रही है। ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ये हमारा राइट वेंट्रिकल हो गया। हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में से जो ब्लड वेसल निकलती है ये होती है आयोटा, और राइट वेंट्रिकल में से जो निकलती है ये होती है हमारी पल्मोनरी आर्टरी। तो अब भाई कोई कंफ्यूजन है इसमें? राइट वेंट्रिकल में से पल्मोनरी आर्टरी निकल कर आई, लेफ्ट वेंट्रिकल में से आयोटा निकल कर आई। इसी के अकॉर्डिंग हम अपना सही आंसर मार्क कर देंगे। हमारे पल्मोनरी आर्टरी निकलती है लेफ्ट, राइट वेंट्रिकल में से ए राइट होना चाहिए, बी पल्मोनरी होना चाहिए। इसके बाद हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में से निकल कर आती है आयोटा, तो डी आयोटा होना चाहिए। इसके अकॉर्डिंग सही आंसर अपना ऑप्शन ए हो गया। चलो इसके बाद सेमी लूनर वाल्व और एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के क्लोजर के बीच में, इन दोनों के बंद होने के बीच में कितना टाइम का गैप है? तो टोटल हमारी कार्डियक साइकिल 0.8 सेकंड की हुई और इन दोनों इवेंट्स के बीच में उसमें से 0.5 सेकंड का गैप होता है। तो ये करेक्ट आंसर अपना ऑप्शन बी हो गया। चलो मिडिल मैन ऑफ बॉडी हम किसे कह सकते हैं भाई? लिम्फ को कह सकते हैं, क्योंकि अभी हम बोल रहे थे कि ब्लड जो है हमारे ब्लड वेसल्स के अंदर ही कन्फाइंड रहता है, लेकिन कभी-कभी हमारे ब्लड वेसल्स में से कुछ इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स बाहर भी निकल कर आ जाते हैं, इसको हम टिश्यू फ्लूइड कहते हैं। और लिम्फेटिक सिस्टम ही है जो इस लिम्फ को या इस टिश्यू फ्लूइड को अपने अंदर रखता है और फिर फाइनली ब्लड को ही वापस दे देता है, ब्लड में ही ड्रेन बैक कर देता है। तो इसीलिए इसको मिडिल मैन का हम नाम दे रहे हैं। हार्ट में से जो ब्लड पंप होता है वो साइनसेस में कहाँ पास होता है? अब प्रॉपर ब्लड वेसल्स नहीं है, साइनसेस इसने बोला है, तो इसमें से किसमें हमें ऐसी कंडीशन मिलेगी? इंसेक्ट के केस में ऐसी कंडीशन मिलेगी। फिशेस, बर्ड्स, ये दोनों तो वर्टिब्रेट हो गए, तो इसके पास तो पूरा प्रॉपर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होगा। अर्थवॉर्म एनालिड है, एनालिड के पास भी क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, तो ओपन किसका रह गया? इंसेक्ट्स का रह गया। इसके बाद कोरोनरी आर्टरी डिजीज किसे अफेक्ट करती है? कोरोनरी आर्टरी डिजीज मतलब जो हमारे हार्ट को ब्लड सप्लाई दे रहे हैं उन ब्लड वेसल्स के या तो अंदर कोई चीज की डिपोजिशन हो गई, उनमें कुछ ब्लॉकेज हो गई, इसी को कोरोनरी आर्टरी डिजीज कहते हैं। तो ये हमें हार्ट को ब्लड सप्लाई देने वाले ब्लड वेसल्स को अफेक्ट कर रही है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज के लिए सही आंसर है। इसके बाद देखो इनमें से कौन सा हार्मोन किडनी में से नहीं सिक्रीट होता? तो यार अगर अपना पहला ही ऑप्शन देख लोगे, हमें दे रखा है एएनएफ। अब एएनएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? एएनएफ एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर होता है, जो कि अगेन हमारे किडनी फंक्शन के रेगुलेशन में रोल प्ले करता है। और एट्रियल इसको बोल ही इसीलिए रहे हैं क्योंकि ये हार्ट में से रिलीज होने वाला फैक्टर है, तो किडनी में से तो सिक्रीट नहीं होता, तुरंत ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखो डायूरेसिस कैसी कंडीशन है। डायूरेसिस का मतलब है कि बॉडी यूरिन की कॉन्सेंट्रेशन सही तरीके से नहीं कर पा रही है, वाटर को कंजर्व नहीं कर पा रही है, इसीलिए किडनी खूब सारा यूरिन बना रही है और डाइल्यूट यूरिन बना रही है। तो दो चीजें इसमें आएंगी, लार्ज वॉल्यूम ऑफ यूरिन, या पर अगर कहीं पे लिखा है कि डाइल्यूट यूरिन, तो दोनों ही चीजों के केस में आप डायूरेसिस कह सकते हो। और कभी-कभी दोनों बातें भी लिखी होती हैं कि large volume of dilute urine, तो डायूरेसिस के लिए क्या बोलोगे?
एक्सक्रीटरी वॉल्यूम ऑफ यूरिन बढ़ जाती है, लार्ज वॉल्यूम ऑफ यूरिन बनने लगता है, क्योंकि बॉडी वाटर को कंजर्व करने की एबिलिटी खो देती है या इसकी कम हो जाती है, डिमिनिश हो जाती है। इसके बाद लिवर क्या सिक्रीट करता है, तो बिलीरुबिन बिलीवर्डिन तो सिक्रीट होते ही हैं, कोलेस्ट्रॉल भी सिक्रीट होता है, डिग्रेडेड स्टेरॉइड हार्मोन्स भी यहाँ पर हमें मिलते हैं। तो all of these correct answer हमें करना पड़ेगा। लिवर हमारी बॉडी में मेटाबॉलिज्म का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटर है और ये सारी ही चीजें हमें लिवर से सिक्रीट होती हुई मिल जाएंगी। इसके बाद देखो, अगर यूरिनरी ब्लैडर के स्ट्रेच रिसेप्टर खराब हो जाए, ये तो हम जानते ही हैं कि ट्रांजिशनल एपिथेलियम का बना होता है ब्लैडर, जब वो खाली है तब छोटा सा होता है, लेकिन ट्रांजिशनल एपिथेलियम की प्रेजेंस की वजह से जब वो यूरिन से भर जाता है तो उसका साइज बढ़ जाता है। लेकिन अगर उसके स्ट्रेच रिसेप्टर खराब हो जाए, यानी हमें ये पता ही ना लगे कि यूरिनरी ब्लैडर भर चुका है, अब हमें मिक्चुरेशन करना है या इस यूरिन को एलिमिनेट करना है अपनी बॉडी से, तो क्या होगा? अब मिक्चुरेशन की प्रोसेस जो है वो स्ट्रेच रिसेप्टर्स पे डिपेंड नहीं है। स्ट्रेच रिसेप्टर्स तो खाली हमें यही बताते रहते हैं कि कब हमारा ब्लैडर फुल हो गया है और मिक्चुरेशन करने का टाइम आ गया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि स्ट्रेच रिसेप्टर नहीं होंगे तो मिक्चुरेशन हो ही नहीं पाएगी। इसीलिए मिक्चुरेशन विल कंटिन्यू यहाँ पर सही आंसर हम मार्क करेंगे, क्योंकि हाँ मिक्चुरेशन कब होना है ये हमें स्ट्रेच रिसेप्टर के वजह से पता लगता है, लेकिन स्ट्रेच रिसेप्टर के एब्सेंस में ऐसा नहीं है कि मिक्चुरेशन इम्पॉसिबल ही हो जाएगा। इसके बाद देखो नेफ्रॉन का कौन सा पार्ट है जो कलेक्टिंग डक्ट में ओपन होता है, तो नेफ्रॉन का अगर डायग्राम देखोगे उसके डिफरेंट ट्यूबुलर पार्ट्स में जो सबसे एंड का पार्ट है वो तो अपना कलेक्टिंग डक्ट हो जाता है, और कलेक्टिंग डक्ट से जस्ट पहले क्या होता है, डीसीटी, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। अगर हम एक्सक्रीटरी, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं, एक्सक्रीशन पढ़ रहे हैं, तो कम से कम नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर तो हमें पता होना ही चाहिए कि चालू हुआ बॉमेंस कैप्सूल से, वहां पे अल्ट्राफिल्ट्रेशन हुई, बॉमेंस कैप्सूल के बाद अपना पीसीटी आया, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, फिर लूप ऑफ हेनली आ गया, उसके बाद एक highly coiled distal convoluted tubule आया और फाइनली हम कलेक्टिंग डक्ट के पास पहुंचेंगे। तो डीसीटी यहाँ पर अपना सही आंसर है। इसके बाद इसमें कौन सा कैरेक्टर हमें ह्यूमन और अडल्ट फ्रॉग में कॉमन मिलेगा, तो फोर चेम्बर्ड हार्ट तो नहीं होता, हमारे पास तो है, बर्ड्स और मैमल्स के पास तो है, लेकिन फ्रॉग एम्फीबियन है, थ्री चेम्बर्ड हार्ट होगा उसके पास। इसके बाद इंटरनल फर्टिलाइजेशन हमारे पास तो होती है, लेकिन फ्रॉग में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है, गैमीट्स का यूनियन वाटर के मीडियम में होता है, बल्कि बॉडी के अंदर हो तब हम उसको इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। न्यूक्लिएटेड आरबीसीज नहीं भाई, हमारे आरबीसीज के पास न्यूक्लियस तो होता नहीं है। यूरियोटेलिक मोड ऑफ एक्सक्रीशन यहाँ पे कॉमन बात हो जाएगी, चाहे टैडपोल में किसी भी तरह से एक्सक्रीशन होती हो, लेकिन जब वो पूरा ग्रोन अप हो गया है, अडल्ट फ्रॉग की अगर बात करें तो यूरियोटेलिक मोड ऑफ एक्सक्रीशन ही शो करेगा। इसके बाद पीसीटी अगर हटा देंगे तो क्या होगा? अब देखो, अगर आपको घुमा फिरा के डिफरेंट पार्ट्स के बारे में पूछे कि अगर हमने नेफ्रॉन का ये हिस्सा हटा दिया तो क्या होगा, ये हिस्सा हटा दिया तो क्या होगा, कुल मिला के बात यही है कि पूरा का पूरा नेफ्रॉन हमें एक कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बनाने में हेल्प कर रहा है, फिल्ट्रेशन में हेल्प कर रहा है। तो अगर इसका कोई भी हिस्सा रिमूव करेंगे, चाहे उसका कुछ कम रोल हो या कुछ ज़्यादा रोल हो कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन के प्रोडक्शन में, लेकिन यूरिन की कॉन्सेंट्रेशन इससे ढंग तरीके से नहीं हो पाएगी। पूरा का पूरा हमारा जो कॉइल्ड स्ट्रक्चर बना हुआ है, जो वो नेफ्रॉन है, उसके हर एक हिस्से का यही फंक्शन है कि एक कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बनाकर हम तैयार कर सकें। तो चाहे पीसीटी पूछा हो, लूप ऑफ हेनली पूछा हो, कुछ भी पूछा हो, हमारे डाइल्यूटेड यूरिन की फॉर्मेशन होने लगेगी, क्योंकि पूरे के पूरे नेफ्रॉन के सभी पार्ट्स कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बनाने में इन्वॉल्व होते हैं और किसी को भी अगर हटाओगे तो यूरिन और डाइल्यूट बनने लगेगा। इसके बाद सेमी सॉलिड पेस्ट के फॉर्म में, पेस्ट या पेलेट भी अगर कहीं लिखा हो तो कंफ्यूज मत होना, पेलेट या पेस्ट के फॉर्म में एक सेमी सॉलिड फॉर्म में जो एक्सक्रीशन होता है नाइट्रोजनस वेस्ट का, किस केस में होता है? यूरिकोटेलिक एनिमल्स के केस में। हम देखते हैं कि यूरेट या यूरिक एसिड के फॉर्म में हमारे नाइट्रोजनस प्रोडक्ट एलिमिनेट हो रहे हैं, वेस्ट एलिमिनेट हो रहे हैं, जैसा कि हमें बर्ड्स में और रेप्टाइल्स में देखने को मिल जाता है। तो यूरिकोटेलिक एनिमल्स के केस में ऐसा देखेंगे। इसके बाद देखो नेफ्रिडिया कहाँ पर मिलते हैं? नेफ्रिडिया हमें अर्थवॉर्म में मिलेंगे, फेरेटिमा में मिलेंगे। नेफ्रिडिया यहाँ पर हमें फेरेटिमा में मिलने चाहिए, लेकिन इसको मैच कर रखा है फेशियोला के साथ, तो ये तो हमारा गलत हो गया। फेशियोला प्लेटियलमिन्थेस में आ जाएगा और उसको हमें मैच करना चाहिए था उसके फ्लेम सेल्स के साथ, प्रोटोनेफ्रिडिया, सोलेनोसाइट, फ्लेम सेल कुछ भी बोल लो। फिर फ्लेम सेल अगेन अर्थवर्म के साथ गलत मैच है। जनरल बॉडी सरफेस के थ्रू भी पेरिप्लानेटा जो है एक्सक्रीशन नहीं करता है। माल्फिजियन ट्यूब्यूल हमें कॉकरोच में मिलेंगे, तो करेक्ट मैच कौन से ऑप्शन में हो गया भाई? नेफ्रिडिया अर्थवॉर्म के साथ, फ्लेम सेल हमारे फेशियोला के साथ, फ्लूक के साथ, जनरल बॉडी सरफेस हाइड्रा क्योंकि सिंपल सा एनिमल है, निडेरियन है, ज्यादा तामझाम इसके पास में नहीं है, और मैल्फिजियन ट्यूब्यूल कॉकरोच के पास में होते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, जहां इनको दोनों कॉलम्स को करेक्टली मैच कर रखा है। चलो इसके बाद इनमें से कौन सा नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं है? तो अलग-अलग तरह के नाइट्रोजनस वेस्ट हमारे एनिमल वर्ल्ड में डिफरेंट एनिमल्स की बॉडी में बनते हैं, लेकिन यहाँ पे सिट्रुलिन जो है ये किसी वेस्ट का नाम नहीं है, अमीनो एसिड का नाम है, इसीलिए हमारा करेक्ट आंसर हो गया। गुआनोटेलिज्म हमें कहाँ पर मिलेगा? गुआनोटेलिज्म वैसे तो मेनली आपको तीन चीज पढ़ाई जाती है, यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक, अमोनोटेलिक, लेकिन गुआनोटेलिज्म बस खाली एक चीज याद कर लो, एक चीज दिमाग में रख लो कि हमें स्पाइडर जैसे जो एरेक्निड्स वगैरह हैं कुछ ऑर्थ्रोपोड्स में, इन तीनों ही मोड ऑफ न्यूट्रिशन से, मोड ऑफ एक्सक्रीशन से हटके एक चौथे तरह का मोड ऑफ एक्सक्रीशन मिलता है, जहां पर गुआनोटेलिज्म इसको हम बोलते हैं। तो स्पाइडर के साथ ही इसको मैच करना है। एक ही बार इस तरह का क्वेश्चन आया है और पीवाईक्यूज में है, इसीलिए कभी-कभी आपके मॉक टेस्ट वगैरह में भी आ जाता है। चलो इसके बाद स्पाइडर यहाँ पर अपना आंसर था ही। फिर अडल्ट ह्यूमन कितने लीटर यूरिन एक्सक्रीट करता है? एक से डेढ़ लीटर, करेक्ट आंसर हो गया अपना। इसके बाद एएनएफ क्या कॉज करता है, इससे ब्लड प्रेशर पे क्या असर पड़ता है, एट्रियल नेट्रियूरेटिक फैक्टर क्या करता है, किस तरीके से हमारे यूरिन प्रोडक्शन को अफेक्ट करता है। अगर हम देखते हैं कि यूरिन की फॉर्मेशन ज़्यादा नहीं हो रही है, बॉडी में फ्लूइड की वॉल्यूम बढ़ रही है, तो ऐसे केस में ज़्यादा यूरिन बनाने के लिए हमारा एट्रियल नेट्रियूरेटिक फैक्टर क्या करने लगता है कि ये होता है वेसोडाइलेटर, यानी ब्लड वेसल्स को बड़ा कर देता है। बड़ा कर दिया तो ब्लड को फ्लो करने के लिए ज्यादा रास्ता मिल गया, ज्यादा रास्ता मिल गया तो ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। तो वेसोडाइलेशन होती है, ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाता है और ब्लड प्रेशर कम हो जाने की वजह से हमारे यूरिन की फॉर्मेशन भी ज्यादा से ज्यादा होने लगती है। इसके बाद सेबेशियस ग्लैंड क्या एलिमिनेट करती है, तो सेबेशियस ग्लैंड में जो सिक्रीशन निकलती है यानी अपना सेबम निकलता है, इसमें हमें स्टेरोल, हाइड्रोकार्बन, वैक्सेस, ये तीनों ही तरह के कंपाउंड्स मिल सकते हैं। तो यहाँ पर भी ऑल ऑफ दीज सही आंसर हमें मार्क करना होगा। इसके बाद ऑर्निथिन साइकिल कहाँ पे अकर होती है, तो ऑर्निथिन साइकिल में बेसिकली होता क्या है, हमारा अमोनिया कन्वर्ट होता है यूरिया में, और ये काम हमारी बॉडी में कौन कर रहा है, इस तरह के काम हमारा लिवर ही करता है। जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है, मेनली इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज लिवर के अंदर ही होती हैं। तो जो भी अमोनिया बॉडी में प्रेजेंट था, अमोनिया बहुत ज़्यादा टॉक्सिक था, बड़ा ही खतरनाक था, तो हमारे लिवर ने उसको यूरिया बना दिया और अब इस यूरिया को यूरिन की मदद से हम अपनी बॉडी से निकाल सकते हैं। तो कहाँ पर हो रहा है, लिवर में हो रहा है। और जब भी हमें हिपैटिक वर्ड मिले, समझ जाओ लिवर की बात कर रहे हैं, जैसे जब भी रेनल बोला समझ जाओ किडनी की बात हो रही है, पल्मोनरी बोला तो समझ जाओ हमारी लंग्स की बात हो रही है, गैस्ट्रिक बोला तो समझ लो स्टमक की बात हो रही है। इसी तरीके से अलग-अलग ऑर्गन्स के लिए आप कह सकते हो कि वर्ड्स बने हुए हैं जिनको सुन के हो सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाओ। कार्डियक बोला तो मतलब हार्ट की बात हो रही है, इतना हम सब जान ही गए हैं, लेकिन इन वर्ड्स का मतलब बहुत ही सिंपल होता है और इसीलिए हिपैटोसाइट किसको बोला इसने, हिपैटोसाइट से क्या समझ जाएंगे, साइट मतलब सेल्स होते हैं और हिपैटो जहां भी लिखा है समझ लो लिवर की बात हो रही है, तो हिपैटोसाइट्स में ही ये काम हो रहा है, ऑर्निथिन साइकिल चल रही है जहां पर अमोनिया से यूरिया बनता है। तो इसी के साथ इस मॉक टेस्ट के हमारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं। उम्मीद करती हूँ कि जो भी यहाँ पर क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं आपको समझ आ गए होंगे। अभी भी अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो मेरे साथ ये फीडबैक जरूर शेयर कीजिए ताकि मिलकर हम वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकें। और आगे भी जब भी इन चैप्टर्स के बारे में कुछ भी डिस्कस करते हैं, कोई पीवाईक्यू करते हैं या कोई भी दूसरा टेस्ट सॉल्व करते हैं, साथ में क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो उस टॉपिक पे हम ज़्यादा ध्यान दे पाएंगे। चलिए अभी के लिए इतना ही। जय हिंद।
हेलो एवरीवन, तो स्वागत है मॉक टेस्ट 2022 के एनालिसिस में। I am your favourite buddy Shashi. तो जानते तो हो गई, चलो चालू करें। तो बेसिकली आज आपका टेस्ट किसका था? तो उन चैप्टर्स का जिनको लोग देख के ऐसे हो जाते थे, मूवीज में और नाटकों में ऐसे नहीं होती हैं बहुए, क्या क्या क्या, वैसे ही आप लोग आज तक इन चैप्टर्स को देख के क्या क्या क्या, ये हम नहीं पढ़ेंगे, आप ऐसी हरकतें करते थे। तो इन दो चैप्टर का आज आपका मॉक टेस्ट था। तो बेसिकली आपका मॉक टेस्ट अच्छा गया होगा, इसीलिए अपन इन दोनों चैप्टर्स का डिस्कशन कर लेते हैं। कौन से दोनों? केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। ठीक है, जब से एनटीए आई है तब से इन चैप्टर से श्योर शॉर्ट क्वेश्चंस आने चालू हो गए हैं। इससे पहले कभी आता था, जब सीबीएसई बनाती थी तब कभी आता था, कभी नहीं आता था, पर जब से एनटीए आया, एनटीए ने कहा है भैया हर चैप्टर इंपॉर्टेंट है, सबसे एक क्वेश्चन तो देंगे ही देंगे। तो यहाँ से क्वेश्चन आने चालू हो गए हैं और श्योर शॉर्ट मिनिमम आप यहाँ से आठ नंबर लेके जा सकते हो कि मिनिमम से मिनिमम दोनों चैप्टर से एक क्वेश्चन आएगा। और दिन अच्छा हुआ, किस्मत अच्छा हुआ, दुआएं बरस रही हुई तो ज्यादा भी आ सकते हैं। तो चलें चालू करें, लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहला question, which of the following is not a drug, is not a function of drug. मतलब वो कह रहा है इनमें से ड्रग का फंक्शन कौन सा नहीं होता है। तो सबसे पहले वो आपसे क्या बोल रहा है, प्रिवेंशन ऑफ डिसीज, सबसे कॉमन चीज है जो ड्रग को करनी पड़ेगी, that is prevention of disease. Diagnosis of the disease, exactly जब तक ड्रग पहचानेगा नहीं कि किस पे जाके अटैक करना है या किसको इंटरसेप्ट करना है, तब तक वो कैसे करेगा, तो यही बिल्कुल सही है। Increase growth of decrease causing increase growth of decrease causing micro organism, इसका मतलब जो डिसीज पैदा कर रहे हैं ये उनको ही बढ़ा देगा। वाह, ऐसी दवाई हो तो, जैसे कहते हैं ना, अगर ऐसा दोस्त है दुश्मन की जरूरत, तो अगर ऐसी दवाई है तो डिसीज की क्या जरूरत। तो हमारा यहाँ आंसर क्या है बड़ी, हमारा आंसर है सी वाला, कि ये है जो कि हमारा गलत है। ठीक है, चलें आगे, चलो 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 चलो, ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। ठीक है, तो देखो अब यहाँ पे आपको क्या बोल रहा है, बोल रहा है the characteristic of an ideal drug is, ठीक है, कि मतलब जो सबसे बेस्ट ड्रग होते हैं, जो आइडियल ड्रग्स बोलते हैं, जिनका मतलब कहने का मतलब है किस बीमारी के लिए कौन सा ड्रग आइडियल है। तो आइडियल ड्रग किसको बोलते हैं, वो कह रहा है बताइए। तो कह रहा है to attack on the system, ठीक है, सिस्टम पे तो अटैक करना है, क्या सिस्टम पे अटैक करोगे, मतलब सिस्टम तो हमारी पूरी बॉडी हो गई, क्या पूरी बॉडी पे जाके हर जगह अटैक कर दोगे क्या? नहीं, ऐसा तो नहीं होता। To have some side effects, side effects medicine के होते हैं, पर क्या कोई साइड इफेक्ट्स चाहता है? मतलब कोई कंपनी क्या ड्रग बनाते समय ये सोचती है क्या कि नहीं इसमें थोड़े साइड इफेक्ट्स डाल देते हैं, थोड़ा सा लाइफ में एक्साइटमेंट आ जाएगा, तो ऐसा तो नहीं होता है। तो ये कोई नहीं चाहता कि वहां पे साइड इफेक्ट्स हों, ठीक। It its action should be localized to a site of requirement only, exactly. अगर आप ड्रग खा रहे हो, मान लो आपके अंदर दो बीमारियां हैं, ठीक है, मान लो मलेरिया भी है आपके अंदर और आपके अंदर मान लो डेंगू भी है, ठीक है, दोनों एक साथ हो गए, ठीक है, मलेरिया भी है और डेंगू भी है, मतलब मान लो दो बीमारियां हो गई एक्स और वाई, ऐसे मान के चलते हैं, ठीक है। अब मान लो आपने, आपको एक्स बीमारी का पता लग गया, आपको वाई के बारे में अभी तक पता नहीं लगा है, तो अगर आपको एक्स का पता लग गया तो आप दवाई किसकी खाओगे, एक्स की।
तो क्या एक्स की दवाई खाने से आपका वाई वाली बीमारी सही हो जाएगी? नहीं, वो तो वैसे की वैसी ही रहेगी। तो इसका मतलब ड्रग का सबसे आइडियल केस होता है, आइडियल काम होता है कि वो उसके लिए एक्शन ले, एग्जैक्ट उस जगह जाके एक्शन ले जहां उसकी रिक्वायरमेंट है। ये नहीं गए कि ऐसे कोई यूनिवर्सल दवाई नहीं बनी ना कि ये टैबलेट खा लो भैया सारी बीमारी शरीर में सही हो जाएंगी, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा बड़ी हमारा? C, it should be localised to a site of requirement only, ठीक है। और डी वाला भी नहीं होगा, क्यों? It may damage the cell of the body, कोई मतलब नहीं है सेल से, ठीक है। चलो आ जाओ चले थर्ड, वो कह रहा है the reason for the drug induced poisoning is, मतलब वो कह रहा है जो हमारा ड्रग से पॉइजनिंग हो जाती है, ड्रग्स की वजह से बहुत से लोग सुना है ना साइड इफेक्ट्स हो जाते हैं या कोई बीमारी कोई दवा रिएक्ट गलत तरीके से कर जाती है, तो ड्रग इंड्यूस्ड पॉइजनिंग का रीजन क्या है? सबसे पहली चीज वो आपसे क्या पूछ रहा है, पूछ नहीं रहा है, बोल रहा है binding reversibility at the active site of the enzyme. नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है। अगर एक्टिव साइट पे जाके जुड़ा और वहां से वापस निकल गया तो इससे आपकी पॉइजनिंग नहीं होगी। Bringing conformation change in the conformation change in the binding site of the enzyme, मतलब वो कह रहा है जो कंफर्मेशन चेंज है बाइंडिंग साइट में वो ले आते हैं, नहीं, उससे भी कोई दिक्कत नहीं होनी है। Binding at the allosteric sites of the enzyme, exactly आपको क्या याद रखना है कि अगर allosteric sites of the enzyme पे उसने जाके बाइंडिंग कर ली तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि वो वहां पे जाके जो आपकी एफिनिटी है सबस्ट्रेट के लिए एक्टिव साइट्स पे वो घट जाएगी, और वो घट जाएगी जिसकी वजह से हमारी क्या हो जाएगी, ड्रग की वजह से पॉइजनिंग हो जाएगी। तो ये हमारा ऑप्शन सी बड़ी क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो आ जाओ, What type, what type of force binds the substrate of the active site of enzyme, किस टाइप की फोर्स करते हैं? तो देखो वो कह रहा है क्या आपकी आयनिक बॉन्डिंग करती है? बिल्कुल आयनिक बॉन्डिंग करती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग करती है? बिल्कुल हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी करती है। मल्टीपल चॉइस है क्या? अच्छा नीचे वैसे दे रखा है क्या? Van der Waals, sorry van der Waals करती है? बिल्कुल करती है, ठीक है। Reaction with functional groups of enzyme नहीं, पहली बात तो एंजाइम में कोई फंक्शनल ग्रुप होता नहीं है, और उसके साथ अगर एंजाइम में डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप लगा भी दोगे तो उनके साथ रिएक्शन नहीं करता है। तो हमारा फर्स्ट सेकंड और थर्ड सही है। तो कौन सा है हमारा? First second fourth, first second first third fourth, first second third, option C. अगला हमारा सही है, ठीक है। पीछे हमारे सारे ऑप्शन ही सी सही थे क्या? ओ भाई साहब देख रहे हो, पहला भी ऑप्शन सी, दूसरा भी ऑप्शन सी, तीसरा भी ऑप्शन सी, चौथा भी ऑप्शन सी। वाह, मतलब सोचो किसी ने अगर सी पे तुक्का मारना चालू कर दिया तो बल्ले बल्ले हो जाएंगे, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, ठीक है। चलो आओ क्वेश्चन फाइव, बोल रहा है रिसेप्टर्स are drugs targets, receptors as drug targets are protein that are crucial to body communication process. Exactly receptors क्या होते हैं? ये वो चीज होते हैं, एक तरह से प्रोटीन्स होते हैं जो कि बॉडी में कम्युनिकेशन का काम करते हैं, ठीक है। दे आर, ये क्या हो गया, दे आर एम्बेडेड। वो पूछा ये किसमें एम्बेडेड होते हैं, ये हमेशा रखना आपके सेल मेम्ब्रेन्स में क्या होते हैं, एम्बेडेड होते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, जो एक्टिव साइट्स होती हैं जो सरफेस से ऊपर होती हैं उनकी तरफ ड्रग को प्रोजेक्ट करती हैं। तो हमेशा रखना आंसर क्या होगा, सेल मेम्ब्रेन्स। सही है, क्या हो रहा है, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन्स, ठीक है। चले पक्का नेक्स्ट, ठीक है, सारे क्वेश्चन डाल दिए हैं क्या केमिस्ट्री इन एवरी लाइफ के, भैया एनवायरमेंटल केमिस्ट्री तो चेंज इज इंपॉर्टेंट, थोड़ा मजा आना चाहिए क्वेश्चंस में, ठीक है। अब वो पूछ रहा है एंटा एसिड्स आर दोस, ठीक है, विच एंटा एसिड्स नाम समझ में आ रहा है, एंटा एसिड्स का मतलब जो पेट में एसिडिटी होती है, एसिड बन जाता है, आप फालतू चीज खा लेते हो, अरे आज ना राजेश के छोले कुलचे खाएँगे और साथ में छोले भटूरे भी, तो उससे क्या होता है कि आपके पेट में एसिडिटी बन जाती है। एसिडिटी के सबसे पहले आप कहाँ भागते हो, इनो, पुदीन हरा, इन सब की तरफ। तो ये सब आपके एंटासिड्स हैं। तो एंटासिड का काम क्या है, आपकी बॉडी में जो पीएच कम हो गया है, पीएच कम होना मतलब एसिड का मतलब आप कहाँ जाते हो, सेवन से जीरो की तरफ, जो पीएच कम हो गया है उस पीएच को बढ़ाना है। तो बेसिकली काम क्या है, which raise the pH of the stomach. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात है, पीएच किसका बढ़ाना है, स्टोमक का। नीचे लिखा है which raise the pH of the heart. ये तो तब होता है जब सामने से कोई लड़की निकल जाए, तुम लोग का पीएच बढ़ जाता है हार्ट का, ठीक है, तो तब का केस है, ठीक है, वरना नॉर्मल केस में तो क्या है, पेट का ही पीएच बढ़ाया जाता है, ठीक है। Which decreases the pH of stomach, okay, which raises the pH of liver, okay, ठीक है, समझ में आ गया। चले आ जाओ next, chemical composition of antacids, ठीक है, क्या है देखें, वो बोल रहा है कि हमारा NaHCO3, बिल्कुल एंटासिड में NaHCO3 होता है, ठीक है। AlOHI बिल्कुल एंटासिड्स में होता है हमारा। MgOH होल ट्वाइस बिल्कुल ये भी होता है। अब वो पूछा है among this which, which of the above are correct. अच्छा तीनों ही है, तो वन टू थ्री कहाँ है, वन और टू, टू और थ्री, थ्री और वन और थ्री, मतलब वन टू थ्री, अच्छा ऑल ऑफ दीज, ठीक है ठीक है ठीक है, आंसर हो जाएगा इसका ऑल ऑफ दीज। मैं ढूंढ रहा हूँ वन, तीनों ही होते हैं इसमें, तो वन टू थ्री कहाँ लिखा है, ऑप्शन भूल गए क्या, तो नीचे क्या आ गया all of these. All of these का मतलब आपका वन भी सही है, टू भी सही है, टू भी सही है, थ्री भी सही है, वन भी सही है, थ्री भी सही है। मतलब कहने का मतलब है ऑल ऑफ दीज का मतलब आपका वन टू और थ्री आपके तीनों सही हैं। बोलो कोई दिक्कत, समझ में आया, चलें आगे, चलो आ जाओ।
ठीक है, वो कह रहा है which of the following is a food antioxidant. देखो होता क्या है, जैसे फूड्स आते हैं ना, जो पैक्ड फूड्स आते हैं वो बेसिकली ऑक्सीडेशन की वजह से खराब हो जाते हैं। ठीक है, तो बेसिकली अगर आपको फूड को बचाना है तो उनमें हम इनर्ट गैसेस भरते हैं या फिर कोई ऐसे substance at the time of manufacturing भरते हैं जिससे वो प्रिवेंट कर सकें ऑक्सीडेशन ऑफ द फूड, जिससे उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, मतलब कई महीनों तक चलता रहता है। तो पूछ रहा है बताओ इनमें से कौन सा फूड ऑक्सीडेंट आपका है। तो देखो बीएचटी तो बहुत फेमस है, ठीक है, बीएचए भी बहुत फेमस है, और सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फाइट्स भी यूज किए जाते हैं तीनों। तो मतलब आंसर क्या हो गया, ऑल ऑफ दिस। मतलब हमारे ये तीनों ऊपर वाले क्या हैं, तीनों ऊपर वाले हमारे फूड एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। बताओ सही है, सॉर्टेड है, सॉर्टेड है, चलो आ जाओ डी। ठीक है, अब बेटा ये देखो, ये चीजें तुम समझ रहे हो, तुम सोच रहे हो कि सर ये कुछ समझाओ, तो ये कुछ समझाने वाला नहीं है, ये आपको याद करनी पड़ेगी कि ये तीनों चीजें आपके क्या होते हैं, फूड एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इनमें कुछ है समझाने वाला नहीं है। ठीक है, चलो आ जाओ। अब वो बोल रहे हैं कि the anti histamines drug is, इनमें से कौन सा एंटी हिस्टामिन ड्रग है। तो देखो बिथनॉल नहीं, बिथनॉल हमारा एंटी हिस्टामिन नहीं है, ठीक है, क्लोरामफेनिकॉल नहीं, ये तो हमने सुना भी नहीं है, पता नहीं किस चीज के लिए, पर एंटी हिस्टामिन तो नहीं है। हमारा एंटी हिस्टामिन कौन सा है ये मुझे पता है, हमारा टर्फेडाइन हमारा क्या है, एंटी हिस्टामिन होता है। ठीक है, बोलो सही है, चले आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। वो कह रहा है drug which is used as analgesic, anti inflammatory and antipyretic is, मतलब तीनों के लिए यूज होता है, वो आपका ड्रग कौन सा है, बहुत फेमस है, एस्प्रिन, मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल और बहुत फेमस है हमारा एस्प्रिन, याद रखना। तो ये तीनों के लिए यूज होता है, एनाल्जेसिक भी है, ठीक है, एंटी इंफ्लेमेटरी भी है और एंटीपायरेटिक भी है। तो याद रखना एस्प्रिन हमारा ये तीनों करता है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है, मार्केट में मिलता है, सस्ता सस्ता भी है, महंगा ड्रग नहीं है। ठीक है, अब वो कह रहा है बड़ी which of the following is a induce sleep, अच्छा which of the following is used for inducing sleep, वो कह रहा है इनमें से कौन है जो कि आपका नींद सुलाने के लिए या फिर आपको बेहोशी में ले जाने के लिए, जल्दी मतलब आपको नींद ना आ रही है तो नींद की लाने की नींद की दवाई जिसको कह सकते हैं, वो कौन सा है इनमें से। पैरासीटामोल सबको पता है नहीं, क्योंकि पैरासीटामोल तो आपका किसके बुखार के लिए यूज होता है। क्लोरोक्विनिन नहीं, बिथनॉल नहीं, एक तरह का एंटीसेप्टिक टाइप समथिंग हो जाता है, तो ये भी वो नहीं है। हमारा क्या होता है, बार्बिट्यूरिक एसिड एंड डेरिवेटिव्स बहुत इंपॉर्टेंट है। बार्बिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव्स हमारे क्या होते हैं, स्लीप इंड्यूसिंग ड्रग्स होते हैं, याद रखना। ठीक है, ऐसा लगता है लाइन से सारे ऐसे जिसने पेपर बनाया वो पेपर पता क्या करता है, अब भाई कितने चैप्टर डालने हैं इस पेपर में, भैया दो, तो एक काम करो पेपर में कितने क्वेश्चन है, पचास, पच्चीस डालो चैप्टर, पहले के पच्चीस डालो चैप्टर बीस, अरे भाई मिक्स करके बना दे, सबको थोड़ा सा इंटरेस्ट आए, नहीं वो नहीं होगा। ठीक है, एक लाइन से देख रहे हो सारे दे दिए। ठीक है, substance which induce sleep, मतलब स्लीप तो लाता ही है, and act as central nervous system CNS depressants are called, बहुत फेमस, ट्रैंक्विलाइजर्स। ट्रैंक्विलाइजर्स याद रखना बहुत फेमस है, ठीक है, ठीक है। तो क्या ट्रैंक्विलाइजर्स एक्चुअली होते क्या है, देखो यहाँ देखो, ये तो कह रहा है स्लीप इंड्यूस कर दो, तो जो स्लीप इंड्यूस बात हमने पीछे देखा है क्या, बार्बिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव्स, वो तो स्लीप इंड्यूसिंग है, पर यहाँ पे साथ में कह रहा है सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम, इसमें, इसमें भी कौन हेल्प करता है। तो देखो इसका मतलब क्या है, ये बेसिकली जब आप पे ना कोई मेंटल टेंशन होती है या आपका दिमाग मतलब परेशान होता है, आप डिप्रेशन में होते हो, मतलब मेंटल टेंशन लिखने वाला हूं, मेंटल टेंशन, और इसको आप बोल सकते हो कि आप डिप्रेशन में भी हो। अगर आप मेंटल टेंशन और डिप्रेशन में हो तो बेसिकली उस टाइम पे आप जो दवाई यूज करोगे उनको बोलते हैं ट्रैंक्विलाइजर्स। तो ये आपको क्या है, सुला देते हैं, जिसकी वजह से आपका नर्वस सिस्टम थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है और आपकी मेंटल टेंशन क्या हो जाती है, बड़ी कम हो जाती है। बताओ समझ में आया? चले नेक्स्ट, वो कह रहा है which of the following is added to soap for transparency. ठीक है, ट्रांसपेरेंसी के लिए क्या यूज करते हैं सोप में? बिल्कुल सिंपल है, ethanol. Ethanol is added in soap for transparency. ठीक है, याद रखना। ठीक है, चलो आ जाओ नेक्स्ट। वो कह रहा है two acetoxybenzoic acid is an, वो कह रहा है ये क्या है, ये याद रखना, ये आपकी एक एनाल्जेसिक दवाई है। ठीक है, एसिटोक्सी बेंजोइक एसिड आपका एक एनाल्जेसिक दवाई है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली सिंपल भाषा में इसको हम एस्प्रिन भी बोलते हैं। क्या यूज बोलते हैं? एस्प्रिन। जो पीछे पड़ा है ना, ये एस्प्रिन का ही केमिकल फॉर्मूला है, तो याद रखना ये क्या है, आपका एस्प्रिन का ही एक केमिकल फॉर्मूला है। ठीक है, इसी एस्प्रिन बोलते हैं। ठीक है, चलो आ जाओ नेक्स्ट। वो बोल रहा है which of the following statement is correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट है। तो वो पूछ रहा है which of the following statement is correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो आपका करेक्ट है। ठीक है, तो देखो वो सबसे पहले क्या बोल रहा है, some tranquilizers function by inhibiting the enzyme which catalyses the degradation of noradrenaline. सही है, नॉनएड्रेनलिन ही वो होता है जब नॉनएड्रेनलिन का लेवल कम हो जाता है तो बंदे को डिप्रेशन फील होता है, तो ये एग्जैक्टली बिल्कुल सही है। ठीक है, तो नीचे वाले पढ़ने की जरूरत है नहीं। नॉन नार्कोटिक ड्रग्स नहीं, नार्कोटिक्स ड्रग है। Are chemical compound that do not affect the message transfer नहीं, रिसेप्टर्स तक ले जाते हैं तभी तो आपको आराम देते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आपका पहला क्या है, बिल्कुल सही है कि some tranquilizers function by inhibiting the enzyme which catalyses the degradation of noradrenaline. ठीक है, चलें आ जाओ। The main cause of depression is again low level of, low level of, पहला ही ऑप्शन सही है, क्या बड़ी, low level of non, हाँ, नॉरएड्रेनलिन। ठीक है, अगर इसको कम हो जाएगा, ये कम हो जाएगा तो आपका डिप्रेशन बढ़ेगा, तो बेसिकली यही चीज होता है। ठीक है, चलो आ जाओ।
Seventeenth, which of the followings defines the opiates. Opiates क्या होते हैं? ठीक है, गांजा नहीं, गांजा नहीं, चरस, चरस। ओपिएट्स को क्या बोलते हैं हिंदी में? चरस, ठीक है, जो कि इंडिया में लीगली आपका क्या है, लीगली आपका बैन है, ठीक है। तो कह रहा है which of the following defines the exact definition of opiates, ठीक है। ओपिएट्स क्या होता है? एक फ्लावर आता है, ठीक है, ओपी करके, ठीक है, ओपियम ना, जो ओपियम होता है आपका बेसिकली वही ओपिएट्स बनाता है पाउडर फॉर्म में। तो ओपियम भी निकलता है, एक पॉपी नाम का एक फ्लावर होता है, वो कैसा होता है? इस तरीके का होता है, ठीक है, ठीक है, इस तरीके का एक फ्लावर होता है, गोल तरीके का, ऊपर ये इस तरीके का। तो यही क्या आपका होता है ओपियम की पॉपी। तो क्या बोल रहा है? Narcotics analgesics obtained from the opium poppy, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो जो आपकी मॉर्फिन है, मॉर्फिन का नाम सुना है? मॉर्फिन आपकी किससे बनती है? ओपिएट से बनती है। आप मॉर्फिन को ही आप ओपिएट्स भी बोल सकते हो, तो ये मॉर्फिन है वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ओपिएट्स का। तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे, याद रखना, मॉर्फिन है जिसको आप मॉर्फिन बोलते हो वो आपकी इसी फ्लावर से निकलती है, इसी फ्लावर से, ठीक है, इसी फ्लावर से, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? ओपिएट्स भी बोलते हैं, ठीक है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट। वो कह रहा है एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स इंक्लूड, मतलब एंटी माइक्रोबियल जो कि मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बढ़ने से रोकते हैं, वो क्या क्या करते हैं? देखो जैसे चोट लग जाती है तो आप क्या करते हो? एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स ही लेते हो, ठीक है, जिससे वो खराब ना हो और सड़े ना आपका जख्म, ठीक है। तो क्या एंटीसेप्टिक है? बिल्कुल सही है, वो आपका क्या है? एंटीसेप्टिक है। एंटीबायोटिक्स है, बिल्कुल सही बात है, एंटीबायोटिक्स है। और डिसइंफेक्टेंट है, एग्जैक्टली वो डिसइंफेक्टेंट भी है। तो आपका वन टू थ्री तीनों है, तो ऑप्शन डी आपका क्या हो गया? बड़ी सही हो गया, वो आपका तीनों है, ए बी सी। क्लियर है, सॉर्टेड है, चलें आगे। चलो अब वो क्या बोल रहा है next, antiseptics are the chemicals, antiseptic are the chemicals which either, either kill, यहां पे लिखो सब लोग किल, ठीक है, और प्रिवेंट, और प्रिवेंट, ठीक है, the growth of microorganism and are applied to the living tissues, non living tissues नहीं, लिविंग टिश्यूज, लिविंग टिश्यूज, ठीक है। तो बेसिकली पहला किल प्रिवेंट लिविंग टिश्यूज, और ऑप्शन ए ही आपका सही है, किल प्रिवेंट या फिर लिविंग टिश्यूज, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी। वो कह रहा है what is the tincture of iodine, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो पूछ रहा है what is the tincture of आयोडीन क्या होता है, टिंचर ऑफ आयोडीन क्या होता है, ठीक है। तो बोल रहा है two to three percent solution of iodine in alcohol water mixture. वो कह रहा है अल्कोहल वाटर मिक्सचर में, बिल्कुल सही है। Two to three percent iodine, two to three percent iodine आपका मिक्स किया जाता है किसमें, अल्कोहल वाटर के मिक्सचर में, तो वो आपका टिंचर ऑफ आयोडीन कहलाता है। और ये एक तरह क्या होता है, आपका डिसइंफेक्टेंट होता है। क्या होता है, डिसइंफेक्टेंट। डिसइंफेक्टेंट को हम एंटीसेप्टिक भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, एंटीसेप्टिक। मतलब बेसिकली जब आपके चोट लग जाए तो आप देखो डिटॉल विटॉल लगाते हो, मान लो डिटॉल अल्कोहल ना मिले तो उसके आगे टिंचर ऑफ आयोडीन लगा लो, ठीक है। चलें आगे, next 21, which of the statement नहीं, which is true for the anti fertility drug, ठीक है। एंटी फर्टिलिटी ड्रग का मतलब जो आपका बच्चे की ग्रोथ ना हो, मैं बच्चा पैदा ना हो, उसके लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो कह रहा है these are called birth control pills, exactly, ठीक है, एग्जैक्टली, ठीक है। ये लो, the aim is to prevent conception और फर्टिलाइजेशन, ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। They contain a mixture of hormones, ठीक है, बिल्कुल सही है, they contain a mixture of hormones, तो मतलब आपका सारे सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा बड़ी, आपका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑल ऑफ दीज, सही है। चलें नेक्स्ट, वो कह रहा है aspartame the artificial sweetener. Artificial sweetener देखा है तुमने, जैसे देखा हो वो खाना खजाने वाला, क्या नाम है, नाम भूल गया उनका, जब वो आते हैं हलवे कहते हैं आपको हलवा पसंद है और आप शुगर के चक्कर में हलवा खा नहीं पा रहे हैं, तो क्या करेंगे आप थोड़ा सा एस्पार्टेम डालेंगे, तो वो क्या करते हैं आपके आर्टिफिशियल स्वीटनर्स डालते हैं। तो कह रहा है is made by the deptide of the amino acids, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो कौन से वो अमीनो एसिड्स हैं, वो अमीनो एसिड हैं आपके एस्पेट्रिक एसिड, ठीक है, और फिनाइल एलानाइन्स, ठीक है, ये दोनों आपके हैं जो कि जिनसे आप क्या बनवाते हो, आर्टिफिशियल स्वीटनर्स बनवाते हो। क्लियर है, सॉर्टेड है मामला। चलो आ जाओ अब। अच्छा असर्शन ही नहीं दे दी, वेरी गुड। वो कह रहा है chemical added to food for increasing the shelf life are called preservatives, बिल्कुल सही है, मतलब हमारा असर्शन सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। Natural sweeteners like sucrose and artificial sweeteners like saccharins are commonly used, ठीक है, यूज्ड एज फूड प्रिजर्वेटिव्स। नहीं नहीं नहीं, तो मतलब ये हमारा सही नहीं है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है हमारा असर्शन सही है, रीजन गलत है, तो ऑप्शन सी हमारा सही हो गया बड़ी। क्या, if assertion is true but the reason is fault, the reason is false, तो हमारा जो सी वाला है ये बड़ी क्या हो गया, सही हो गया, ठीक है, सही हो गया, ठीक है। चलो हो गया, चलें नेक्स्ट वो कह रहा है refrigeration helps in food preservation by killing the germs नहीं रेफ्रिजरेशन आपका जर्म्स थोड़ा किल करता है, अगर जर्म किल करता तो सौ साल तक फूड चलता रहता। Reducing the rate of biochemical reactions exactly देखो एक किसी भी केमिकल रिएक्शन, कोई चीज खराब कैसे होती है, क्योंकि जब ये माइक्रोब्स या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाके फूड के ऊपर बैक्टीरिया बैठते हैं तो रिएक्शन चालू करते हैं। ये रिएक्शन एक टाइम के साथ होती रहती है और चीज हमारी खराब हो जाती है। अब समझना यहाँ बात को, अगर कोई, कोई रिएक्शन होनी है या करानी है आपको तो उसके लिए एक ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है। वो ऑप्टिमम टेम्परेचर अगर आप ना दो और उससे उसे चीज को ठंडा कर दो तो ठंडी जगह पे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया हैं वो अपना सही से काम भी नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो रिएक्शन का रेट क्या हो जाता है, स्लो हो जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे, reducing the rate of biochemical reactions. ठीक है, सही है, चलें आ जाओ। Next, in making lemon pickle, वो लेमन पिकल बनाते में तो कह रहा है chillies are used to kill the germs and bacteria. बस नहीं, गलत है, ठीक है। Lemon oil act as preservative नहीं, प्रिजर्वेटिव के लिए हम सॉल्ट डालते हैं, तो ये गलत हो गया। सॉल्ट इज यूज्ड, लो ये आ गया, salt is used as preservative, तो हमारा सी सही हो जाएगा, salt is used as preservative, सही है। चलें आगे, चलो। ओह, पहला क्वेश्चन जो कि आपका कहां से आया है, जो कि आपका एनवायरमेंटल केमिस्ट्री से आया है। चलो चलो तो फिर अब चालू करें, ठीक है, और खत्म करते हैं अपना ये वाला पार्ट भी। देखो, among the following the one that is not a green house gas, मतलब पूछा है इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, समझना। तो देखो सल्फर डाइऑक्साइड हमारी ग्रीन हाउस इफेक्ट गैस नहीं होती भाई, सल्फर नहीं, लो पहला ही आंसर हो गया, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड हमारी SO2 जो होती है वो ग्रीन हाउस इफेक्ट में या ग्रीन हाउस इफेक्ट नहीं होती है, गैस नहीं होती है। नाइट्रस ऑक्साइड्स होते हैं, मीथेन होते हैं, ओजोन होते हैं, सब होते हैं, पर हमारी SO2 नहीं होती है। तो आंसर क्या हो गया हमारा, ऑप्शन ए, ठीक है। Next, which of the following statement is false, ठीक है, तो पूछ रहा है photochemical smoke causes irritation in eyes, भयंकर वाली सही है। London smog is a mixture of fog and smoke, बिल्कुल सही है। लंदन स्मोक हुई थी ना जिसमें बहुत सारे लोग मरे थे, ठीक है, वो किसका मिक्सचर था, फॉग और स्मोक का। Photochemical smog results in the formation of pen, बिल्कुल सही है, ठीक है। London smog is oxidising in nature, नहीं, नेचर में रिड्यूसिंग होती है, ऑक्सीडाइजिंग नहीं होती है, नेचर में क्या होती है, रिड्यूसिंग होती है, ठीक है। तो ये हो गया, हमने कहा चलो डन।
नेक्स्ट आओ, which of the following has highest concentration in acid rain, मतलब इनमें से सबसे ज्यादा किसका कंसंट्रेशन होता है एसिड रेन में? देखने की भी जरूरत नहीं है ऑप्शन, सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन एसिड रेन में होता है H two S O four acid का। किसका? H two S O four acid का। तो कहाँ है? तीसरा ऑप्शन सी हमारा सही है, एच टू एस ओ फोर, ठीक है। चलें आ जाओ, अरे पलट जा भाई, ठीक है। Rain acid is called, is called acid rain, अच्छा ठीक है, rain acid is called acid rain when its pH is, जब पीएच 5.6 से नीचे जाएगा, जैसे ही फाइव पॉइंट नीचे सिक्स से नीचे गया वो हमारे लिए रेन हार्मफुल हो जाती है, हमारे लिए भी, मॉन्यूमेंट्स के लिए, प-, जो पेड़ है उनके लिए, जो, आ, बर्ड्स और ये सब है उनके लिए भी। तो मतलब 5.6 हमारे लिए वो रेंज है जिसके ऊपर तो सब ठीक है बरसात, इससे नीचे हुई तो दिक्कत है। तो क्या है? फॉल्स बिलो जीरो नहीं, फॉल्स बिलो 5.6। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा आपका बी, सही है। चले क्या हुआ, चला क्यों नहीं? ऑप्शन बी, ठीक है, सही है, समझ में आ गया। चलें आगे, चलो next. Acid rains are produced by, वो पूछा है एसिड रेन्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं, तो एक्सेस प्रोडक्शन ऑफ NO2 और SO2 from burning fossil fuels, बिल्कुल सही है। जो एसिड रेन है उसका एक्चुअल, उसका जो एक्चुअल है रीजन वो यही है। अब आप बोलोगे सर ये एक्चुअल रीजन कैसे है, क्योंकि जब ये दोनों आपस में बड़ी रिएक्ट करती हैं तो यही दोनों मिलके हमें देती हैं H two S O four acid और साथ में H N O three nitric acid, ठीक है। ये दोनों जब रिएक्ट करते हैं तो एच टू एस ओ फोर और नाइट्रिक एसिड बनता है जब वाटर के साथ ये रिएक्ट करते हैं, ठीक है। और यही जो है ये पीएच को क्या ले जाता है, 5.6 से नीचे ले जाता है, ठीक है। तो हमारा तो ऑप्शन ए ही सही हो गया, ठीक है। देखो एसिड रेन में होता पॉल्यूशन में सब होता है, देखो एन एच थ्री भी होता है पॉल्यूशन में, कार्बन मोनोऑक्साइड भी होता है, सी ओ टू भी होता है, पर उसने ये नहीं पूछा कि पॉल्यूशन कौन फैला रहा है, उसने पूछा एसिड रेन कौन बनाता है। तो अगर नेचर में NO2 और SO2 कम रहा, ठीक है, तो हमारा एसिड रेन नहीं गिरेगा, भले ही CO2 कितना भी हो, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सॉर्टेड है मामला, चलें आगे। चलो अब पूछ रहा है which of these given option is not correct, इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट नहीं है। Green house is due to the high concentration of CO2 in atmosphere, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। Green house effect is influenced by gases such as C H four, O three and chlorofluorocarbon, इनको सी एफ सीज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बड़ी? सी एफ सीज भी बोलते हैं, तो ये भी सही है। Green house effect is responsible for warming up of the earth, बिल्कुल सही है। Green house effect is responsible for levelling, for the lowering the level of लोअरिंग द लेवल नहीं भाई, कह रहा है कि जो ग्रीन हाउस है वो ओशन लेवल लो कर रहा है। भाई क्या कितना फर्जी ऑप्शन बनाते हैं। मतलब ग्रीन हाउस से क्या होता है, आपका टेम्परेचर बढ़ता है, टेम्परेचर से आपके जो आइसबर्ग्स होते हैं, जो एंटार्क्टिका में जो आइस के बड़े बड़े माउंटेन्स और जो बनाए हुए हैं, वो धीमे धीमे पिघलना चालू करते हैं, जिनकी वजह से ओशन लेवल अप हो रहा है, समझ रहे हो, घट नहीं रहा है। चलें आगे, वो कह रहा है which is which reaction is not a part of acid rain. ठीक, देखो H two C O three बन रहा है, एसिड रेन का पार्ट है, H two S O four बन रहा है, एसिड रेन का पार्ट है, एन ओ थ्री बन रहा है, एसिड रेन का पार्ट है, पर C L O N O two plus H two O acid rain का पार्ट नहीं है। तो ऑप्शन डी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया, तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन डी। ठीक है, चलें आगे, आ जाओ। The most abundant hydrocarbon pollutant is C H four. Methane जो है वो मोस्ट एबंडेंट हाइड्रोकार्बन पॉल्यूटेंट है हमारी, ठीक है, याद रखना। सबसे ज्यादा नेचर में क्या पाई जाती है, मीथेन गैस ही पाई जाती है, ठीक है। आ जाओ, अब बोल रहा है about 80% mass of air and total water vapour from an envelope of about 10 kilometre thickness around the earth is called troposphere. जो अर्थ से सबसे पहली लेयर है, अर्थ से जो ऊपर की तरफ जाओगे सबसे पहली लेयर आती है, उसे कहते हैं ट्रोपोस्फेयर। उसी में हमारी 80% गैसेज होती हैं और सारा वाटर वेपर होता है। हमने कहा ठीक है, ठीक। Next, most abundant water pollutant is, देखो सबसे ज्यादा अगर एबंडेंट वाटर पॉल्यूशन कोई है तो वो है डिटर्जेंट्स, जो कि तुम घर में, हर घर में आजकल यूज होता है, हर बंदा कपड़े धो रहा है और सीधा वो नालियों में जाता है, और नालियों में जाने के बाद सीधा जो पानी है या फिर जो क्यों दो नालियों में जा रहा है तो नालियों में जाके पॉल्यूशन नहीं फैला रहा है। जब तुम बेसिकली होता क्या है, तुम घर में कपड़े धोते हो साफ पानी से धोते हो ना, और साफ पानी से धोते हो कपड़े तो एक बार डिटर्जेंट अगर साफ पानी में चला गया तो पानी बिल्कुल खराब हो गया। तो वाटर पॉल्यूटेंट सबसे खतरनाक है हमारा डिटर्जेंट, ठीक है। पेस्टिसाइड्स क्यों नहीं है? पेस्टिसाइड्स इतनी मात्रा में, ठीक है, वाटर पॉल्यूटेंट इसलिए नहीं फैलाते हैं कि पेस्टिसाइड्स में जब वाटर है जो वो हम खेत में डालते हैं तो खेत में वो जमीन के अंदर चला जाता है, तो सॉइल पॉल्यूशन कर सकता है पर वो आपका वाटर पॉल्यूशन उतना बड़ा नहीं है, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट, वो कह रहा है carbon monoxide is naturally produced by the oxidation of C H four, ठीक है, सी एच फोर, ठीक है। एक मिनट इसको कर लेते हैं एक बार, क्या है ये, ठीक है। देखो फिर से एक बार पढ़ो, वो बोल रहा है carbon monoxide is naturally produced by the oxidation of, याद रखना सी एच फोर, ठीक है। इसी के इनकम्प्लीट कंबशन से आपका कार्बन मोनोऑक्साइड प्रेजेंट होता है अगर आपने इसको अप्रोप्रिएट ऑक्सीजन नहीं दी। A gas present in swamp area while it can be produced by वही सेम इनकम्प्लीट कंबशन, किससे? इनकम्प्लीट कंबशन से, ठीक है, इनकम्प्लीट कंबशन, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है, एक्स हो गया सी एच फोर और बी हो गया आपका इनकम्प्लीट कंबशन, ठीक है। चलें आ जाओ 37, which of the following reaction is taking place in decoloration of marble of the building like Taj Mahal etcetera. देखो बहुत सिंपल है, जो मार्बल है वो किससे बना हुआ है आपका, लाइमस्टोन से, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C O C O three. Acid rain जब होगी आपकी, ठीक है, ऑप्शन ए ही सही दिख रहा है मेरे को, तो सी है, ठीक है। एसिड रेन होगा क्योंकि देखो सीधा देखो कार्बन है तो आपका इधर एच सी एल आपका एसिड रेन बनाता नहीं है, अकेला वाटर से खराब होगा नहीं, सी ओ सी ओ थ्री अकेला टूट थोड़ा जाएगा, तो आपका ऑप्शन ए सही है। जब उसके ऊपर एसिड रेन होती है तो वो सी ए एस ओ फोर में कन्वर्ट हो जाता है, यही आपका येलोइश कलर देता है, ठीक है। चलें नेक्स्ट डी, ठीक है। चलो इसके बाद मैच द फॉलोइंग, अच्छा ठीक है, मैच द फॉलोइंग वो कह रहा है domains of all living organism. अच्छा ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म कहाँ है आपके, ट्रोपोस्फेयर में, ठीक है, सही है। B ionised layer of atmosphere, उसमें आयोनाइज्ड लेयर है इसीलिए उसे आयोनोस्फीयर कहते हैं। Store house of minerals, store house of minerals कौन सा है आपका, लिथोस्फीयर। और protection against the UV radiation stratosphere, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। तो हमारा हो गया ए का क्या हो गया, ए का हो गया थर्ड, ठीक है, बी का हो गया बी सेकंड, हमारा सी का हो गया फोर्थ और डी का हो गया हमारा ए, मतलब सॉरी डी का हो गया फर्स्ट। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट का थर्ड, सेकंड का बी, ये हो गया ऑप्शन सी हमारा सही हो गया, ठीक है, ऑप्शन सी हमारा बड़ी क्या हो गया, सही हो गया। चलें आगे, सॉर्टेड है मामला। चलो, which of the following is a set of green house gases, इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैसेस है? यार सारे ऑप्शन ए ही रखे हैं क्या, देख सो ऊपर ही देखते पता लग जाता है। देखो CO2, CH4, NO, N2O और O3, ये चारों आपकी ग्रीन हाउस गैसेज हैं, ठीक है। नीचे वाले में क्यों नहीं होगा, क्योंकि क्लोरीन आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो टू ग्रीन हाउस गैस नहीं है आपकी, और नीचे वाले में देखोगे तो N2 आपकी ग्रीन हाउस इफेक्ट नहीं गैस नहीं है, क्योंकि N2 तो सबसे ज्यादा इनर्ट गैस है, तो, तो हो ही नहीं सकती, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो गया। फोर्टियथ चलते हैं, फोर्टियथ में बोल रहा है कि match the following again. Pan, जो आपका पेन है वो क्या है, पेन आपका होता है सेकेंडरी पॉल्यूटेंट, हमेशा याद रखना, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा ए, ठीक है। मीथेन, मीथेन आपका क्या होता है, ग्रीन हाउस गैस होती है, बिल्कुल सही है, तो ये हो गया आपका बी, ठीक है। बैक्टीरिया, फंगस और मॉड्यूल्स आपके ये वायलेबल पार्टिकुलेट्स हैं, ठीक है, पार्टिकुलेट्स हैं, तो ये हो गया आपका सी। और एनओटी आपकी वो है जिसने Los Angeles smoke create, create की थी, तो ये आपका हो गया डी। तो आंसर हो गया आपका फर्स्ट का बेस, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ, मतलब आपका हो गया ऑप्शन ए सही, ठीक है। चलें आ जाओ, अब पूछ रहा है which of the following cause pollution.
अच्छा सभी कर रहे हैं, मेरे वो थर्मल पावर प्लांट भी पॉल्यूशन क्रिएट करता है, कोयला जलता है, nuclear power plant nuclear waste करता है, पॉल्यूशन क्रिएट करता है, ऑटोमोबाइल्स आपकी क्या है, गैसेस, ग्रीन हाउस गैसेस निकालती हैं, तो ये आपका है, तो ऑल ऑफ these answer हो गया, हो गया इसका ऑल ऑफ these, ये सारे के सारे आपके क्या है, पॉल्यूटेंट्स हैं, ठीक है। अब वो कहता है ozone layer forms naturally by the interaction of CXC नहीं विद ऑक्सीजन गलत, the interaction of UV with oxygen बिल्कुल सही। ये क्या करता है, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स को oxygen free radical free radical में तोड़ता है, फिर एक ऑक्सीजन का फ्री रेडिकल ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल के साथ जुड़ के O3 बना लेता है। तो जब वो यूवी रेस पड़ती है ऑक्सीजन के ऊपर तब हमारा क्या बनता है, ओजोन बनता है, सही है। चलें आगे, चलो 43, protection from ultraviolet rays coming from sun is provided by, बिल्कुल सॉर्टेड है, ओजोन O3 हमारी सबसे ऊपर वाली लेयर है जिस जो प्रोटेक्ट करती है हमें किससे, सन की हार्मफुल गैसेस जैसे आपकी अल्ट्रावायलेट रेज और इंफ्रारेड रेज जो आती है इनसे हमें प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। चलें अब कह रहा है which of the following statement is false, the main reason for river water pollution in industry and domestic waste sewage discharge, ठीक है बिल्कुल सही है। The surface water container log or, or lot of organic material matters, minerals, nutrition and radioactive materials, बिल्कुल सही है। Oil spill in sea causes heavy damage to fishery, बहुत सही बात है भाई। तो उसके बाद क्या है, oil slick in water sea water decreases DO value, नहीं डीओ वैल्यू नहीं, डीओ वैल्यू क्या होता है, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन वाटर के अंदर, जिससे जो फिश होती है वो आपका क्या लेती है, ऑक्सीजन लेती है। तो डीओ का फुल फॉर्म क्या होता है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन। तो कह रहा है ऑयल स्लिंग जो वाटर में वो डीओ की वैल्यू घटा देता है, नहीं, तो ये हमारा गलत है, इसीलिए हमारा सही ऑप्शन है। सही ऑप्शन का मतलब आंसर है, ठीक है। Fish die in water pollutants by sewage due to exactly pathogens नहीं, क्लॉगिंग ऑफ गिल्स नहीं, एग्जैक्टली डिक्रीज इन डीओ। क्योंकि होता क्या है, जब पॉल्यूटेंट्स जाते हैं पानी के अंदर तो जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है उसकी मात्रा को, कंसंट्रेशन को बड़ी कम कर देते हैं, जिनकी वजह से जो वहां के जो ऑर्गेनिज्म है उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है और वो मर जाते हैं, ठीक है। नीचे लिखा है फाउल स्मेल, <laughs> सही मजे ले लेते हैं ये भी, ठीक है। वो कह रहा है by the method of the by what method the quantity of organic pollutants in water can be determined by measuring BDO, ठीक है। तो देखो आप क्या करो, बीओडी को मेजर कर लो तो आपको पता लग जाएगा कितने ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स वाटर में प्रेजेंट है, तो आपको वहां से क्वांटिटी मिल जाएगी, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट, द डीडीटी, ठीक है, aldrin and D aldrin are toxic in nature, ये तीनों टॉक्सिक में नेचर, नेचर में टॉक्सिक हैं, ठीक है, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात है।
The these are water insoluble biodegradable and transferred from lower नहीं lower trophic level to higher trophic level, गलत। तो मतलब हमारा असर्शन सही है, रीजन हमारा जो वो है वो फॉल्स है, तो मतलब ऑप्शन सी हो जाएगा, सही है। चलो आ जाओ नेक्स्ट चले, नेक्स्ट चले, चलो ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपका यूट्रोफिकेशन ऑफ लेक्स मीन। देखो यूट्रोफिकेशन क्या होता है, जब आप बहुत सारे पेस्टिसाइड्स और वो सब डाल देते हो तो एकदम से सॉइल में ना फॉस्फेट्स और नाइट्रेट्स की कंसंट्रेशन बड़ी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो जो पानी है ना, जब वो बहता हुआ फर्टिलाइजर्स का वाला जो पानी है वो बहता हुआ जब एक्वेटिक इकोसिस्टम में आता है वाटर बॉडीज में, तो वहां पे उस प्रोसेस को कहते हैं हाई कंसंट्रेशन ऑफ सल्फेट्स और नाइट्रेट्स को कहते हैं यूट्रोफिकेशन, ठीक है। वो क्या कह रहा है, इसका आंसर देख लेते हैं, ठीक है। Eutrophication of a lake means, ठीक है, इज हाई इन न्यूट्रिशन नहीं, sorry is high in nutrition, exactly B सही है, ए गलत है, इन लो इन न्यूट्रिशन सही है, ये सीधा आंसर दिख रहा है आपको, ठीक है। चलो सेकंड लास्ट क्वेश्चन हमारा, green chemistry deals with the production and the use of environmentally friendly products, environmentally friendly products ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। मतलब इसी को हम कहते हैं ग्रीन केमिस्ट्री। जब आप ऐसे प्रोडक्ट्स बनाना चालू करते हो जिससे हमारा नेचर नहीं डिस्टर्ब होता है या नेचर खराब नहीं होता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, एनवायरमेंटली एनवायरमेंटली फ्रेंडली प्रोडक्ट्स, ठीक है। चलो आ जाओ, which of the following particles will not come under green chemistry, ठीक है। चलो, if possible making use of soaps made of vegetable oils instead of using synthetic detergents, ये आएगा, ये ग्रीन केमिस्ट्री के अंदर आएगा। Using H2O2 for bleach purpose instead of using chlorine based bleaching agent, exactly green chemistry के अंदर आएगा। Using bicycles for traveling decreased amount, decreased small distance instead of using petrol vehicle, वैसे ही बहुत महंगा हो गया है, सही है। Using plastic cans for neatly storing substance, अरे नहीं भाई, प्लास्टिक यूज करोगे सालों सालों तक जाके वो आपकी डिग्रेडेबल फॉर्म में नहीं आएगी, तो इसका मतलब ये हमारी नहीं आएगा किसमें, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो बेसिकली हमने अपने सारे खत्म कर लिए, बहुत इजी था केमिस्ट्री का ये वाला पेपर, ठीक है। तो बेसिकली आपने अच्छा स्कोर किया होगा इस वाले मॉक टेस्ट में केमिस्ट्री में, ठीक है। तो मेरी आशाएं हैं आपके साथ, ठीक है, कि आपके नंबर अच्छे आए, ठीक है। चलो थक गए होगे पेपर देखे और एनालिसिस देखे, जाओ जाके आराम कर लो, अपन मिलते हैं लेक्चर्स में, तब तक के लिए take care, bye bye and love you all guys.
Hello everyone, this Sumit Kumar Mishra and मैं आपके लिए आज फिर मॉक टेस्ट 22 का फिजिक्स पेपर का एनालिसिस लेके आया हूँ। एंड आई होप कि आपका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गया होगा और NEET exam को इस बार फोड़ देना है। तो इसी तरह आप प्रैक्टिस करते रहिए, हर एक मॉक टेस्ट को आप देते रहिए एंड अपने मार्क्स को इम्प्रूव करते रहिए। अगर कोई फॉल भी होता है मार्क्स तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हर एक टेस्ट को देना है, एनालिसिस करना है, रिवीजन करना है। तो बहुत ज़्यादा टाइम हमें वेस्ट करने की ज़रूरत ज़रूरत नहीं है। हम लोग स्टार्ट करते हैं मॉक टेस्ट एनालिसिस। ओके, तो ये आपने क्वेश्चन सब किए ही होंगे। So the first question is, when light wave suffers reflection at the interface from air to glass, means reflection हो रहा है एयर से ग्लास इंटरफेस पे। The change in phase of the reflected wave, if you see, अगर एयर से ग्लास में ट्रैवल करने का टेंडेंसी, मीन्स ये ट्रैवल करना चाह रहा है और उस इंटरफेस से अगर रिफ्लेक्शन हो रहा है, दैट मीन्स ये एक डेंसर मीडियम है। So denser with respect to air it's a denser medium, और कभी भी डेंसर मीडियम से रिफ्लेक्शन होता है तो we will have a phase change of pi. Okay, तो option 3 is the correct one. Next, the next question says a mark at the bottom of a liquid appears to rise by, means this is delta H. How much? It's appeared to rise by 0.1 h m. The depth of the liquid is 1 meter. The refractive index of the medium, how we calculate? Mm, delta H, if you want to calculate, delta H का फॉर्मूला होता है delta H is equal to H into 1 upon 1, 1 minus 1 by mu. This is a formula, and हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड करना। So delta H is 0.1, depth is 1 into 1 minus 1 by mu. So it's going to be 0.1 equal to 1 minus 1 by mu. Now if I solve, it's 1 by mu is equal to, it's a 1 minus 0.1. So mu is 1 by 0.9. So 10 by 9 is the answer. So option 3 is the correct one. Next question हम लोग देख लेते हैं। The next question is, on a glass plate a light wave is incident at an angle of 60 degree. This is the angle of incidence. If the reflected and the refracted waves are mutually perpendicular, the refractive index of material कैसे निकालते हैं, चलो देख लेते हैं। This is incident ray, this is reflected ray and this is refracted.
Okay, this is, तो आप अगर देखो this is I, this is I, this is R, तो ये जो एंगल ये 90 डिग्री है, तो I can write R as 90 minus I. तो फॉर्मूला अगर मैं अप्लाई करूँ तो will see that tan here, uh, it's mu is equal to 1, so 1 into tan I is equal to uh, sin I. Uh, we have I, so 1 into sin 60 is equal to mu times sin R. R is 90 minus I, 90 minus 60. So we will have mu is equal to sin 60 is root 3 by 2 and sin 30 is 1 by 2. So root 3 is the answer. So option 2 is the correct one. Next question में देख लेते हैं. The next question is, an object is immersed in a fluid in order that object becomes invisible. अगर ऑब्जेक्ट इनविजिबल हो रहा है, that means the refractive index of medium और ऑब्जेक्ट दोनों सेम है, तो you won't suffer any deviation, तो आपका इमेज फॉर्मेशन होगा। सो क्या होगा? तो refractive index is exactly matching with that of the surrounding fluid, that's why हमें क्या होगा, ये इनविजिबल हो जाएगा। तो option fourth is the correct one. Next question देखते हैं। A convex mirror used for rear view on an automobile has a radius of curvature. You have radius of curvature this. If a rad, if a bus is located at 5 meter from this mirror, find the position. Suppose this is a mirror. मैं फिगर बना लेता हूँ. Bus is here somewhere here, 5 meter, and the focal length is, uh, r by 2, so it's, uh, 300 centimeter by 2, 150 centimeter. Find the position of the image. Okay, so let's see how we calculate.
हम्म, सो हम इसको, इसके सोल्यूशन को देखते हैं। सो इफ यू सी, अगर हमने इसको प्लस एक्स मान लिया तो प्लस वाई मान लिया, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू अगर हम देखें, आ, यू की वैल्यू आप देखो तो u is minus, uh, five metre, metre में ही सारा वैल्यू हम डील करें तो one thing we can do, हम मीटर में ही डील करते हैं। ओके, तो it's better to deal in metre. So it's a 3 meter, so it's 3 by 2 meter is the focal length, and u is minus 5 meter, red focal length is plus 3 by 2 meter. Okay, uh, now what is the position of the image? So 1 by f is equal to 1 by v plus 1 by u. This formula we are going to use. 1 by 3 by 2 is equal to 1 by v minus, minus plus of 1 by minus 5. So 1 by v is equal to 2 by 3 plus 1 by 5. It's 15. So it's 5 into 10 plus 3. So we'll, uh, how much we'll get? Mm, V is 15 by 13. It's almost 1.15 something. Okay, so option A is the A or first is the correct one. Next question देखते हैं। If epsilon naught and mu naught are respectively the ele-, electric permittivity and the magnetic permeability of free space, epsilon and mu naught, epsilon and mu, the corresponding quantities in a medium, the refractive index of the medium, how we calculate? We know that first thing, any, uh, refractive index of any medium or speed, uh, in vacuum or in any medium, we can write under roots mu r or the corresponding quantities of this. So we'll write mu into E in any medium, okay, and in vacuum it's under root mu naught into epsilon naught. So the refractive index n, how we calculate C by V, it's under root mu naught epsilon naught divided by mu epsilon. So refractive index is equal to under root mu by epsilon upon mu naught epsilon naught. So the option first is the correct one. So next question की तरफ हम लोग मूव करते हैं। Okay, next question is this.
So in this question, uh, we have to calculate, um, just see the question. The, uh, an underwater swimmer is at a depth of 12 meter below the surface of water. Okay. A bird is at a height of 18 meter from the surface of water. और एक, एक अंडर वाटर स्विमर है वो 12 मीटर डेप्थ पे है सर, वाटर सरफेस से और 18 मीटर ऊपर सरफेस के 18 मीटर ऊपर बर्ड को देखता है। For the swimmer the bird appears to be at a distance, कितने हाइट पर उसे नजर आएगा? सिंपल सी बात है, at a distance from the surface of water. देखते हैं जो उसे हाइट नजर आएगा वो सिंपली जब भी हम कुछ ऐसा होता है ना तो द एच एपरेंट, जब भी हम डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में देते हैं, क्योंकि यहाँ पर बर्ड रेयरर मीडियम में है और स्विमर खुद डेंसर मीडियम है, so it becomes mu times h and mu is four by three, ये गिवन हमें, एंड एच इज 18, हाइट कितना है 18, तो इट्स 24 मीटर। तो सरफेस से कितना ऊपर नजर आएगा, will appear 24 metre. Next question देख लेते हैं। The next question is image formed by convex mirror. जब भी अगर हम रियल ऑब्जेक्ट लेते हैं तो for real object image formed by convex mirror is virtual, diminished and erect. ये उसकी फीचर्स हैं, तो यहाँ पे वर्चुअल आ जाएगा। ठीक है, 9 number question, a man is 6 feet tall, 6 feet tall है। In order to see his entire image he requires a plane mirror of minimum h by 2. आप अगर क्लास करोगे so you will see that the length of the mirror required is always half of the, to say to see its self image always require half of the height. So h by 2, so 6 by 2 means 3 feet is the required minimum required length. Minimum required length is 3 feet. So option 4 is the correct one. Then the image formed by a con formed by a convex mirror of focal length 30 centimeter is a quarter of the size of the object. इस मैग्निफिकेशन की बात करें, कॉन्वेक्स मिरर है तो you will have positive, so quarter of the size, it says magnification is 1 by 4. The distance of the object from the mirror.
हम्म, यस, हमें फाइंड करना है, uh, डिस्टेंस। तो first will use magnification is v by u और minus v by u. We can use for a convex mirror. चलो तो कॉन्वेक्स मिरर कुछ ऐसा मैं ले लेता हूँ। तो magnification is one by four, तो इट्स माइनस वी। आप ले सकते हो ऑब्जेक्ट को, अगर इस साइड ले लिया हमने ऑब्जेक्ट को तो इमेज यहाँ पे कुछ बनेगा। तो I can put v as a plus v but u as minus u. तो you will have v is equal to u, क्योंकि ये निगेटिव एक्सिस में ना ऑब्जेक्ट। नो, वी इसको यहाँ पे फोर मल्टीप्लाई करना होगा, तो four v equal to u. Okay, अब हम आगे चलते हैं। नाउ, uh, अब हमें मिरर फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। So using mirror formula, what is mirror formula we have? One by F equal to one by V plus one by U. तो वन बाई थर्टी, ये पॉजिटिव साइड में तो plus thirty x is equal to one by V. हमें क्या फाइंड करना है? डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो one by v, v can be written as it's u by four, ठीक है, एंड हेयर माइनस, ये निगेटिव है, so it's minus one by u. तो you will have one by thirty. Okay, let's see. So 1 by 30 is equal to 4 by u minus u. So this is 1 by 30 is equal to 3 by u. So u is equal to 90 centimeter में मिल रहा है। Sorry. So option second is the correct one. Next देखते हैं। When a light ray from a rarer medium is refracted into a denser medium, अगर right light ray rarer medium से denser medium में जा रहा है तो what happens? The speed decreases, क्योंकि ये denser medium में जा रहा है तो speed क्या होगा? Decrease करेगा। Here and here. And what about, uh, dense? You know that is velocity equal to lambda times, uh, frequency. ये कांस्टेंट होता है। तो speed is directly proportional to wavelength. So wavelength क्या होगा? डिक्रीज होगा। तो wavelength and speed both decreases.
Yeah, so option 4 यहाँ देख सकते हो decreases and decreases. So option 4 is the correct one. Next question देखते हैं। The next question is the frequency of a light wave in a material is this. This is the frequency and wavelength is this. The refractive index of the material. चलो तो पहले स्पीड निकाल लेते हैं। तो speed of light wave v is equal to frequency into wavelength, and frequency is 3 into 10 to power 14, wavelength is 4000 to 10 to power minus 10. Okay, so it's a 4, so it's 3 into 4 is 12 into 10 to power 7, or we can write 1.2 to 10 to power 8 meter per second is the speed, the medium. So refractive index mu is C by speed. So C is 3 into 10 to power 8 by 1.2 into 10 to power. Okay, by removing this it will be 10. 3 into 10 by 12, 4, that's 2.5. So option 3 is the correct one. Next देखते हैं। If in a uh, plano convex lens, okay, if in a plano convex lens radius of curvature of convex surface is 10 centimeter, we have radius of curvature 10 centimeter and the focal length of the lens is 30 centimeter, ये भी हमें given है। The refractive index of material of the lens. In plano convex lens, when you calculate the focal length is given upon r upon mu minus 1. This is a formula we use to find the refractive index of, sorry, to find the focal length of the plano convex lens. Now the focal length we have is 10 centimeter, refractive um, radius of, sorry, focal length is 30 and radius of curvature is 10 upon mu minus 1. So just multiply cross, so it's 3 mu minus 3 is equal to 1. 3 mu is 4 and mu is equal to 4 by 3. It's 1.33.
Okay, तो option 3 is the correct one. Next देखते हैं, the minimum magnifying power of a telescope is capital M. Minimum means it's for, uh, you can say large distance के लिए हम यूज कर सकते हैं। If focal length of its eye lens is half, the magnifying power. आप अगर देखो, we know that the magnifying power is f naught by f e होता है। Okay, so in this case if you see the, um, the focal length of its eye lens is half, m dash equal to f naught on fe by 2, 2 times f naught by fe. Okay, तो क्या हो जाएगा, it's 2m. तो option 2 is the correct one. चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो, अ, इस क्वेश्चन में गिवन है yellow light is refracted through a prism producing minimum deviation. Minimum deviation के केस में you will have angle of incidence is equal to angle of emergence. Okay, if I1 and I2 are, uh, I2 denote the angle of incidence, so this is angle of incidence and angle of emergence, so both will be same, you know that. So option 1 will be the correct one. Next question is that a double, sorry, a bubble in glass slab mu is equal to 1.5 when viewed from one side appears at 5 centimeter and 2 centimeter from the other side. So what is the question we have? Suppose if we have a glass slab like this and we have a bubble like here, here. When viewed from this side, its depth appears 5 centimeter. When viewed this side, it, its depth appears 2 centimeter. So if it's H, H1 and this is H2, so 5 centimeter is actually it's H1 by mu, and 2 centimeter is actually is H2 by mu. So the actually height or the thickness is H1 plus H2, and H1 is 5 mu and plus 2 mu. So 7 times mu, which is equal to 7 into mu is 1.5. 10.5 centimeter is the Option 3 is the correct one. Next देखते हैं, uh, double convex lens has two surfaces of equal radii 15 centimeter. Double convex lens we have, and refractive index mu is equal to 1.5. Okay, its focal length, okay, its focal length is equal to, so for double convex lens, the convex lens, okay, so we have focal length f is equal to minus r upon 2 mu minus 1. This is our focal length. So this is equal to minus r 15 centimeter upon 2 times mu is 1.5 minus 1. Focal length is minus 15 upon 2 into 0.5. So it will be 2 times. So it's minus 15 centimeter. So option 1 will be the correct one. Next question we'll see. A focal length of convex mirror is f, it's a concave mirror, sorry, and the distance from the object to the principal focus is x. Object and principal focus के बीच distance क्या है? X है. The ratio of size of image to the size of object. When simply magnification की ये बात कर रहा है, and magnification in terms of this, suppose we have concave mirror like this, this is a focal center curvature. Mm, its focal length is f. The distance from the object and principal, um, this is the distance. Height is given as x. Okay. The ratio of the size of the image to the size of object means m is equal to height of image by height of object, that we need to find. Okay, so how are we going to calculate? Size of object we have x, you can say it's x. Height of image we have to find. Okay, how are you going to find this? Um, so one thing we know, um, Magnification we need to find. There is a formula to find magnification also. M is F upon minus of U minus F you can say, or it's F minus U. This formula we also use to find the magnification. अब यहाँ से अगर हम सॉल्व करें, okay, height of image, uh, we need to find and we have to find M. So we have the sorry principal focus given है ना, मैं प्रिंसिपल एक्सिस ले रहा हूँ। Actually this is your object and this is your x. So we need to find, uh, this magnification. So M is F upon F, and this U is, I can write it's minus of U plus X. आप यहाँ से अगर करो तो it becomes U plus X. So magnification upon F divided by, and it's U is actually F. <coughs> Okay, so when you put, uh, it becomes, uh, going to be F by U. Uh, so you will have, uh, this, uh, as F is also minus F. This one is also, uh, F is also negative, it's minus also. This, it's also minus. So you will have minus, so it's minus F, minus my sign नहीं मैंने पुट किया था, it's minus minus plus, it's minus F plus F and minus X. So it's going to be minus minus, it becomes plus X. We will have this one is minus F by X. So that means the magnitude wise, uh, you will have F by X is the answer. So option, if you see, option F by X is the correct one. Next question हम लोग देखते हैं। In this question we have a luminous point object is moving along the principal axis of concave mirror of focal length 12 centimeter towards it. Okay. Suppose we have a concave mirror. This is F, this is C.
Its focal length is 12 centimeter. When it is at a distance of 20 centimeter, suppose कुछ यहाँ पे, so this is a plus x and plus y is in this direction. Okay, this is your origin, the pole is the origin. Mm, if it's uh, moving towards with 4 meter per second, the velocity of image in centimeter, it's a 4 centimeter per second. So we need to find the velocity of image in centimeter per second at that instant. The velocity of uh, image, how we find velocity of image in this case is minus of m square into velocity of object perpendicular. This is how we can, yeah, or along the principal axis we use longitudinal magnification. So magnification, how we find? Okay, so you have u, you have f. Okay, तो हम इसको इस तरह से सॉल्व करते हैं। So you can see m is f upon, we can use it's a uh, we can use u minus f, or we can use, yeah, we can use u minus f. The in the last question we have also seen कि हम किस तरह से करते हैं, तो इस फॉर्मूला को हम यूज़ कर सकते हैं। तो इस इस फॉर्मूला में एक नेगेटिव साइन भी हम यूज़ करते हैं। सो ये क्या हो रहा है, so will put a negative sign है। तो इट्स एफ अगर आप देखो, so we have F negative axis, so it's minus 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 of minus 12 divided by u is minus 20, f is minus and minus plus 12, so we have 12 by minus 8, negative sign हमें दिख रहा है, so it's by 4, it's 3 by 2, minus 3 by 2. So when I put here minus of minus 3 by 2 whole square or into v naught is 4 centimeter per second, it's going to be minus 9 by 4 into 4. Okay, so we'll have uh, this is minus 9 centimeter per second. तो अगर आप देखोगे, so do we have this माइनस नाइन इधर है, निगेटिव साइन हमें बताता है अवे है, ठीक है, तो away and option 3 is the correct one. Next देख लेते हैं, a concave lens has focal length of 15 centimetre. हमारे पास क्या है, फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर है। At what distance should the object from the lens be placed so that it forms an image at 10 centimeter? So we have image at 10 centimeter from the lens. This is the lens. We have a concave lens has focal length of 15 centimeter. At what distance should the object from the lens be placed so that it forms a, a image at, uh, 10 centimeter from the lens? Suppose object को मैंने यहाँ place किया, image कुछ इधर बन रहा है, real इसने कुछ बोला नहीं है real, but we'll take the case of real one. Okay, तो अगर ये origin है, this is your origin, okay, we will have this is your v, means ये कितना सेंटीमीटर बोल रहा है, at 10 centimeter from the lens. So plus focal length is plus and u we need to find. Okay, so how we calculate? So for lens 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u. F is 1 by 15 plus 15, 1 by v is plus 10 minus 1 by u that we have to find. 1 by u is 1 by 10 minus 1 by 15. So 1 by u is, मैंने एलसीएम ले लिया 30, so it's 3 and minus 2. So we'll have u is equal to 30 centimeter. तो यहाँ से ये value, let's see, so this is the answer we have, uh, u centimeter, yeah, so this is the answer. Next question देखते हैं. The next question is 21. So if two mirrors are kept at 30 degree, uh, 60 degree, theta is 60 degree to each other, then the number of images, हम जानते हैं number of images formed. First we'll do 360 by 60 and it's coming 6, which is the even, so we'll subtract 1, so the answer is 5. So how we calculate, we just divide by 360, uh, means हम जो भी एंगल हमें गिवन है उसको, uh, 360 by that angle हम करते हैं। अगर वैल्यू इवन आया तो हम सब्सट्रैक्ट कर देते हैं 1, एंड इफ ऑड आता है तो सिमेट्रिक एंड नॉन सिमेट्रिक देखते हैं। इफ इट्स सिमेट्रिक तो 1 सब्सट्रैक्ट करते हैं, नॉन सिमेट्रिक हो तो जो वैल्यू है वही रख देते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें क्लास में हम सीखते हैं। एन इक्विलेटरल प्रिज्म हैज, हमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, म्यू की वैल्यू गिवन है और इक्विलेटरल प्रिज्म है, मीन्स ए और थीटा A is 60 degree कह रहा है। The angle of minimum deviation, so how we calculate? तो ये आप देख सकते हो प्रिज्म लार्ज साइज प्रिज्म है, लार्ज एंगल प्रिज्म है। Will use sine A plus del mean by two equal to mu times sine A by two, ये फॉर्मूला हम यूज़ करते हैं। तो now sine A sixty plus del mean जो हमें फाइंड करना है डिवाइडेड बाई टू, तो mu is root three and sine sixty, तो इट्स सिक्सटी बाई टू। तो ये हम करते हैं। तो sine sixty plus del mean by two is equal to root two, sine sixty is one by two, sorry it's root three, root three by two. तो sixty plus del mean by two, root three by two, it's sixty degree, तो ये सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ओके, तो इट्स, uh, आप देख सकते हो, uh, इसको सॉल्व करने के बाद ये आ रहा है it's sixty plus del mean is equal to one hundred twenty. तो मिनिमम डेविएशन की वैल्यू सिक्सटी डिग्री यहाँ पे आ रही है। तो आंसर कौन सा सही हो जाएगा? Second is the correct one, ये हमारा सही आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपकी तरफ चलते हैं। It's twenty three, a convex lens is dipped in a liquid whose refractive index is equal to the refractive index of the lens. Okay. अगर हमने सेम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में पुट कर दिया तो you will have focal length tends to infinity. कैसे? तो one by F is equal to you know that mu, mu relative minus one upon one by R one minus one by R two. ये पार्ट अगर आप देखो mu relative means which is mu of lens upon mu of surrounding, तो ये वन हो जाएगा और वन माइनस वन जीरो, तो one by F is equal to zero, that means focal length tends to infinity. So that's why it become infinite. So option two is the correct one. Next question देख लेते हैं हम लोग। The next question is a thin linear object of size 1 mm is kept along the principal axis of convex lens of focal length 10 centimeter. Focal length कितना? 10 centimeter. The object is at 50 centimeter from the lens, the length of the image. So longitudinal magnification हमें use करना है। So we have a convex lens. तो अगर आप longitude size of the image लिखना चाहते हो, okay, thickness of image is m square times thickness of object. अब डायरेक्ट ये फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं। तो how we find the magnification? तो we need v by u, और हमारे पास क्या क्या गिवन है? तो we have the u Object is 15 centimeter and we have um, focal length. Magnification अगर आप कैलकुलेट करो, it's v by u, one formula is v by u अगर हम कैलकुलेट करते हैं, बट v को हम लिखना चाहते हैं तो we can also put it as u f, तो it's f upon u plus f, ये फॉर्मूला भी हम यूज़ करते हैं। तो we can find the magnification directly from this और ये वैल्यू पुट करेंगे। तो magnification is for the convex lens we have focal length positive, so it's 10. अगर हम देखें ऑब्जेक्ट लेंस से कुछ ऐसा रखा हुआ है तो इट्स नेगेटिव, तो it's a minus fifteen and plus ten, तो will have ten by minus five, तो इट्स माइनस टू। सो अगर वैल्यू हम यहाँ पुट करते हैं तो we will have thickness of image is minus two square into it's 1 mm, so it's going to be 4 mm is the answer. So option, option second is the correct. तो इस तरह से सॉल्व सॉल्व कर सकते हैं हम लोग बहुत easily. Next question is a convex lens of focal length f produces a virtual image n times. क्या होना चाहिए? Virtual image n times the size of object. Sorry, hmm. The distance of the object from the lenses. That means हमें magnification given है, n is um, n times the size of the object. So magnification is n and it's a virtual. We have convex lens और image क्या है? Virtual है। हमारा केस कुछ ऐसा होगा, will यहाँ पे करेंगे, it will produce virtual image. So तभी वर्चुअल इमेज कॉन्वेक्स लेंस के केस में आ, बनता है। Okay, we have focal length small f, तो we know it's a v by u और ये पॉजिटिव वैल्यू होगा, ध्यान से देखना है। तो v by u और इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने यूज़ किया is f upon u plus f. बस वैल्यू फाइंड करना है, द डिस्टेंस हमें u फाइंड करना है। ओके, तो ये दोनों, ये फॉर्मूला और इस फॉर्मूला को यूज़ करेंगे। तो we have n equal to focal length is f upon u plus f. This cross multiply it's, it's nu plus fn equal to f. Okay, so it's nu. हमें क्या फाइंड करना है? U फाइंड करना है। तो yeah we can put it f into 1 minus n.
1 minus n. So u is f into 1 minus n by n. Negative sign, so will have, अगर देखो तो मेरा तो ये आ रहा है, so virtual image n times the size of the object. यहाँ पर we need to calculate u. So is there any calculation mistakes? Nu upon this, so u, so u and negative value. Actually ये अगर आप देखो तो we will have a negative value. So distance is negative, it's a f into n minus 1 by n. क्योंकि negative आना चाहिए, मैंने साइन नहीं यूज किया, so it's going to be n minus f into n minus 1. So option first is the correct one. तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। We have, uh, an object is at a distance 0.5 meter in front of a plane mirror. Okay, distance between the object and the image हमें फाइंड करना। हम जानते हैं कि अगर it's a plane mirror, object जिस जगह पे जितना डिस्टेंस d पे ये यहाँ से उतना ही डी डिस्टेंस पे इमेज फॉर्म होता है। दैट मीन्स दोनों के बीच जो distance is two D and D की वैल्यू 0.5 है। ओके, तो 2 into 0.5 is 1 meter. So option B is the correct one. Next question is, a man runs towards a mirror at a speed of 15 meter per second. The speed of image relative to the man is, we have mirror की तरफ 15 minute, uh, we have mirror के बारे में इसने कुछ बताया नहीं है, बट, uh, अगर नहीं बोला तो प्लेन मिरर लेना पड़ेगा। ओके, तो we have moving with 15 meter per second. So image की स्पीड भी आप देखो, it also moving with same speed but towards the speed of the image related to the man. अगर मानो मैन को मैंने रोक दिया, स्टेशनरी ऑब्जर्वर बना दिया, तो it will impart its velocity 15 plus 15 and it becomes 30 meter per second towards. So option B is the correct one. Next question देख लेते हैं। Okay, we have हाँ, the refractive index of a prism for a monochromatic wave is root 2. We have mu and its refracting angle is 60 degree.
Refractive angle is 60 degree. For minimum deviation, the angle of incidence will be, for minimum deviation, the angle of incidence will be, हमें I की वैल्यू फाइंड करना है, हमारे पास म्यू है तो A भी है, तो वन थिंग वी नो, ये बड़ा है, तो del min is equal to 2i minus a. This formula we also use. So that means del minimum की वैल्यू हमारे पास नहीं है, म्यू की वैल्यू है, a हमारे पास है, म्यू भी है, so we, we can find del minimum, the minimum deviation, the angle of incidence will be. ये तो हम फाइंड कर सकते हैं angle of incidence, but how will calculate, uh, the minimum deviation, it's very important. Sorry, तो we can use, अगर आप देखो तो we can use, और एक और केस हम यूज कर सकते हैं। For minimum deviation we know that for a prism here I और R, R is A by 2, okay, so we use sin I means 1 into sin I equal to mu times sin A by 2. This formula we can use. We have sin I equal to mu is 0 2 times and sin 60 by 2, so it's 30 degree. So root 2 30 is 1 by 2 or 1 by root 2. So I is equal to 45 degree. So option B is the correct one. Next question. A student can distinctly see the object up to a distance of 15 centimeter. This is the closest distance for distinct vision. He wants to see the blackboard at a distance of 3 meter. Focal length and power of lens used respectively will be. How we calculate? Let's see. Here in this case we have, uh, the V. First, uh, अगर सपोज, uh, अगर 15 सेंटीमीटर पे देखना है, सो सपोज जो आई ऑब्जेक्ट जो रखा हुआ है वो एक्चुअली रखा हुआ है 300 सेंटीमीटर पे, बट इसका जो इमेज बन रहा है it forms at 15 centimetre to see it, तभी क्या होगा इसको देख पाएगा। तो फोकल लेंथ हमें फाइंड करना है, तो यू हैव, अगर आप ये ले लो तो यू हैव वी, आप इधर लिख सकते हो पॉजिटिव, तो you have v equal to minus, uh, it's right side, so I'll take 15 centimeter. U, we have, uh, it's also right side, so it's 300 centimeter plus 300 centimeter. Okay, so we have 1 by f equal to 1 by v minus 1 by u. We'll find the focal length and it's equal to 1 by v, 1 by 15 and minus and minus, it's minus 1 by 300. Okay, so we'll see 300 is LCM, so it's 20 times 20 minus 1 will have. So focal length I am getting is 300 by 19. So this is, uh, approximately equal to 15.8 centimeter. Okay. So if it's a convex lens, actually we are just making it closer, or, uh, I should have taken this one. So I have just calculated the magnitude. लेकिन अगर आप दूसरे तरह से करना चाहो, क्योंकि आप दूर के चीज़ों को पास ला रहे हो, so it's, uh, we are using the concave lens for that. So concave lens, uh, actually focal length will get minus 15.8 centimeter. This is your answer. और पावर आप निकाल सकते हो, it's 1 by f, so it's 1 by 15.8 minus divided by 100 to make in 100. It's going to be minus 6.3 diopter. तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? D is the correct one. Next question देख लेते हैं। Okay. Magnifying power of a simple microscope is, magnifying power find करना है when final image is formed at d is equal to, it's a very simple question or it's a formula. So in this case magnifying it's 1 plus d by f, और जब हमारा इन्फिनिटी पे बनता है so it's d by f. तो option B is the correct one. Next question देख लेते हैं हम लोग।
A thin prism P of angle 4 degree made of glass of refractive index 1.54 is combined to a thin prism Q made of glass of refractive index 1.72 to produce dispersion without deviation. The angle of prism Q is, in this case, dispersion without deviation, we won't have any deviation, so we have to make deviation 0. So, uh, we'll write for this the deviation is 4 into 1.54 minus 1. For, for the second one, the, uh, we have um, the angle of prism Q, it's a A into 1.7 to two, seven two minus 1 is equal to 0. I have just deviation net is equal to 0 I have done, because हमें क्या करना है, प्रोड्यूस डिस्पर्शन, डेविएशन नहीं होना चाहिए, डेविएशन हमें नहीं चाहिए। तो A is equal to 4 into 0.54, we will have a minus, minus 0.72. So by I think, uh, 18, 3 times and it's 4 times, we'll have 3 degree. So option 2 is the correct one. Next question देख लेते हैं हम लोग। For a material, the refractive index for red, violet and yellow color are respectively this and this and this. The dispersive power of the material कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये भी बहुत omega is del of violet, or sorry, mu of violet minus mu of red upon mu of yellow minus 1. This is called dispersive power. So mu of violet is 1 point, बीच वाला है ना, 1.64, और रेड ये फर्स्ट वाला है 1.52 डिवाइडेड बाय येलो कितना है 1.60 माइनस 1। अब इसको सॉल्व करोगे so you will have zero point zero one two zero zero point one two upon zero point six zero, it's equal to 0.2. So option C is the correct one. Next question देख लेते हैं। Okay, the reason of seeing the sun a little before the sunrise, it's due to refraction of light. Okay, हमें पता है कि लाइट बेंड करता है। इफ यू सी, जैसे ये सराउंडिंग और हमारे पास एटमॉस्फेयर है, तो जैसे होराइजन पे होता है आप, आप देखो तो एक्चुअली ये बेंड होता है। तो अर्ली राइज, um, Little before sun. Actually है सन यहाँ पर, बट ये because of bending it appears here, so it's a early rise और little before the sunrise, so it's called refraction of the light. ठीक है, called refraction of the light. Next is in Galilean, in Galilean telescope, okay, if the power of objective and eyepiece lenses are this and this for relaxed vision, the length and magnification will be, uh, the length and mag magnification तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, it's positive, so you can put the value of 20 Fe F naught. Mm, we have objective is this, obj-, uh, we have telescope, so it's Fe by F naught. So we have Fe is 20 diopter and it's a, we have lenses, sorry यहाँ पे हमें lenses given. Objective is this, so F naught, F naught is 1 by 1.25 and this one is eyepiece, Fe is minus 1 by 20. So if you put, it becomes 1 by 20 divided by, hmm, मैंने भी उल्टा, it's objective and yeah objective by eyepiece, it's F naught by Fe, मैंने भी उल्टा फॉर्मूला लिख दिया। Okay, so the F naught we are having is 1 by 1.25 divided by 1 by 20 minus, so it's going to be 20 by 1.25. When you solve, uh, magnification आएगा कितना, it's a 16. Okay, so you will have 16 और F naught minus Fe अगर हम करेंगे तो 16, this one is your 2, <coughs> sorry. और अगर ट्यूब लेंथ की बात करो तो F naught minus of Fe, तो when you do naught is ये कितना 1.25 मीटर एंड माइनस ये 1 बाई ट्वेंटी मीटर, इसको सॉल्व अगर करते हैं तो you will have 0.75 metre और 75 सेंटीमीटर आएगा। So option C will be the correct one.
नेक्स्ट तो सॉल्व करो आप। इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो हमसे पूछ रहा है आ, कि कन्वेक्स हमें गिवन है, कॉन्वेक्स लेंस से आप देख सकते हो यहाँ पे हमें गिवन है। एंड अगर ये इसमें थ्री डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, थ्री मटेरियल्स है, दे हैव, तो एक तरह से तीन लेंसेज के इक्विवेलेंट है ये। तो कोई भी अगर ऑब्जेक्ट आप प्लेस करोगे तो all three lenses will form three different images. तो हमें कितने इमेजेस मिलेंगे? तीन इमेजेस मिलेंगे इसके बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। The next question is assertion and reason. So in this question we have the images formed by total internal reflections are much brighter than those formed by mirrors or lenses. हाँ ये सही बात है। इंटरनल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में there won't be any refraction. कभी भी रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन बहुत साथ में होता है, बट टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के केस में there won't be any refraction, इसलिए वो ज़्यादा ब्राइट बनता है। Okay, next is there is no loss of intensity in total internal reflection. That is the reason, that's why it's more bright. So that it's true and correct explanation. So you can see in A it's the correct one. Next question is, in a concave mirror experiment, an object is placed at a distance x1 from the focus and the image is formed at a distance x2 from the focus. The focal length of the mirror, it's a Newton's formula, it's a direct formula we use. In this case, the fo focal length is under root x1 and x2. If you see, it's Newton's formula, and, and if in theories you will find this one. So there is no proof of this. You can prove this, you can see in the book also. So next one is, it's 38, a lens of power 2 diopter. Okay, what we have? We have a lens of power 2 diopter placed in a contact with a lens of power minus 1 diopter, plus 2 diopter and minus two, 1 diopter. Okay, the combination will behave like, the combination will behave like, combination का behavior कैसा होगा? So we have a lens plus positive and another lens of power minus. So the effective power you will have plus 2 and minus 1, so you will have plus 1 diopter is effective. So it's a positive, so it's a, a positive stands for convergent lens, so it will be a convergent lens, or focal length is 1 by this, so 1 meter means 100 centimeter. So option B will be the correct one.
सॉरी डाइवर्जेंट में मैंने convergent and 100, sorry C is the correct one. ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं, a glass convex lens mu is equal to 1.5 has a focal length of 8 centimeter. कितना दिया फोकल लेंथ 8 सेंटीमीटर हमें गिवन है। When placed in air, हमने क्या किया जब एयर में इसको प्लेस किया, what would be the focal length of the lens, lens का फोकल लेंथ क्या होगा when it is immersed in water, हमने उसको वाटर में डाला। तो let's see how we calculate. We have 8 centimeter, तो वी नो दैट, uh, जब भी आप फोकल लेंथ लिखते हो तो it's mu relative. Mu relative means mu of lens by mu of surrounding minus 1 upon 1 by R1 minus 1 by R2. So this factor is common, it's a constant in both the cases. So first case में we will have 1 by f actually. So it's 8 centimeter. So we'll put it's inversely proportional. So I can write, हमें सेकंड वाला केस फाइंड करना है, तो F2 by F1 is F1 वाले केस में we have only this convex lens. Okay, so it's a, we can put it's 1.5 minus air में तो 1 कर सकते हैं minus 1, and second वाले केस में because it's inversely proportional it's 1.5 minus 1.33 minus 1. So F2 that we have to find is F1. F1 is 8 centimeter and it's 1.5 minus 1. तो इसको आप एक बार ट्राई करो। ओके, तो ये आ जाएगा 0.5 एंड, uh, ये 1.5 माइनस 0.33. जब इसको हम सॉल्व करते हैं you will find that F2 is 32 centimeter. तो ये बढ़ेगा ही। So this is your answer, option D is the correct one. Next देखते हैं। So next is, uh, we have the radius of curvature of convex surface of a thin plano convex lens is 15 centimeter. We have it's a radius of curvature, we have this, okay, and, uh, refractive index of material भी हमें given है, ठीक है। The power of the lens will भी हमें find करना। So we know that F is equal to for a, uh, plano it's R upon mu minus 1. इस फॉर्मूला पे अगर पुट करें so it's 15 upon 1.6 आप देख सकते हो माइनस 1. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है for a plano convex lens. So you will get it's a 25 centimeter after calculation. The power is 1 by F which is 1 by 0.25 meter में आप डालोगे तो plus 4 diopter will get. So option D is the correct one. Next question, two thin lenses of focal length f1 and f2 हमें given है lenses.
are in contact and coaxial, दोनों कॉन्टैक्ट में कोएक्सियल है। तो combination is equivalent to a single lens of power. You will find the 1 by f equivalent is 1 by f1 plus 1 by f2. अगर आप देखो तो this is your power. If they are in meter, it's in power, so power is f1 f2 by f1 plus f2. This is the power. Okay, so option D is the correct one. Next question में देख लेते हैं। An equivalent, uh, equiconvex lens is cut into two halves like, uh, यहाँ आप देख सकते हो, and y x x o dash इधर है, okay, and y y o dash इधर है, okay. इसके कारण तो कोई चेंज नहीं आ रहा फोकस में, ओके, यू कैन से इसके कारण कोई चेंज नहीं आएगा, बट इसके कारण क्या होगा, फोकल लेंथ ट्वाइस हो जाता है, ओके। तो let's see, F, F dash double dash are the focal length of the um, complete lens, each half in case 1, each half in case 2. So we will have f dash and f both are same. So if you see, um, तो f dash is equal to f यहाँ है, यहाँ है, तो this two अगर मैं कहूँ तो वो हटा लेता हूँ, ठीक है। नाउ जैसे आप ऐसे करते हो, इस तरह से कट करते हो, means 1 by f, f, f dash को f लिख सकते हैं, is 1 by f double dash plus 1 by f double dash, so it's 2 by f double dash, so f double dash is equal to 2f. So that's why in this case D is the correct one. Next question में देख लेते हैं, the 43rd. When light li-, uh, when white light passes through a glass prism, one get a spectrum on the other side of the prism in the emergent beam. The ray which is de-, uh, deviating least or de-, deviated by the prism is lowest. Deviating least की अगर बात करें तो रेड, it's a VIBGYOR, red का क्या होता है, कम से कम होता है, so that's why, and refractive index का वैल्यू भी उसका मिनिमम होता है, that's why it is deviated less. तो option C is the correct one. Next question अगर आप देखो, so the next question is angle of minimum deviation for a prism of refractive index 1.5, हमारे पास म्यू है 1.5 is equal to the angle of prism. The angle of, uh, prism is हमें फाइंड करना है, एंगल ऑफ डेविएशन हमें गिवन है, तो we know that sin del minimum, del minimum की जगह क्या हो जाएगा, a plus a by 2 equal to mu times mu हमें फाइंड करना है, नहीं 1.5 into sin a by 2, Okay, so we will have sine A हो जाएगा तो two sine A into cos A, A by two, A by two कर दे रहा हूँ क्योंकि ये ए आ जाएगा, ये वैल्यू ए आने वाला है। तो it's equal to 1.5 sine A by two. तो we will have cos A by 2 is 1.5 by 2 is 0.75. तो A by 2 का वैल्यू आएगा 41 degree and A is equal to 82 degree. So option C is the correct one. Next 45, the focal length of the objective and the eye, eye lens of the microscope are, um, this is F naught and it's a Fe. Okay, if the magnifying power of the relaxed eye is 45, then length of the कैसे निकालेंगे इस केस में? रिलैक्स आई के केस में जो हम लेंथ निकालते हैं ना, मैग्नीफाई, आप इस, इस फॉर्मूला को यूज़ कर सकते हो। There is a M in case of infinity is L in case of infinity minus F naught minus F E into D divided by F naught into F E. दूसरा तरीका, तरीका ये भी है कि आप एक एक स्टेप करके डिराइव करो तो it will take a lot of time. So if you put it's a 45, ये आपको फाइंड करना है, it's a minus one and it's a minus five and one into five और डी इज 25, कितना रहता है 25। तो after calculation you will get 15 centimetre. Okay, so option C is the correct one. इस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं। Next, a ray falls on a mirror and deviates by 60 degree, then the angle of reflection will be okay. So one thing, uh, we know that deviation, if you calculate, we have, uh, deviation, then the angle of reflection will be, so deviation is calculated as 180 minus 2i. So here the deviation is 60, so 60 equal to 180 minus 2i. So 2i is equal to 180 minus 6, 120. So deviation is I is 60 degree. So this is your angle.
And we know the angle of incidence is equal to angle of reflection, so that's why the angle of reflection is 60 degree. Next question is, B, a ray of light is incident on a face of equivalent triangle prism at an incident angle 50 degree. This is the angle of incidence. At this angle minimum deviation occurs. हम कैसे निकालेंगे? A we have 60 degree, we have uh, I the value, um, okay, so we know that del minimum equal to 2i minus A, so 2 into 50 minus 60, so 100 minus 60 is 40 degree, so option 2 is the correct one. Next is two point objects are placed on a principal axis. दोनों दो पॉइंट ऑब्जेक्ट को हमने प्रिंसिपल एक्सिस पे प्लेस किया of a thin converging lens, thin converging lens है. One is 20 centimeter from the lens and the other is on the other side of the lens at a distance of 40 centimeter from the lens. The images of both objects coincide. Images of the both coincides. The magnitude of focal length of the lens. चलो तो देख लेते हैं. We have one, uh, one is 20 centimeter from the lens. मैंने ऐसे मान लेता हूँ, एक ऑब्जेक्ट यहाँ प्लेस किया 20 centimeter and the other is on the other side at a distance 40 O1 O2 40 centimeter. ठीक है, अब बोल रहा है कि अगर ये F के नीचे होगा तो इसका इमेज इधर बनेगा। ओके, फॉर O1 दोनों के लिए इमेज यही बन रहा है। ओके, और कोइंसाइड कर रहा है। The magnitude of focal length of lens हमें फाइंड करना है। अब इसके लिए तो इमेज वर्चुअल बन रहा है, इसके लिए इमेज रियल बन रहा है दूसरे साइड, और हमें दोनों का वैल्यू फाइंड करना है। और मतलब फोकल लेंथ अगर इसकी बात करें, हम राइट साइड पॉजिटिव ले लेते हैं, तो फॉर ओ वन अगर हम लिखें तो वन बाई एफ सेम ही होगा, is equal to one by V. One by V is x ले लेता हूँ, ये this is your x, so it's negative side, so it's minus one by v and minus of minus becomes 1 by 20 first. Second में 1 by f is equal to 1 by v, same आएगा minus 1 by v, but here minus we will have 40. आप जब ऐड इसको सब्सट्रैक्ट कर दो, ऐड कर दें क्या, we have f and f, negative multiply कर देते हैं एंड देन ऐड कर देंगे।
सब्सट्रैक्ट कर दो ये और ये, लेकिन कट जाएगा। एंड वी विल हैव इस साइड अगर लेते हो ऑब्जेक्ट तो you will have V negative and we will have minus positive. Okay, तो 1 बाई वी राइट साइड हमने पॉजिटिव लिया ना, लेफ्ट साइड में हमने लिया। 1 by V is negative, 1 by F, 1 by V सामने पीछे की तरफ minus 1 by V, and, uh, here object भी इसी साइड है तो we will have minus minus plus. Okay, here for this side focus is, ये माइनस हो जाएगा। Okay. अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं पूरे इक्वेशंस को, will find that the F, आप सॉल्व करके देखना, you will have eighty by three. Okay, and एक बार वेरीफाई कर लेना, अ, इसका भी। तो हमें बस ये ध्यान देना है कि दोनों के इमेज को एक जगह रखना है। Now in case of displacement method of lens, the, uh, the product of magnitude magnification in both the cases M1 and M2, we will get minus 1, or it's the only magnitude it's talking, so we'll get 1. Okay, so the this is uh, a theoretical question, so it's 1. Now the next question is a beam of light propagating in a medium A with refractive index NA passes across uh, interface into medium B with index of refraction NB. The angle of incidence is greater than the angle of refraction VA and VB denotes the speed of light in A and B. The which of the following is true? You can say, अगर आप देख लो, angle of incidence is greater than the angle of refraction. अगर एंगल ये ऐसा है, angle of incidence is greater than the angle of refraction, that means ये आप रेयरर से डेंसर में जा रहा है। इसका मतलब क्या है, it's a B and it's A. So आप कह सकते हो refractive index of B must be greater than the refractive index of A. तो यहाँ पे कौन सा एक, एक पार्ट दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, नो ये दोनों तो गलत है। नाउ अगर डेंसर मीडियम तो वेलोसिटी क्या होगा, कम होगा, तो इट्स अ वेलोसिटी कम है, अपोजिट लेना होगा, तो we will have this option number 2 correct, velocity in A will be more, तो option 2 is the correct. So Thank you for watching this video. और हमने मॉक टेस्ट ट्वेंटी टू का एनालिसिस आज कर लिया। अगर आपको पसंद आए video you can like it, share it and comment it. और जो भी आपको प्रॉब्लम है you can share with us. And I hope कि आपका एग्ज़ाम अच्छा जाए और नेक्स्ट मॉक टेस्ट आपको ज़रूर देना है और अपने मार्क्स को इम्प्रूव करने की कोशिश करना है। Thank you so much.